सभी को गुड इवनिंग, शुभ संध्या। सभी को गुड इवनिंग, शुभ संध्या। उपस्थित हो जाइए फटाफट से सब लोग। आज कमेंट वाली स्क्रीन बंद नहीं रहेगी और हम लोग साथ में रहेंगे। कमेंट वाली स्क्रीन आज बंद नहीं है, सब लोग साथ में रहेंगे, बातचीत भी हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक है। कोई है? आवाज़ और वीडियो क्लियर है सभी को? चलिए, हम्म, ठीक है, आइए। पहले सबसे पहले आज की Class में आ, जो डेली वाली क्लासेस हैं, मैं जानबूझ के कमेंट वमेंट सब बंद कर देता हूं, उसमें केवल डायरेक्ट Class चलती है। आज की Class में थोड़ा सा मैं कमेंट ऑन करता हूं, देखता हूं कि समय कितना लगता है, ठीक है, समय कितना लगता है उसको देखेंगे हम लोग। आइए चलिए जुड़ जाइए सब लोग। लाइक का बटन एक साथ दबा दीजिए, जो लोग अभी हैं लाइक का बटन एक साथ दबा दें। सबसे पहला काम हम लोग अभी देखने जा रहे हैं कि मैकेनिक्स का पेपर आता कैसा है। कितने लोग ये चाहते हैं कि सर पहले आप मैकेनिक्स का पेपर दिखाइए, तो आप पढ़ाते चले गए, पूरा मैकेनिक्स खत्म हो गया, पेपर आप दिखाए ही नहीं। हाँ हाँ, चलिए आइए सबसे पहले मैकेनिक्स का पेपर देखते हैं। ये आपके आया हुआ पेपर है, कब का? जून 2019 में। ये सिलेबस अपडेट होने के बाद का पेपर है, जून 2019 में, ठीक है ना। लाइक का बटन सब लोग दबा दें। जून 2019 में ये पेपर आया हुआ है, ठीक है। वेद हैं, धीरज हैं, अतुल, ठीक है, हाँ, इंग्लिश इंजीनियर ब्लॉग, निखिल, ठीक है। आइए आइए देखते हैं, पहले पहले मुद्दे पर बात किया जाए। जून 2019 में आया हुआ पेपर है और सुनिए ध्यान से, पेपर को जरा ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं। ये बोला है 50 नंबर का पेपर आया है, ढाई घंटे आपको समय दिया है, और यहां पर एक बात ठीक से लिखी गई है। क्या लिखी गई है? हाँ सुनिए, क्या लिखी गई है कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, आपको सभी क्वेश्चन करने हैं, पहले ऊपर लिखा गया। वैसे क्वेश्चन वाइज इंडिविजुअल्स में भी ऑप्शंस होते हैं, तो आप सबसे पहले इसको देख लीजिए, ठीक है ना। फिर कह रहा है students are advise to specially check the numerical data of question paper.
in both version, यानी स्टूडेंट्स को सलाह दी जाती है कि सबसे पहले सबसे पहले वो क्वेश्चन का न्यूमेरिकल डेटा जरूर चेक करें और दोनों लैंग्वेज में चेक करें। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चंस का डेटा दोनों लैंग्वेज में चेक करें। If there is any difference in Hindi translation, यानी हिंदी ट्रांसलेशन में यदि कुछ अलग होता है या कुछ अलगाव पाया जाता है, तो any question the student should answer the question according to the English version, यानी क्वेश्चन को इंग्लिश वर्जन में स्टूडेंट्स को देखना चाहिए, इसकी सलाह हमें दी गई है। ठीक है, क्लियर है। बोला गया use pager and mobile phone by the student is not allowed, यानी यूज ऑफ पेजर मतलब पेजर और मोबाइल फोन का प्रयोग आपके लिए वर्जित है। ये सब पुरानी बातें। नई बातें क्या है? नई बातें हैं क्वेश्चन। क्वेश्चंस पर जरा हम लोग गौर करेंगे। मैंने आज, मैंने आज कहा था कि पूरा थ्योरी का पार्ट एक ही क्लास में हम लोग खत्म करेंगे, ऐसा मैंने कहा था। ठीक है, आइए सब लोग जरा क्वेश्चन पर एक बार एक नजर डालते हैं क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन में पहला बोला है, पहला क्वेश्चन, ठीक है ना, पहले में बोला है कि सभी प्रश्न हल करिए। ठीक है, एक चीज यहाँ पे, यहाँ पर तीन क्वेश्चन हम लोग को दिया गया, नोट में बोला है सभी प्रश्न हल करिए, और हम लोग को पहले में अ ब स तीन क्वेश्चन दिए हैं, फिर दूसरे में भी ऐसे दिया है। यहाँ पे ये लिखना भूल गया है कि इसमें से तीन में से दो ही करना है। क्यों दो ही करना है? क्योंकि क्वेश्चन तो तीन है, अ ब स, नंबर आप देख रहे हैं दो गुणा पांच, यानी एक क्वेश्चन पांच नंबर का है, दो। ये, ये डायरेक्ट पेपर उठाया गया है, बट इंस्ट्रक्शन ठीक से नहीं बनाए गए हैं। आप इसको ध्यान से देख लीजिए, इसमें आपको तीन नहीं करने हैं, दो करने हैं। और क्या है पहला, सब लोग ध्यान दीजिएगा जरा, यहाँ पे कह रहा है कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का प्रैक्टिकल फील्ड में होने वाले उपयोग का वर्णन। अभी केवल सुनिए ध्यान से मेरी बात, सब लोग ध्यान से सुनिए मेरी बात। आपने जो आज तक मुझसे पढ़ा, मैकेनिक्स की क्लास में पढ़ा, जरा देखिए कि उसका कोई असर हुआ है कि नहीं हुआ है। क्या सब लोग सहमत हैं पेपर देखने के लिए कि मैं पढ़ाऊं? एक बार बताइए, पेपर दिखाऊं कि पढ़ाऊं सीधे, बताइए जल्दी से आप लोग, ठीक है ना। अभी थ्योरेटिकल वाला पार्ट शुरू करेंगे। उसके बाद कह रहा है पहला कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का प्रैक्टिकल फील्ड में, यानी utility of mechanics and application of mechanics, is that clear. अगला बोल रहा है बलों के ट्रांसमिसिबिलिटी के सिद्धांत को समझाइए, और फिर है बलों के त्रिभुज नियम यानी ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्स को समझाइए। ये ये बोला है कि इसको प्रूफ करिए, व्युत्पन्न करिए, ऐसा कुछ बोला है? कुछ नहीं बोला है। क्या आप में से कितने लोग हैं कि अभी करंट में इसमें से दो क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे? कितने लोग ऐसे हैं जो इस, इसमें से दो क्वेश्चन का आंसर तुरंत कर लेंगे? बताइए कितने लोग आप लोगों में से हैं कि सर इन दोनों क्वेश्चन का तो आंसर हम लोग आराम से कर लेंगे कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का प्रैक्टिकल फील्ड में प्रयोग क्या है। अभी मैं आपको थ्योरी वाला जो पेपर उठाया हूं ना वो भी मैं दिखाऊंगा कि मैंने जो सेट, अच्छा कुछ लोगों को मैकेनिक्स का पेपर मिल चुका होगा, थ्योरी और न्यूमेरिकल का एप्लीकेशन पे है, डाउनलोड कर लीजिएगा उसको, ठीक है। ये नीचे स्क्रॉलिंग बंद है, मैं चालू कर दे रहा हूं आपका। ये दोनों चीजें नीचे देखिए अब चल रहा होगा, मोबाइल नंबर भी आपको मिल जाएगा, हाँ ठीक है।
हाँ हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन क्या बोला है, दूसरे क्वेश्चन पर जरा गौर करिएगा। बोला है दूसरे क्वेश्चन में, इसमें भी यही बात है, दो पांच, देखिए दूसरे क्वेश्चन में भी यही बोला है कि दो गुणा पांच, यानी दो क्वेश्चन करने हैं आपको और पांच नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है ना, ठीक है, हाँ ग्रेट ग्रेट, सभी लोग कर लेंगे, वेरी गुड। लेकिन आप लोग सेशन शेयर नहीं किए हैं इसका मतलब, हाँ ठीक है। सेकेंड वाला ट्रांसमिसिबिलिटी का रूल बहुत आसान है, तुम भूल गए हो, नहीं तो वो भी कर लोगे। जो कह रहे हैं कि सर फर्स्ट और थर्ड कर लूंगा, वो ये जान लें कि ट्रांसमिसिबिलिटी का बल जहां लगता है उसकी क्रिया रेखा पर कहीं भी काम कर सकता है, यही है ट्रांसमिसिबिलिटी का रूल। अभी दिखाता हूं, थोड़ा वेट करो। तो दूसरा क्वेश्चन कह रहा है मोमेंट ऑफ ए फोर्स से आप क्या समझते हैं, व्याख्या कीजिए। हद है, मोमेंट की परिभाषा बल गुणे बल के विस्थाप, मतलब बल और जो अक्ष पे बल लग रहा है उससे उसकी लंबवत दूरी, यही ना होगा, यही ना होगा। अब एक बात बताइए, दूसरे का मोमेंट वाला खत्म और दूसरे के और में दो पार्ट है। अगर आप मोमेंट को बताते हैं तो साथ में बलयुग्म के प्रॉपर्टीज को भी बताना पड़ेगा, what is the properties of. हाँ देखिए, अगर दूसरा का आप अ करते हैं तो आपको ये और ये दोनों क्वेश्चन करने पड़ेंगे, ठीक है, तब पांच नंबर काउंट होगा, ढाई ढाई नंबर। वह कह रहा कोप्लेनर बलों के अधीन किसी बॉडी के संतुलन की सामान्य दशाओं, यानी याद करिए इसको मैंने क्या बताया था, general condition of equilibrium, general condition of equilibrium मैंने बताया था आप लोगों को कि इसमें समेशन ऑफ एफ एक्स बराबर जीरो, समेशन ऑफ एफ वाई बराबर जीरो और समेशन ऑफ एम बराबर जीरो। याद है ये कोप्लेनर फोर्सेज में बॉडी के संतुलन के सिद्धांत, क्लियर है। अब सुनिए, तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, ये पांच नंबर ये हो गया, पांच नंबर ये दोनों मिला के, तीसरा कह रहा दो बल दस किलो न्यूटन और यहाँ क्यू किलो न्यूटन एक दूसरे से समकोण बनाते हुए बॉडी पर लग रहा है। अगर परिणामी बल 20 किलो न्यूटन हो तो क्यू की मात्रा और परिमाण से इसका कोण। कितना आसान क्वेश्चन है न्यूमेरिकल में, पांच नंबर, ठीक है ना। हाँ वो बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना। हाँ तो ये बताओ, ये एक बल एक दूसरे से समकोण पर, एक यहां लग रहा है दस और एक लग रहा है क्यू, पूछ रहा है कि अगर इनका परिणामी जो है, परिणामी बीस हो यानी हाई बीस हो, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर बीस का स्क्वायर करोगे, तो एक दस का स्क्वायर है, समझ लो बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, एकदम यही सॉल्व हो जाएगा। दस का स्क्वायर करोगे तो चार सौ, और क्यू का स्क्वायर यानी सौ आ प्लस क्यू का स्क्वायर बराबर कर देंगे परिणामी का स्क्वायर चार सौ, यहीं से क्यू स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा तो क्यू बराबर अंडर रूट तीन सौ आ जाएगा, खत्म क्यू का वैल्यू, क्यू का वैल्यू खत्म। समझ रहे हो बात को। अब उसका एंगल निकालना है तो एंगल निकालने के लिए जब ये ये दस है और ये अंडर रूट क्या है तीन सौ है, तो टेन इनवर्स दस बटा अंडर रूट क्या हो जाएगा तीन सौ, सॉल्व हो जाएगा यहां से एंगल। कितना आसान था। हम्म सुनिए, ये बताइए, ये देखते देखते न्यूमेरिकल से आप लोग इतना, कई लोग बच्चे न्यूमेरिकल से परेशान थे, गजब, बहुत सही, बहुत बढ़िया आंसर, ठीक है, वेरी गुड। यानी यहाँ पर जब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो आ नहीं जाएगा, ठीक है, सॉल्व नहीं हो गया न्यूमेरिकल। अरे यार एक चीज पूछा है कि बॉडी पर लग रहा है तो परिणामी क्यू की मात्रा यानी क्वांटिटी और परिणामी बल से इसका कोण, यानी परिणाम, परिणामी बल से इसका कोण यही वाला ना होगा, इस वाले को निकाल दिए हम लोग, this by this tan inverse ले लिए हैं तो टेन इनवर्स निकाल नहीं लोगे, हो गया क्वेश्चन, यही आया था क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन देखो जरा यहाँ पे, सब लोग यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखो जरा। और मैं बार बार कह रहा हूं कि आप लोग वीडियो को शेयर नहीं किए हैं जितना करना चाहिए था, काइंडली डू, अभी तुरंत कर दीजिए। आइए अगला क्या कह रहा है देखो, इसमें से पूरा कर जाओगे, पूरा कर जाओगे, यानी 20 नंबर फिक्स हो गया। सुनो ध्यान से, 10 गुणा, अभी मैं ये नहीं न्यूमेरिकल को हटा भी दूं ना, अगर तुम्हारा मन नहीं है न्यूमेरिकल करने का तो ध्यान रखो थ्योरी से तुम 20 नंबर कर चुके हो, थ्योरी से तुम 20 नंबर कर चुके हो, ये ध्यान दो। अगर न्यूमेरिकल नहीं एकदम मतलब भेजे में घुस ही नहीं रहा है तब बात समझ आ रही ना सर। न्यूटन में, अरे जिसमें दिया रहेगा उसमें आएगा, ये 10 किलो न्यूटन है तो वो भी जो आएगा वो किलो न्यूटन में आएगा, सिंपल। अरे जिसमें ये दिया रहेगा उसी में वो आंसर आएगा, ठीक है ना। अगला तीसरा कह रहा है घर्षण गुणांक, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू को परिभाषित करिए, वर्णित करिए, 5 नंबर। ये 5 नंबर नहीं है बल्कि अ में 2 क्वेश्चन है तो ये 2.5 नंबर कह लो। दूसरा है स्टैटिक फ्रिक्शन के नियम को परिभाषित कीजिए, वर्णित, ढाई ढाई नंबर। स्टैटिक फ्रिक्शन यानी रुकी हुई अवस्था में बॉडी पर जो घर्षण काम करता है, मैं दिखाऊंगा, ये कराऊंगा नहीं, मैं सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूं आज के पेपर में, मैं सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूं, I am just elaborating how paper is, कैसा पेपर आ रहा है, आसानी से करने वाले। लामी के प्रमेय को परिभाषित और वर्णित, कहीं भी डेरिवेशन नहीं है, you don't need to prove any type of theorem. उसके बाद घर्षण के कोण और रिपोज के कोण को नहीं कर लोगे, रिपोज एंगल ऑफ, हाँ ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। एक झुके हुए खुरदुरे तल पर संतुलन बनाए रखे हुए बॉडी की दशाओं को स्केच के साथ समझाइए। एक झुके तल पर कोई बॉडी रखी गई है और वो जब फिसलने वाली होगी या स्टैटिक में होगी, उसी की दशाओं पर वर्णन जो जो आप जानते हो समझाइए। तो माने अ भी है ब भी है, इसमें दोनों करना है, इसमें 3 क्वेश्चन है ही नहीं, अ ब दोनों करना है, तब आपको मिलेगा कितना, पांच, दो गुणा पांच दस नंबर यहां से मिला। अगला क्वेश्चन कह रहा है, फिर चौथा पेपर, चौथा क्वेश्चन कह रहा है आपका यहाँ पे, देखिएगा ध्यान से, चौथा क्या कह रहा है, चौथा कह रहा है कि पहला अ ब इसमें भी है, इसमें भी दो गुणा पांच नंबर, यानी अ कह रहा है प्लेन फिगर्स के सेंट्रोइड, सेंट्रोइड क्या होता है, क्षेत्रफल का केंद्र, हाँ।
सर क्लियर कितने घंटे की है, क्या बोले हो भाई? क्लियर मतलब मैं समझा नहीं। अगला सुनो, सेंट्रोइड बताना है। ठोस वस्तु के गुरुत्व केंद्र को एक सिलेंडर के उदाहरण के साथ वर्णित करिए। गुरुत्व केंद्र क्या होता है? एक सिलेंडर बना करके उसका गुरुत्व केंद्र कहाँ होता है वो समझाना पड़ेगा, कहाँ होता है। फिर एक ठोस अर्धगोले के गुरुत्व केंद्र को कैसे निर्धारित किया जा सकता है दिखाएं। ठोस अर्धगोला एक सेमी स्फेरिकल गोला है, कैसे निर्धारित करेंगे बताएं। आदर्श मशीन और वास्तविक मशीन का अंतर क्या होता है बताओ। आदर्श मशीन क्या होती है, खाली कमेंट कर दो जो लोग पढ़े हैं। ये तो एक लाइन की परिभाषा बताओ, आदर्श मशीन और वास्तविक मशीन। मैंने बोला था पीडीएफ का पूरा प्रश्न सॉल्व होगा, थ्योरी वाला भी और कल न्यूमेरिकल वाला, ठीक है ना। आज थ्योरी वाला होगा, कल न्यूमेरिकल वाला होगा, ठीक है। ये कह रहा है कि आदर्श मशीन के वास्तविक मशीन का अंतर कौन लोग बता लेंगे बताएं। सिंपल है, जिसका एफिशिएंसी 100% हो वो आइडियल मशीन है, जिसका एफिशिएंसी 100% से कम हो वो रियल मशीन है। ये बातें कई बार हो चुकी हैं। व्हील और एक्सल के कार्य करने का सिद्धांत और उसका उपयोग, कई लोग कह रहे थे सर इस पर न्यूमेरिकल आता है, ये बताओ आया न्यूमेरिकल? व्हील और एक्सल के कार्य करने का सिद्धांत और उसके उपयोग, क्या मैकेनिक्स की लास्ट क्लास में व्हील और एक्सल को समझाया नहीं गया है? बताएं आप लोग कि सर व्हील और एक्सल कैसे काम, व्हील लगा रहता है, एक्सल उसके साथ जुड़ा रहता है। जब व्हील को हम लोग घुमाते हैं तो एक्सल उल्टा घूमता है तो उस पर बाहर चढ़ता है, इस पर रस्सा खींचते हैं तो उस पर बाहर चढ़ता है, और उसका हमने फॉर्मूला भी निकलवा दिया था, याद करिए, करे थे ना ये वाला काम। तो व्हील और एक्सल के कार्य करने का सिद्धांत और उसके प्रयोग क्लियर है। अब पांचवा क्वेश्चन, इसके भी हम लोग चाहें तो पूरा कर लें। एक मशीन के यांत्रिक लाभ और इफिशियंसी क्या होता है बताओ। मैकेनिकल एडवांटेज और इफिशियंसी ईटा की परिभाषा पूछ रहा है, कितने लोग नहीं बता पाएंगे बताएं। अगर आप हमसे मैकेनिक्स की क्लास करते आ रहे हैं तो नहीं कर पाएंगे इसको, बताइए, इसको नहीं कर पाएंगे। अगर आप हमसे मैकेनिक्स की क्लास करते आ रहे हैं तो बता नहीं देंगे आप इस चीज को, बताइए। क्लास, क्लास कितने घंटे की है? ये लगभग मान लीजिए ढाई तीन घंटे चलने वाली है क्लास, ठीक है ना। देखिए अभी जानते हैं मैं लाइव क्लास क्यों नहीं ऐसे बात करता हूं, देखिए अभी क्लासें देखे हैं, इन्होंने कमेंट किया, इनका कमेंट पढ़िए, अभी क्लासेस का कमेंट पढ़िए। आपको मालूम है, आपको इसी क्लास में पता चल जाएगा कि मैं लाइव क्यों नहीं आप लोगों से बात करता हूं। आपको इसी क्लास में पता चलेगा कि मैं लाइव क्यों नहीं बात करता हूं। कोई कभी भी उठ के आता है, वो कुछ भी बोल देता है, उसके मन में जो रहता है उस टाइम, हो सकता है ब्रेकअप हुआ रहे तो वो आके बोल दे कि सर मेरा दिल टूट गया है, इलाज करवा दीजिए।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पीडीएफ डाल दिया गया है, Telegram में डाला गया, एप्लीकेशन में डाला गया, उसके बाद अनाउंसमेंट कई बार करी गई, लेकिन उन्होंने आके बोल दिया। बस यही एक वजह है कि मैं लाइव नहीं आके बात करता हूं, क्योंकि मैं मूड डिस्टर्ब हो जाता है। इतना एफर्ट करो, इतना मेहनत करो, अपने सात आठ सालों का अनुभव से काम करके बच्चों को दिखाओ, फिर बच्चा आएगा कुछ भी बोल देगा। आ तारीफ, तारीफ तो किसी से नहीं कहेंगे कि सिविल टेक वाले सर बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं ना, चुपचाप पढ़ेंगे लेकिन तारीफ कतई नहीं कर सकते हैं। और नौटंकी करना हो देखिए, आइए ये हो गया पहला, मशीन का यांत्रिक लाभ और एफिशिएंसी बता लेंगे। सिंपल और कंपाउंड मशीन याद करो, सिंपल मशीन कंपाउंड मशीन के उदाहरण। सिंपल मशीन वो होती है लीवर वगैरह या ऐसे इस टाइप के मशीनें जो होती हैं सिंपल होती हैं। सिंपल का मतलब जिसमें मूवेबल पार्ट कम से कम हो। कॉम्प्लेक्स मशीन जो होती है या कंपाउंड मशीन, उनमें चल अंग ज्यादा होते हैं। याद करिए मशीन वाले में ये पार्ट मैंने पहले ही क्लियर की थी। वर्म और वर्म व्हील का वर्णन कीजिए। वर्म और वर्म व्हील बताया जा चुका है। मशीनों के नियम को परिभाषित करें, वर्णन करिए। मशीन का नियम पी बराबर, याद करिए लोड उठाने की क्षमता जो थी मशीन की वो क्या थी, कि वो लोड कितना उठाएगा, किस प्रयास से कितना लोड लगाएगा उसका, हाँ ठीक है ठीक है। लेथ मशीन देखिए एक तरह की कॉम्प्लेक्स मशीन है। लेथ मशीन जो है वो एक तरह की कंपाउंड मशीन में आएगी, इन्होंने लिखा है। सिंपल मशीन में लीवर है, व्हील है, ये सब सिंपल मशीन में। लेथ थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड मशीन है। फिर अंत में पूछा है एक न्यूमेरिकल, ये 20 मीटर लंबे किनारों पर सरल आधारित बीम पर 40, 60 और 100 किलोन्यूटन के लोड बाएं सपोर्ट से क्रमशः पांच ये लगे हुए हैं, सपोर्ट पर प्रतिक्रिया ज्ञात करें। अब ये बताइए कि मैंने जो थंबनेल पर, थंबनेल पर हम लोगों ने लिखा है तीस बटा पचास, यानी कम से कम तीस नंबर थ्योरी से आएगा आज की क्लास से, ये मैंने लिखा है। बताइए तीस नंबर आया है कि इसको बढ़ाया जाए? कमेंट करिए कि केवल तीस नंबर ही आया है कि इसको बढ़ाया जाए, ये बता दीजिए बस। मुझे लगता है कि यदि दोनों न्यूमेरिकल छोड़ दें तो पूरा पचास नंबर का पेपर, पूरा पचास नंबर का पेपर आपको दिख रहा है यहां पे। इस पर कमेंट करिए आप लोग की क्या राय है। केवल एक पेपर से जज नहीं करना चाहिए, केवल एक पेपर से जज नहीं करना चाहिए, चूंकि 2019 के बाद फिर एमसीक्यू क्वेश्चन हो चुका है, ठीक है ना। 2019 के बाद दो साल कोविड लग गया, तो फिर अगला पेपर सीधे हम लोग को 2022 का मिला, अगला पेपर हम लोग का 2022 का मिला सीधे। समझ गए बात को? मतलब समझ रहे हैं, इस नंबर को अगर हम लोग देखें तो मैंने 30 लिखा है, वो मिनिमम। मैं अपनी, मैं अपना कोई भी काम ज्यादा नहीं बताता हूं, कम से कम तो आएगा ही 30 नंबर। मैं ये कह रहा हूं आज की क्लास यदि आप अटेंड करते हैं, we will get minimum 30%, तो 60%, 30 marks that mean 60%। Clear है ना?
तो आपने ये समझा कि 30 नंबर तो आज कंफर्म। अगला पेपर भी देख लीजिए जरा, अगला पेपर देख लीजिए। अगले पेपर में कहीं ऐसा ना हो कि सर एक पेपर में हो गया हो गया, दोबारा में नहीं होगा। अब अगला पेपर में कह रहा है, थोड़ा पेशेंस रख के सुन लीजिए, न्यूमेरिकल की क्लास कल पूरी होगी, हर चैप्टर के न्यूमेरिकल कल लगवाए जाएंगे, ये जान लीजिए। स्केलर और वेक्टर की क्वांटिटी को परिभाषित, घनत्व, दाब, बल, गति और एक्सेलरेशन की यूनिट को एसआई में लिखिए, बलों के बहुभुज का नियम उचित डायग्राम से समझाइए, विभिन्न प्रकार के सपोर्ट और बीम का वर्णन करिए, बताइए इसमें से अ का दोनों और ब पूरा क्वेश्चन हम लोग का नहीं हो जा रहा है, 10 नंबर यहां से, बस बोलते जाइए मेरे साथ, 10 नंबर पूरा नहीं मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है। अगला कह रहा है घूर्ण के सिद्धांत की व्याख्या उदाहरण के साथ इसके उपयोग, वैरिग्नान के प्रमेय को परिभाषित, समतलीय संगामी बल के संतुलन की कौन कौन सी स्थितियां, वहीं sigma F X, sigma F Y और एम, तीन स्थितियां हैं, तीनों स्थितियां। दो बल F वन एफ टू एक बॉडी पर आपस में 60 डिग्री का कोण बनाते हुए क्रियाशील, यदि परिणामी बल का मात्रा इतना हो तथा इसका कोण 45 हो तो एफ वन एफ टू की मात्राएं ज्ञात करिए, लग जाएगा वही नियम लगा करके जो पैरेलल, पैरेलल पैरेललोग्राम लॉ है उससे हो जाएगा क्लियर। पूरा बात समझ में आ रही है? तो ये भी पूरा 10 नंबर हमको दिख रहा होता हुआ, चलो न्यूमेरिकल छोड़ दिए, न्यूमेरिकल छोड़ दिए, हम कह रहे हैं कि मन एकदम नहीं है, न्यूमेरिकल नहीं लगाएंगे, तब भी 10 नंबर कंप्लीट है, तब भी 10 नंबर कंप्लीट है सिंपल क्वेश्चन के साथ में। Now come to the third, third point, क्या कह रहा है तीसरा वाला, क्या कह रहा है बताइए, तीसरा वाला क्या कह रहा है बताइए। यहां पे अगर आप देखें तीसरा वाला क्या कह रहा है, कह तो यही रहा है ये विभिन्न प्रकार के घर्षण और घर्षण बल, घर्षण गुणांक, घर्षण कोण, घर्षण कोण वर्णन करें। 50 न्यूटन, अब इन दोनों से काम तो हो गया 10 नंबर, लेकिन न्यूमेरिकल देख लो, 50 न्यूटन मात्रा की बॉडी को 36 से 30 डिग्री वाले तल पर संतुलन की अवस्था में रखने के लिए उस पर तल के समांतर लगने वाले न्यूनतम बल की गणना करें। अगर बॉडी पर लगने वाले घर्षण बल की मात्रा 5 न्यूटन हो, घर्षण पर कितना, मैंने लैडर वाले क्वेश्चन करवाए, सीढ़ी वाले, सुनिए क्या सीढ़ी वाले क्वेश्चन मैंने कराए हैं आप लोगों को, सीढ़ी वाला क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराया था, लैडर वाला वो क्वेश्चन कराए, मार पता नहीं क्या क्या संतुलन। बच्चे कह रहे हैं कि सर न्यूमेरिकल और लग-, मैं तो लगवा दूंगा न्यूमेरिकल, मैं और कठिन लगवा दूंगा, ठीक है ना, हाँ मैं तो न्यूमेरिकल खूब लगवा दूंगा, लेकिन क्या आ रहा है वो देखो, सिंपल एक बॉडी पर बोल रहा है लगा हुआ है, आप इस पर 30 डिग्री पर और 5 बोल रहा है कि 5 न्यूटन का बल इसका बॉडी पर लगने वाला घर्षण बल की मात्रा पर, यानी फ्रिक्शन 5 न्यूटन लग रहा है। अब इस बॉडी का कोई वेट है 50 न्यूटन की भार है, तो अगर ये 50 न्यूटन रहेगा तो इसका एक कंपोनेंट ये इधर वाला इसको इधर खींचेगा, यानी ये इस बॉडी का जो 50 न्यूटन की बॉडी है इसका एक कंपोनेंट इसको इधर खींचेगा। अब 5 न्यूटन इसको संभाल रहा है, तो बोल रहा है कि जब ये 5 न्यूटन इधर से लग रहा है तो ये तो गिर जाएगा ना, इसमें कितना बल और लगाया जाए, तो भाई इसका वैल्यू निकाल लो, उसमें से 5 न्यूटन घटा दो, जो बचेगा हो जाएगा सॉल्व। इजी क्वेश्चन। देखिए कोई आंसर भी बता दिया, हो सकता है आंसर वही हो, क्योंकि ये 30 है ना, ये 30 है तो ये ये अगर 30 है और ये 50 है तो ये ये साइन का फॉर्म होता है। तो 50 साइन 30 का वैल्यू हो जाएगा 25 और इधर अगर 25 लग रहा है, इधर से 5 हटाएगा तो 20 न्यूटन और चाहिए। कोई आंसर भी बताया, वेरी गुड, कौन था? कोई बताया था? डिलीट क्यों किए हो? सही है यार तुम्हारा आंसर, एकदम सही बताए हो तुम। इधर से 25 लग रहा है क्योंकि साइन अगर लोगे तुम 50 साइन 30 डिग्री तो 25, 25 इधर लगा, 5 उधर गया, तो हमको अब तो रुकेगी नहीं, तो कितना लगाया जाए? 20 और लगाना पड़ेगा। पूछा है हमसे कि संतुलन की स्थिति में रखने के लिए लगने वाले न्यूनतम बल का मान, यानी ये कितना हो जाएगा? 20 न्यूटन। समझ गए? वेरी गुड, ठीक है अतुल। अब बताओ कितना आसान क्वेश्चन आया न्यूमेरिकल में, कितना इजी क्वेश्चन आया, देख लो अपने से। अब बात करते हैं अगला, फिर वही व्हील और एक्सल, कार्य प्रणाली का सिद्धांत उपयोगिता, ठोस कोन, सॉलिड कोन का गुरुत्व केंद्र कैसे निर्धारित करेंगे, प्लेन फिगर के सेंट्रोइड से आप क्या समझते हैं सेंट्रोइड, ठोस वस्तु, गोला, अर्धगोला और सिलेंडर के स्केच, सेंटर ऑफ ग्रेविटी दर्ज, खाली डायग्राम बना के उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी बताना, डायग्राम बना के सेंटर ऑफ ग्रेविटी बताना है बस प्लेन फिगर्स में। उसके बाद बोला कि सरल मशीन और कंपाउंड मशीन, पिछले पेपर का पूरा कॉपी, कंपाउंड और सरल मशीन में अंतर क्या, उदाहरण क्या है। सरल मशीन में लीवर आ जाएगा, व्हील एक्सल जो ऊपर है, और आपने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि कंपाउंड मशीन लेथ मशीन आ जाएगी। रिवर्सिबल और सेल्फ लॉकिंग, क्या इसका कोई डेफिनेशन बताएगा? रिवर्सिबल मशीन और सेल्फ लॉकिंग मशीन क्या होती है, कोई बताएगा इसमें क्या होता है? रिवर्सिबल वो जिसमें लोड लगाने पर, जैसे हम लोग पुली वगैरह को खींचे, छोड़े तो वापस चला जाएगा, अगर कोई लोड को हम ऐसे खींच रहे हैं, छोड़े तो वापस चला जाएगा, तो उसको कहते हैं वो रिवर्सिबल मशीन है, उसमें से लोड वापस लौट जाता है। कई मशीनें सेल्फ लॉकिंग होती हैं। सेल्फ लॉकिंग का मतलब जितना खींचे हैं छोड़ भी देंगे तो वहीं पर रुकेगा, फिर खींचेंगे फिर आएगा रुकेगा, इस टाइप से मशीनें होती हैं, तो उनको बोलते हैं हम लोग सेल्फ लॉकिंग, अपने आप लॉक। फिर अगला क्वेश्चन लास्ट पार्ट में बोला, क्या बोला लास्ट पार्ट में हम लोगों से क्या बोला बताइए? लास्ट पार्ट में हम लोगों से क्या बोला? प्रयास और गतिक अनुपात को परिभाषित और वर्णित करें। पहला, उच्चतम यांत्रिक मैकेनिकल एडवांटेज ज्यादा से ज्यादा और उच्चतम एफिशिएंसी को समझाइए। हाई मैकेनिकल एडवांटेज और हाई एफिशिएंसी को बताना है। Western differential pulley block, second pulley system के बाद यही वाला टॉपिक पढ़ाया गया था डिफरेंशियल पुली के बारे में। पुली सिस्टम और इनके उपयोग का वर्णन, तीन तरह के पुली सिस्टम होते हैं और इनके क्या उपयोग होते हैं, भार उठाने के काम आता है और मैकेनिकल एडवांटेज को बढ़ाता है। 15 मीटर लंबे दोनों किनारों पर एक बीम, बार बार बीम का एक क्वेश्चन आ रहा है रिएक्शन निकालने वाला, रिएक्शन निकालने वाला, जिस पर कि आगे मैंने बोला था कि ये ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार। आप इस पेपर को भी देख के यदि दोनों न्यूमेरिकल छोड़ दें तब भी देख रहे हैं 50 नंबर आ जा रहा है। तो यार 50 में से तुम 35-30 नंबर नहीं ला सकते हो, बस इतना बता दो, 35-30 नंबर नहीं ला सकते हो, इतना बता दो। क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? अब आते हैं हम लोग आज के अपना जो क्वेश्चन हम लोगों ने उठाया था थ्योरी में, जो क्वेश्चन हम लोगों ने उठाया था, हाँ, उस क्वेश्चन को ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन हम लोगों से क्या था, याद करो, याद करो पहला क्वेश्चन क्या था, क्लासीफाई मैकेनिक्स, याद है? जो आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीट दी गई है उसमें पहला क्वेश्चन क्या था, क्या था, क्लासीफाई मैकेनिक्स, यानी मैकेनिक्स को क्लासीफाई करिए। यही क्वेश्चन था हम लोगों का। क्लियर है सभी को? कैसे क्लासीफाई करेंगे मैकेनिक्स को? मैकेनिक्स जो होता है उसका क्या है कि यांत्रिकी के विभिन्न शाखाओं का वर्णन करिए या क्लासीफाई मैकेनिक्स बोल दिया, एनी हाउ मैकेनिक्स को क्लासीफाई आपके सामने दिया गया है पूरा, ठीक है ना। एक बार यदि आप केवल देख लें कैसे मैकेनिक्स को दो तरीके से मैंने बांटा था, mechanics of solid, mechanics of fluid. उसके बाद ये अगर बना दिए तो एग्जामिनर सोचेगा कि आप जानकार हैं, वो आपसे आगे कोई सवाल नहीं करेगा इतना। और मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड में mechanics of rigid body, mechanics of deformable body मैंने बताया था सोम। और ये मैकेनिक्स जो ऑफ रिजिड बॉडी को हम लोग मैकेनिक्स बोलते हैं, जिसमें स्टैटिक और डायनामिक दोनों आता है, और बाकी डायनामिक वाले में काइनेटिक्स और काइनेमेटिक्स आता है। मैकेनिक्स ऑफ फ्लूइड में हाइड्रोलिक्स और न्यूमेटिक्स, जो कि अगले सेमेस्टर में था, मैंने बताया था, ये सब याद है, ठीक है। आइए, तो ये आपका मैकेनिक्स का क्लासिफिकेशन है। आंसर वाली पीडीएफ भी आपको चाहिए कि नहीं, कमेंट करिए। आप लोग को आंसर वाली पीडीएफ भी चाहिए? आप देखिए इसी को एक्सप्लेन किया है इन पूरे मैकेनिक्स की शाखाओं को। तो हम लोग तो केवल यही मैकेनिक्स ना, हम लोग यहाँ से बांटे हैं, लेकिन हम लोगों को वो पूछना चाहता है इसका स्टैटिक, डायनामिक, काइनेमेटिक, काइनेमेटिक्स, यानी परिभाषा केवल इतना ही की देनी है। मैंने तो आपको बहुत डिटेल में बता दिया था। आपसे जब मैकेनिक्स पूछे तो बना पूरा दीजिएगा, लेकिन मैकेनिक्स में वो इसी मैकेनिक्स की केवल आपसे बात करता है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का, कि बंटवारा करिए। तो आप यहाँ से बंटवारा करके इनकी डेफिनेशन लिखेंगे क्या, कि स्टैटिक क्या होता है, इसके अंतर्गत विरामावस्था में वस्तुओं पर बलों का अध्ययन, काइनेमेटिक्स में जब गतिमान वस्तु पर अध्ययन, और ये सब शामिल हो। काइनेटिक्स में त्वरण के साथ रिस्पॉन्सिबल फोर्सेस का भी अध्ययन किया जाता है। क्लियर है? यानी जब वस्तु विरामावस्था में हो और उस पर बलों का अध्ययन किया जाए तो उसको कहते हैं हम लोग मैकेनिक्स ऑफ स्टैटिक बॉडी या स्टैटिक मैकेनिक्स। जब वस्तु गतिमान अवस्था में हो और तब अध्ययन किया जाए तो उसको कहते हैं हम लोग क्या, डायनामिक्स। डायनामिक्स के अंतर्गत यदि केवल बलों का अध्ययन किया जाए, सॉरी केवल गति का अध्ययन किया जाए, लेकिन गति के कारण, गति का कारण क्या है उसका अध्ययन न करें, तो उसको कहते हैं कि शुद्ध गतिकी है या काइनेमेटिक्स है। और जब गति का अध्ययन कर रहे हैं और गति के साथ साथ उसके लिए रिस्पॉन्सिबल फोर्सेस का भी अध्ययन कर रहे हैं तो उसको हम लोग काइनेटिक्स बोलते हैं। समझ में आ रही बात यहाँ पे? ठीक है, तो ये आ गया। अब इनकी तीनों की परिभाषा देने के बाद applied mechanics की भी परिभाषा दे देंगे। मैकेनिक्स का अध्ययन बृहद फैला हुआ है, इसके विशिष्ट भाग यानी स्पेसिफिक पार्ट जिनकी आवश्यकता हमें क्षेत्र विशेष के इंजीनियरिंग वर्क्स में पड़ती है, applied mechanics के अंतर्गत पढ़े जाते हैं। मैकेनिक्स में देखो वेक्टर आता है, पूरा वेक्टर जो आप इंटरमीडिएट में पढ़े थे ना, वो भी मैकेनिक्स का पार्ट है। तो लेकिन हमें उनकी जरूरत नहीं पड़ती है। हाँ राजेंद्र वर्मा दोनों जगह डाल दिया जाएगा, पहले अभी पढ़ लो, थोड़ा सा पढ़ लो, बस पीडीएफ मिल जाए, बाकी कुछ नहीं सुनना है, पीडीएफ बस मिल जाए, ठीक है ना, पीडीएफ मिल जाए, उसके अलावा काम ही क्या है। इसीलिए नंबर कम हो जाता है। अक्सर ऐसा होता है, यहां पर अक्सर ऐसा होता है कि आपका सत्रह नंबर लाना मुश्किल पड़ जाता है लास्ट में, इतना आसान पेपर होने के बावजूद भी, इतने आसान पेपर होने के बावजूद भी सत्रह नंबर लाने में मुश्किल हो जाएगी आपको, ये जान लीजिए आप। कारण यही है, कारण यही कि आपकी हड़बड़ाहट, पेशेंस, रील देखना होगा ना, दिक्कत ये है, दिक्कत है कि रील देखने से आदत ना हर पंद्रह सेकंड में चीजें बदलनी चाहिए, नहीं बदलती है तो खुलबुली होने लगती है। समस्या है कि हर पंद्रह सेकंड में चीजें ना बदलें तो खुलबुली होने लगती है। आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या था? Application and utility of mechanics, यही था ना, यानी दैनिक जीवन में, ठीक है, दैनिक जीवन में मैकेनिक्स का क्या इंपॉर्टेंस है उसको आपको समझना है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन अभी पीछे उन्नीस वाले पेपर में पूछा भी क्या था कि मैकेनिक्स का जो यूटिलिटी है और एप्लीकेशन है बताइए। यहां पर मैकेनिक्स वाले पेपर में इसको पूछा भी गया था। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे पहला ही क्वेश्चन था, देखिए इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का प्रैक्टिकल फील्ड में होने वाले उपयोग का वर्णन करिए, पहला ही क्वेश्चन आया था। और ये क्वेश्चन मैंने आज देखा, ये पीडीएफ आप ही लोगों में से कोई मुझे दिया था पेपर का, लेकिन मैंने पेपर में पहले ही वो चीज आपके इंक्लूड कर दी है कि एप्लीकेशन ऑफ इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, यानी इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से अनुप्रयोग के बारे में। क्लियर है बात, सबको समझ में आ रही है? आ रही है ना? तो बताइए क्या क्या एप्लीकेशन है। दैनिक जीवन के सभी क्रियाकलाप को समझने के लिए यांत्रिकी जरूरी है। चलने फिरने से लेकर मशीनों को चलाने, सभी में यांत्रिकी के नियम आवश्यक रूप से काम करते हैं। यदि आप पढ़े लिखे हैं, यदि आप पढ़े लिखे हैं तो ये जान लीजिए बाइक भी चलाएंगे ना तो आप गिराएंगे नहीं, क्योंकि आप जानकारी हो जाती है आपको तो आप नहीं गिरेंगे। कभी देखे हैं कुछ अनपढ़ों को जो गधों की तरह गाड़ी लेके उल्टा सीधा भागते हैं, जैसे सड़क पे गधे का रस्सी खोल दिया जाए तो नहीं भागने लगता है वो। कुछ लोग ऐसे ही गाड़ी चलाते हैं। मैं तेज चलाने के लिए मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन तुम जो अंधों की तरह चला रहे हो भगवान भरोसे, गिरोगे तो पहले तुम ही, तुम्हारा ही मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो मैकेनिक्स तुम जानोगे ना तो तुम जीवन में सतर्क हो जाओगे, जागरूक हो जाओगे, बचोगे। इंजीनियरिंग के अन्य सभी विषय जो अधिक जटिल है, आगे जितने आपको कठिन कठिन विषय मिलने वाले हैं उन सबको अगर आपको आसानी से समझना है तो ये मैकेनिक्स को, क्योंकि अभी मैं बार बार जब अगले सेमेस्टर में आपको सोम पढ़ाऊंगा ना, बहुत तेजी से इसके नियम प्रयोग होंगे मैकेनिक्स के। इसीलिए न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल तो नहीं आ रहा, फिर भी क्यों पढ़ाया गया, इतना न्यूमेरिकल क्यों लगवाया मैंने, क्योंकि भाई जरूरी है, अगर उसको नहीं लगाएंगे हम लोग तो आगे फिर कठिनाई होने लगेगी। तो इसको समझ लीजिए, ये लिए जाते हैं। डिजाइन और कंस्ट्रक्शन के सभी मूल यांत्रिकी नियम प्रयोग किए जाते हैं। आगे आपको छठे सेमेस्टर में डिजाइन मिलेगी। और ये देखो, एक होता है पेपर को पास कर लेना, पास तुम लोग हो जाओगे, एक होता है सीखना, क्योंकि भले आज नहीं तो कल तुम निकलोगे डिप्लोमा करके, तब तुमको ये समझ में आएगा कि मैं उन तीन साल की चीजों को झटके में नहीं पढ़ सकता। एग्जाम तो पास होके सब निकल जाते हैं, बहुत लोग मिलेंगे तुमको बेरोजगार। और अगर तुम ठीक से पढ़े हो तो गवर्नमेंट चाहे नौकरी दे चाहे ना दे, तुमको नौकरी मिलेगी, ये गारंटी है। अगर तुमने केवल इस तीन साल सीरियस रह लिया तो गवर्नमेंट नौकरी दे चाहे ना दे, तुम बेरोजगार नहीं बैठोगे, ये गारंटी है। ये जान लो तुम। गवर्नमेंट किसी को यार नौकर छोड़ो, अब इस पर क्या चर्चा करें, ये जान लो कि स्थिति कितनी भी खराब हो, लेकिन जो सूरमा होते हैं ना वो बाद नहीं आते, वो अपना अपना अधिकार ले लेते हैं। बाकी सरकारें तो बदलती रहेंगी, चीजें बदलती रहेंगी। मैकेनिक्स की अन्य शाखाएं हाइड्रोस्टैटिक, हाइड्रोडायनेमिक्स, इन सब में जरूरत पड़ेगी आपको मैकेनिक्स की। ये सब एकदम थ्योरेटिकल क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है basic and derived quantities and their units, यानी जो मैकेनिक्स में हम लोग जो यूनिट्स प्रयोग करेंगे, जो ये चीजें प्रयोग करेंगे, उनमें यदि हम लोग को बेसिक और डिराइव्ड क्वांटिटीज के बारे में समझना हो, ठीक है, हम्म, समझना हो तो हम लोग कैसे कैसे उनको बांटेंगे, ये क्या बताने वाली बात थी, बहुत इजी क्वेश्चन था। बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज दो तरह की होती हैं, एक बेसिक पूरी भौतिक राशियां दो तरह की, बेसिक क्वांटिटीज और डिराइव्ड क्वांटिटीज, दो तरह की क्वांटिटीज होती हैं। उसके बाद राजन साहू गुड इवनिंग, अभी जागे हो बंधु राजन साहू? अभी कुछ लोग और नहीं जगे हैं, घूम फिर रहे होंगे, ठीक है, एग्जाम आने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आप यहां पर ध्यान दीजिएगा, दो तरह की क्वांटिटीज हैं, बेसिक क्वांटिटीज और डिराइव्ड क्वांटिटीज, ठीक है। किसी भी भौतिक राशि को दर्शाने के लिए यूनिट की जरूरत होती है। यूनिट की प्रमुख प्रणालियां कौन कौन सी हैं, एमकेएस, सीजीएस, एफपीएस और बेसिक और डिराइव्ड क्वांटिटीज में ये ये जानते हैं ना, ये सारी चीजें, ये आप, मैं इसलिए इस पर ज्यादा नहीं, देखो अभी तक मैं पीछे की किसी चीज को ज्यादा नहीं समझाया, कारण सब नाइन्थ क्लास की चीजें, मतलब नाइन्थ में भी पढ़े, टेंथ में भी पढ़े, इलेवेंथ में भी पढ़े होगे, यदि इंटरमीडिएट किए होगे तो। तो इसमें बताओ किसी को कोई दिक्कत है, कमेंट कर दो एक बार। गौतम गुड इवनिंग, कमेंट कर दो कि इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बता दो फटाक से, किसी को भी कोई दिक्कत आ रही हो तो बता दो। नहीं, इसमें सिंपल है, मूल राशियां, व्युत्पन्न राशियां और इन राशियों को यूनिट से दिखाएंगे तो ये बनेंगी। इसके अलावा आप जानते ही हैं कि SI unit of international system में डिफरेंट टाइप के जो यूनिट्स होती हैं और जो चीजें हैं, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं, सात फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं। हाँ अर्पण सिंह पटेल, वीडियो आगे बढ़ा लो, तुम पीछे पढ़ रहे हो अभी। अर्पण आगे बढ़ा लो वीडियो को, पीछे पढ़ रहे हो तुम, ठीक है ना। हम्म ठीक है, फिजिक्स में भी पढ़े थे, ये फिजिक्स में भी पढ़े जा करके, मतलब कहीं भी, हाँ ठीक है, फंडामेंटल क्वांटिटीज उनकी यूनिट वगैरह पूरा दी, तो इसमें कुछ बहुत सोचने की बात नहीं है। उसके अलावा प्लेन एंगल, रेडियन, ये पूरा हो गया। उसके बाद सॉलिड एंगल को स्टेरेडियन में मापते हैं और ये हो गया। इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है किसी को, बहुत सिंपल है, कोई डाउट नहीं है इसमें। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे उपयुक्त मूल राशियों से मिलके बहुत सी व्युत्पन्न राशियां बनती हैं, जिनमें मुख्य कौन कौन सी हैं, घनत्व है, बल है, दाब, कार्य, शक्ति, वेग, त्वरण। कई बार इनके यूनिट को कन्वर्ट करने के लिए देखिए यहाँ पर बोला गया है सिलेबस में इन्हीं क्वांटिटीज के यूनिट व इनके कन्वर्जन पूछेंगे। इसको आंसर कुछ लोग नकल मारते हैं, ये मैंने नोट्स से लिया हुआ है ना, तो कुछ लोग नकल जब करते हैं ना तो ये भी कॉपी कर देते हैं, तो ध्यान रखिएगा। ये मैंने आपको लिखने, ये आपके मेन नोट्स का है, ये जो लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं वो जान लें कि ये नोट्स जो है आपको जो दी जाती है ना, हाँ हाँ ठीक है, चलिए चलिए सिलेबस में इन्हीं क्वांटिटीज व यूनिट क्या पूछेगा, इनकी परिभाषा यहाँ आवश्यक नहीं, आपको परिभाषा नहीं पूछना घनत्व तो क्या है, बल क्या है, दाब, परिभाषा नहीं, लेकिन इनकी यूनिट मालूम होनी चाहिए और एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट। एक सिंपल सा मैं आपको बता दूं, हाँ ठीक है, सुनिए जरा यहाँ पे, मान लीजिए मुझे घनत्व को एक, एक क्यूबिक मीटर में मैं पूछूं कि, कि सॉरी, अगर मैं पूछूं आपसे कि घनत्व का मात्रक, तो आप कहेंगे एक केजी, मान लीजिए कोई है घनत्व एक केजी पर क्यूबिक मीटर उसका घनत्व है, यानी एक क्यूबिक मीटर में वो कितना आता है कोई पदार्थ, एक केजी। अगर मैं पूछूं इसी को ग्राम पर सीसी में बताओ कितना होगा, अगर कोई चीज एक केजी पर क्यूबिक मीटर है तो ग्राम पर सीसी में कितना होगा। तो एक चीज सिंपल समझिएगा, इस पूरे का अगर यूनिट ग्राम पर सीसी में करना है तो कितना होगा, इसके लिए बहुत सरल तरीका, एक ही बार सीखो, सबका इसी तरह बदलना है, ठीक है ना। कैसे, एक केजी पर क्यूबिक मीटर का मतलब हुआ एक केजी और एक क्यूबिक मीटर, सॉरी एक क्यूबिक मीटर, यही इसका मतलब हुआ ना एक केजी पर क्यूबिक मीटर का। तो अब इसके लिए तुम जब बदलोगे तो एक केजी को ग्राम में लोगे तो एक हजार ग्राम होगा, होगा। लेकिन जब एक क्यूबिक मीटर को क्यूबिक सेंटीमीटर में लोगे तब कितना होगा, तो ये जान लो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो जब इसका क्यूब करोगे तो एक का क्यूब एक मीटर का क्यूब मीटर हो गया, लेकिन इसका क्यूब करोगे तो दस की घात छह और सेंटीमीटर का क्यूब सेंटीमीटर हो गया, यानी एक मीटर में सौ सेंटीमीटर यानी एक क्यूबिक मीटर में ten power six cubic centimetre हो जाएगा।
ये टू था ना, टेन पावर टू और टेन पावर सिक्स हो जाएगा। तो कहोगे कि सर एक केजी में तो एक हज़ार ग्राम, लेकिन एक क्यूबिक मीटर में ten power six cubic centimetre, यानी जब इसको बदलेंगे हम लोग तो आएगा दस, एक हज़ार में दस की घात छह से डिवाइड करोगे तो ten power minus three gram per cubic centimetre. ये बात समझ गए कैसे यूनिट कन्वर्ट हुआ है? हाँ यूनिट कैसे कन्वर्ट हुआ है समझे? एक केजी पर क्यूबिक मीटर को एक केजी बटा एक क्यूबिक मीटर लिख सकते हैं। अब जो है उसको जिसमें पूछ रहा है उसमें कन्वर्ट कर दो। एक केजी को लिख दो एक हज़ार ग्राम, एक क्यूबिक मीटर को लिख दो ten power six cubic centimetre. हाँ ठीक है, अर्पण सिंह पटेल बहुत पीछे चल रहे हो बंधु, पीछे वाला आंसर दे रहे हो। गौतम कुमार, बच्चा भाँग खाए हो? कह रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए। सही है भाई, कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, तुम्हारी गलती नहीं है। समझ गए इसको कितने लोग यूनिट कन्वर्ट कर लेंगे। जैसे अगर मैं बोलूं यूनिट कन्वर्जन में मैं एक चीज बोलूं कि एक, सुनो ध्यान से यहाँ पे, यूनिट कन्वर्जन में मैं बोलूं कि एक क्यूबिक मीटर को अगर एक एक वॉल्यूम का यूनिट है, चलो कोई कठिन ले लेते हैं, जैसे दाब ले लेते हैं, तो दाब किसमें होता है, तो ये होता है एक न्यूटन पर स्क्वायर मीटर। इसको डाइन में चेंज करो, तो वैसे तुम जानते हो डाइन में चेंज करने का टेन पावर सेवन होता है। तो सुनो मेरी बात को, हम्म मनीष गुप्ता करें एक बार और समझा दीजिए, इसको दोबारा नहीं समझाऊँगा, दूसरा कुछ ले लो, घनत्व का कोई और ले लो। जैसे मैं पानी का घनत्व तो जानता हूं, पानी का घनत्व वो होता है एक हजार केजी पर क्यूबिक मीटर, पानी का घनत्व होता है एक हजार केजी पर क्यूबिक मीटर, ठीक है। तो मैं इसको लिख सकता हूं कि एक हजार केजी बटा एक क्यूबिक मीटर, ऐसे लिख सकता हूं ना। यानी पानी का घनत्व एक हजार केजी और एक क्यूबिक मीटर में होता है। मैंने इसको ऐसे लिखा कन्वर्टन के लिए। फिर मैं एक हजार केजी को ग्राम में बदलूँगा तो एक हजार है ही है, एक केजी में एक हजार ग्राम होता है, तो अब ये बदल गया किसमें, ग्राम में। ऊपर वाला जो एक हजार केजी था वो दस की घात छह ग्राम हो गया। और एक क्यूबिक मीटर को अभी हम बदले हैं कि एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर हम जानते हैं, इसलिए दोनों तरफ क्यूब करेंगे तो पता चलेगा ये एक क्यूबिक मीटर बराबर दस की घात छह सेंटीमीटर का क्यूब, यानी एक क्यूबिक मीटर बराबर दस की घात छह क्यूबिक सेंटीमीटर। यहां से ऊपर भी दस की घात छह, नीचे भी कटा तो ऊपर भी एक नीचे भी एक, यानी एक हजार केजी पर क्यूबिक मीटर बराबर एक ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। कर लोगे? कर लोगे ये बताओ पहले, ये कर लोगे? इसी से आया है, घनत्व वाला ही दूसरा एग्जांपल ले लिया मैंने। अब पानी का होता भी है, पानी का घनत्व केजी पर क्यूबिक मीटर में इतना होता है और ग्राम पर सीसी, क्यूबिक सेंटीमीटर को सीसी भी बोलते हैं। ये ये टर्मिनोलॉजी अभी आगे सीखोगे तुम अगले सेमेस्टर में। अभी के लिए समझ गए कि नहीं बताओ? आया है राहुल सिंह, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए हम्म चलिए सब लोग, चलिए आप लोग कमेंट करिए कि यदि सुनिए अठहत्तर सौ पचास केजी, अठहत्तर सौ पचास केजी पर क्यूबिक मीटर लोहे का यूनिट वेट होता है, इसको बदलिए ग्राम पर सीसी में। ग्राम पर सीसी में बताइए कितना होगा। लोहे का घनत्व अठहत्तर सौ पचास केजी होता है। जल्दी ग्राम पर सीसी में इसका आंसर बताइए सब लोग, सब लोग बताएँ, कैलकुलेटर नहीं यूज करना है, कैलकुलेटर बिना यूज किए बताइए। अरे ठीक से 7.85, ठीक है, वेरी गुड, सही है आंसर। 78.5 कैसे होगा? 7.85 होगा। कैसे गलती कर रहे हो तुम लोग, कैसे गलती हो रही है? नहीं बिल्कुल नहीं। चलिए अच्छा छोड़ो ये सब, कन्वर्जन नहीं, हाँ 78.5 नहीं होगा, 7.85 होगा। अरे अठहत्तर सौ पचास केजी है, इसको ग्राम में करोगे तो चला गया ये नीचे क्यूबिक मीटर में टेन पावर सिक्स, तो जब ten power six ten power three से कटेगा तो टेन पावर थ्री और बचेगा, तो अब यहाँ दशमलव है तो एक दो तीन अंक चले आओगे, सेवन पॉइंट एट फाइव बचा तुम्हारा, यही ना आंसर हो जाएगा। कहाँ से अठहत्तर आ जा रहा है आप लोगों का? मैथ सिखाएँ पिटा जाओगे तुम लोग, जान लो। अगर ऑफलाइन Class में रहते ना तो डंडा उठा लिया होता मैं अब तक, ठीक है।
चलो आप बताओ अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है थ्योरी में, छोड़ो उन सब चीजों को, अब हो गया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बताओ। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती हैं। सभी भौतिक राशियों को दर्शाने के लिए कम परिमाण, परिमाण की जरूरत होती है, परंतु कुछ राशियों को पूरी तरह परिभाषित करने के या व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है। स्केलर क्वांटिटीज वो हैं जिन्हें बिना दिशा के रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कई लोग इसकी परिभाषा ऐसे लिखते हैं कि स्केलर क्वांटिटीज को दर्शाने के लिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों की जरूरत होती है, ठीक है ना, कई लोग ऐसे बोलते हैं। फिर उसमें बोलेंगे सॉरी स्केलर के लिए केवल मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है, डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती है। दूसरे वाले में बोलेंगे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों चाहिए। मैं एक चीज बोलूं, बिना मैग्नीट्यूड के यानी बिना किसी मान के तो राशियां हो ही नहीं सकती हैं। जब राशि बोल रहे हैं तो quantity is something that has a numeric value, यानी किसी भी राशि वो होती जिसका कोई ना कोई संख्यात्मक मान हो, ठीक है। इसका मतलब ये है कि स्केलर क्वांटिटीज में केवल मैग्नीट्यूड से काम हो जाएगा, ठीक है ना, लेकिन वेक्टर में उसकी दिशा भी बतानी पड़ेगी। अभी आप स्ट्रेस को पढ़ोगे तो टेंसर होता है, वो टेन, तीसरी क्वांटिटी भी होती है टेंसर। टेंसर क्या होता है? टेंसर इनके अलावा कुछ ऐसी राशियां जिनमें परिमाण व दिशा दोनों होते हुए भी वेक्टर नहीं कही जाती, क्योंकि वो वेक्टर के नियमों का पालन नहीं करती, इन्हें टेंसर क्वांटिटीज कहते हैं, जैसे स्ट्रेस, प्रेशर और इलेक्ट्रिसिटी इत्यादि। इन चीजों को मैं आपको बता दूं ध्यान से, अभी जब जेई का क्लास हम लोग करेंगे अगली क्लास में, जब जेई वगैरह की तैयारी की बात हम लोग करेंगे, आप लोग को मैं बता दूं सेकेंड सेमेस्टर के बच्चों के लिए अगला में एक इंटीग्रेटेड कोर्स जेई का आ रहा है, जिसमें पूरा आगे का सेमेस्टर प्लस जेई की क्लासेस सब एक ही कोर्स में आपको मिल जाएगा। एक बार एनरोल करके छुट्टी कर लीजिए। ऐसी, ऐसा एक कोर्स आने वाला है, एग्जाम के तुरंत बाद ये लॉन्च हो जाएगा। आप चाहे तो थर्ड सेमेस्टर का पढ़िए लेकर के ऐप पर, और चाहे तो इंटीग्रेटेड पूरा कोर्स ले लीजिए। इसमें ये फायदा होगा ना कि आप लेवल अपना बढ़ा के भी यदि पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। लेवल अच्छा खासा मिलेगा तो उसमें भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, और लेवल कुछ ज्यादा ही अच्छा मिलेगा तो आप पढ़ेंगे, थोड़ा समय लेवा लेंदी होगा, ज्यादा पढ़ाई करनी पड़ेगी आपको। लेकिन आज से जो बच्चा सेकेंड सेमेस्टर से लग जाएगा वो आते आते जेई बन जाएगा, और नहीं फिर एग्जाम फाइनल ईयर के दो चार साल तक और वेट करना पड़ेगा। अंतर बस इतना ही होगा और कोई अंतर नहीं होता। टाइप ऑफ फोर्स, फोर्स के प्रकार आपको समझाने हैं। फोर्स क्या होता है, अब ये देखो, ये सब, ये सब अभी तक का जो क्वेश्चन था वो पहले चैप्टर की थ्योरी थी, पहले चैप्टर से इतना ही थ्योरी बन सकती है, लेकिन अगले चैप्टर से, चैप्टर टू से, जिसको हम लोग फोर्स वाला चैप्टर कहते हैं, इससे एसएससी जेई का प्रिपरेशन अगले आपका यही एग्ज़ाम खत्म होगा, वही शुरू। मैं उस पर पूरा एक वीडियो बनाऊँगा, चिंता मत करिए राहुल जी। लगभग तीन हज़ार रुपए फ़ीस होगी, तीन हज़ार, लेकिन शुरू में देखो फ़ीस तो ऐसे रहेगी लगभग चार हज़ार रुपए। चार हज़ार रुपए रहेगी सारा सेमेस्टर जेई सब मिला के। आगे तुमको कोई कोर्स नहीं लेना पड़ेगा। लेकिन शुरुआत में फ़ीस तीन हज़ार तक मुझे करने का ये है कि मैं करूँ इसको। टू ट्रिपल नाइन में शुरुआत में रखूँ, बाद में फिर बढ़ा दूँगा, ठीक है ना? शुरुआत में कुछ जो भाई सीरियस रहेगा वो पहले ही जुड़ जाए, ठीक है ना? हाँ। अगले सेमेस्टर से बाबू, अगले सेमेस्टर से जेई वाला पक्का है, चालू कर दूँगा। और तुम लोग को अभी जो जेई वाला है वो मत लेना, थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है ना? हम्म इस रुक जाओ, उसके बाद कर लेना। अभी वाले में इनरोल मत होना, वो थोड़ा फ्रेश रहेगा, उसमें और कुछ चीज़ें ऐड होंगी, ठीक है ना? फोर्स क्या है, तुम जानते हो कि कोई भी ऐसा कारक जो किसी वस्तु गतिमान स्थिति में परिवर्तन कर दे या परिवर्तन का प्रयत्न करे, बल होता है, ठीक है? Force is anything that changes और tries to changes the rest the position of a resting और मूविंग बॉडी। किसी, हाँ बेटा, फ़ीस तुम जब कोर्स लोगे तो तुमको पता चलेगा कि इतना ज़्यादा पढ़ाना है ना कि तीन साल वैलिडिटी भी दे रहा हूँ। सोचो तीन साल फिर तुमसे कोई पैसा नहीं लेना है मुझे। तो समझो ऑडियंस लिमिटेड है मेरे पास भी, और उसमें और टीचर रहेंगे, उसमें और टीचर रहेंगे, तो थोड़ा सा समझना। मैं वैसे भी कम से कम रखूँगा फ़ीस, अभी मैं जो बोला हूँ कोशिश करूँगा कि और कम हो जाए, लेकिन शुरू में, बाद में फिर चार हज़ार में कोई कमी नहीं आएगी, शुरू में कोशिश करूँगा। कोई भी ऐसा कारक जो किसी स्थिर या गतिमान वस्तु की स्थिति में परिवर्तन कर दे, बल है। बल जो होते हैं, जो आपके सिलेबस में जिस तरह से बल को दिया गया है उस तरह से बलों को वर्गीकृत करने पर कंसेंट्रेटेड फोर्स या पॉइंट लोड, जब किसी वस्तु पर कोई बल बहुत कम एरिया पे लगता है, यानी इतना बड़ा एरिया पे किसी कम एरिया पर बल लगे, पूरे सतह के क्षेत्रफल की तुलना में बहुत कम होता है, तो इसे पॉइंट लोड या कंसेंट्रेटेड लोड कहते हैं। अरविंद जी, अरविंद जी सुनिएगा, जल्दी करिए, रहने दीजिए, कट गया, ठीक है। हाँ, जनरल इंजीनियरिंग की क्लास कल से चलेगी, परसों से, परसों से सिविल वाला क्लास चलेगा पार्ट। जनरल इंजीनियरिंग में बीएम वाला चल चुका है। अब पहले जनरल की स्पेलिंग ठीक करो तुम, इंद्रपाल वर्मा, तुम इंजीनियर बनने जा रहे हो, पिटाओगे अभी। सुनो पहले, इलेक्ट्रिकल वाला पार्ट चल चुका है और सिविल वाला पार्ट परसों शाम छह बजे। एक दिन में एक चैप्टर खत्म, चार चैप्टर होंगे सिविल वाला। मैकेनिकल वाले सारे बच्चों को शेयर कर दीजिए और इलेक्ट्रिकल वाले को एक दिन में एक चैप्टर उड़ाया जाएगा उसका, ठीक है ना। हाँ, ठीक है, अब आगे आइए जरा यहाँ पे। तो जब बहुत कम एरिया पे बल लगे तो उसको कंसंट्रेटेड लोड कहते हैं। और यानी जब किसी बल का एरिया, यानी ये बल का एरिया पूरे सतह के क्षेत्रफल की तुलना में बहुत कम होता है तो इसे पॉइंट लोड या कंसंट्रेटेड लोड कहते हैं। ठीक है, जब बल सतह के पूरे भाग या आंशिक भाग पर समान रूप से बटा हो तो यह संवितरित भार कहलाता है। यानी हाँ ठीक है, यानी ये बल जो होता है संवितरित कहलाएगा जब पूरे एरिया पे बंटा रहेगा या अच्छे खासे एरिया पर बंटा रहेगा, मतलब पूरे पर ना हो, कम से कम इतने ही पे बंटा हो, इतने पर बल लगा है तो ऐसे को कहेंगे संवितरित है। इसके अलावा बलों की प्रकृति यानी नेचर के आधार पर कोई भी बल लगता है। हाँ हम्म राजन साहू, क्या था आपका कमेंट कि मैं रिप्लाई नहीं दिया हूं? देखिए जेई की क्लासेज जो होंगी वो मिक्स लैंग्वेज में होंगी। जेई की क्लासेज मिक्स लैंग्वेज में होंगी, उसमें नोट्स जो रहेगा वो वन लाइनर टाइप से रहता है, ऐसे पूरा पोथी पतरा नहीं लिखा रहता है जेई में। जेई में वन लाइनर नोट्स होते हैं तो वो हिंदी वालों को भी समझ में आएंगे, इंग्लिश वाले में। लेकिन मैं एक बात बता दूं, जेई के एग्जाम में जो भी टीचर हिंदी में पढ़ाएंगे वो आपका पैर काट रहे होंगे। पैर काटने का मतलब समझते हैं, आगे दौड़ने से रोकना। तो मैं आपको एक सलाह दूंगा कि जेई का पूरी तरह से हिंदी में कभी मत पढ़िएगा। और आप चूंकि डिप्लोमा के हैं तो आपको कुछ ही दिन, चूंकि आप पूरा डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं तो कुछ ही दिन में आप इंग्लिश सीख जाएंगे। आपके पास अभी समय है, सेकेंड सेमेस्टर से यदि आप लगेंगे तो आप इंग्लिश सीख जाएंगे। असल दिक्कत तो उनको होती है जो पूरा डिप्लोमा हिंदी में करते हैं। अब जैसे कुछ चैनल और थे जो पूरा हिंदी में पढ़ाए, मैं आपको नाम नहीं लूंगा, पूरा हिंदी में पढ़ाए बच्चों का। जब वो बच्चा निकल रहा है ना, अब उनको समझ में आ रहा है कि उनका, उनको तो अब नासुर हो गया, वो ठीक ही नहीं हो रहा। जिसकी जो बीमारी होती है वो ठीक करना मेरा काम है। जेई वाली क्लास ऐसी होगी कि चाहे आप हिंदी के हो इंग्लिश में हो, आपको समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है। उसमें चूंकि टिक करना होता है ना, कहीं पर भी आपको ऐसे लिखना नहीं होता है, केवल देख करके टिक करना पड़ता है। समझ में आ रही बात? आइए अब अब यहां पर तनाव बल हो सकता है या संपीड़न, यानी बल अगर खिंचाव में हो तो तनाव और दबाव में तो इनके प्रकृति के आधार पर बंटवारा, बंटवारा दो तरीके से, ठीक है ना। ये बताइए, कल वाली क्लास में आवाज में प्रॉब्लम थी, आज ठीक है क्या? हाँ अजरुद्दीन मलिक, क्लास अभी चलेगी, अभी तो शुरू हुआ है, चैप्टर टू चल रहा है, चैप्टर छह तक पहुंचना है, आगे चलिए। अगला ये हो गया बलों के प्रकार को समझा दिया हमने यहां पर। उसके बाद बोला है डिफरेंट फोर्सेस सिस्टम, यानी बलों के निकाय को समझाइए। बलों के निकाय बहुत सारे होते हैं, बलों के निकाय बहुत सारे होते हैं। कहने का मतलब जब किसी बॉडी पर कोई बल लग रहा होता है तो उसके कई, सुनिए, सिस्टम को समझने से पहले मैंने एक चीज इसमें ऐड कर दी है, बलों के लक्षण को। लक्षण मतलब होता है बलों का एक बल क्या-क्या करता है, एक बल के अंदर क्या-क्या होता है, एक बल के अंदर उसका परिमाण, यानी हम बल बोल रहे हैं 20 न्यूटन, 50 न्यूटन, ठीक है ना, हाँ ठीक है, हाँ कुछ लोग शुरू हो चुके हैं, सर कब तक चलेगा क्लास, देखिए चालू है, ठीक है, अच्छी बात है। मैग्नीट्यूड होना चाहिए फोर्स के अंदर, उसका एक डायरेक्शन होना चाहिए, और वो किस पॉइंट पर लग रहा है किसी बॉडी पर वो, और उसका लाइन ऑफ एक्शन। ये चार चीजें हैं जो किसी बल को यथार्थली यानी सिग्निफिकेंटली पूरी तरीके से डिफाइन करती हैं। मैंने एक बल लगाया, कहां लगाया, किधर लगाया, कैसे लगाया, इन सब बातों पर भी तो बात चलनी चाहिए। हाँ, मैकेनिकल वाला पार्ट का revision Polytechnic पाठशाला पे चलेगा, ठीक है ना। फिजिक्स की क्लास दीपक खोकर, फिजिक्स की क्लास दो दिन के अंदर आपको पता चल जाएगा शेड्यूल, टच में रहिएगा, दो दिन के अंदर यूट्यूब पर अपडेट हो जाएगी। फिजिक्स का भी एक चैप्टर एक दिन खत्म होगा, एक चैप्टर एक दिन में फिजिक्स का भी खत्म होगा, दो दिन के अंदर क्लास का टाइम अनाउंस हो जाएगा, ठीक है। ये फोर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, हालांकि क्वेश्चन में हमसे पूछा नहीं, हमसे पूछा है सिस्टम। और सिस्टम में देखो किसी जगह पर फोर्स और फोर्स सिस्टम में अंतर क्या है, आप ये बताइए, फोर्स में और फोर्स सिस्टम में अंतर क्या है, कोई बताएगा? जो लोग अभी भी लाइव हैं और लाइक नहीं किए हैं उनको पिंपल निकल आएगा चेहरे पर, पता नहीं चलेगा क्यों निकला है, हो सकता है खाना पीना गलत खाए होंगे, ऐसे वो सोचेंगे कि हम खाना पीना गलत खाएं इस वजह से पिंपल निकला है, लेकिन बाद में जब वो रियलाइज करेंगे तो पाएंगे कि मैंने जो है लाइक नहीं किया था, वो जो सेशन था मैकेनिक्स वाला उसको लाइक नहीं किया था, इस वजह से पिंपल निकला है। चेहरा खराब होगा, बीवी नहीं मिलेगी अच्छी, क्या फायदा, लाइक कर दो। महोदय मैकेनिक्स का केवल थ्योरी वाला पार्ट आज कवर होगा, और जैसा कि हम शुरू में ही देख चुके हैं कि थ्योरी से 45 नंबर तक बन जा रहा है 50 में से, तो सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और बाद में आप क्या ही पढ़ लेंगे। बाद में इस, देखो तुरंत बोले हैं पिंपल वाली बात सब लाइक कर दिए, उतने देर से बैठे हुए थे सब, समझ में आ रही बात? इतने दुष्ट तो लोग हैं हमारी क्लास में, सामने रहते पिटवा देते अभी हम। वैसे बार बार हम पीटने की बात करते हैं, मेरी पर्सनालिटी उस टाइप की है नहीं। देखो फोर्स और फोर्स सिस्टम में अंतर क्या है। फोर्स मतलब सुनिए यहाँ पे, नहीं नहीं ये कॉलरा वॉलरा नहीं, फालतू बात नहीं, पिंपल तक बस ठीक है, उल्टा सीधा बीमारी का श्राप नहीं देते हैं हम। ये एक, एक जो है, एक जो है बल लगा, ये एक बल है, लेकिन जब कई बल एक साथ काम करने लगे तो इसको कहते हैं force of system of force. समझ में आ रही बात ना? ये ध्यान रखिएगा, इसको कहते हैं सिस्टम ऑफ फोर्स। क्लियर है? यानी एक बल को कहते हैं ये बल है, लेकिन जब कई बल काम करते हैं तो उसको सिस्टम ऑफ फोर्स कहते हैं। क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? अब एक बात बताइए कि हमने बोला डिफरेंट टाइप्स के सिस्टम ऑफ फोर्स को समझाइए कि डिफरेंट टाइप के सिस्टम ऑफ फोर्स कौन से होते हैं। तो देखिए बलों के जोड़े बनाए जाते हैं। कैसे? तो आप देखिए, कुछ सिस्टम होते हैं पैरेलल फोर्सेस सिस्टम, कोप्लेनर मतलब होता है एक ही प्लेन में, ऐसे बल जो एक ही प्लेन में लगे हों उनको कोप्लेनर फोर्सेस कहते हैं, जो एक प्लेन में ना लगे हों उनको नॉन कोप्लेनर कहते हैं। सर कैसे कोप्लेनर प्लेनर? तो मैं कहूँगा देखो, प्लेन का मतलब होता है जैसे तुम मुझे अभी 2D में देख रहे हो, एक स्क्रीन दिख रही है, क्या मेरी, मेरे पीछे तुम देख पा रहे हो? जैसे ये घड़ी है मेरे हाथ में, तुम इसका एक केवल स्टेप देख पा रहे हो, एक साइड से एक ही चीज देख पा रहे हो ना। जब तीनों डायमेंशन देखने लगो, यानी लंबाई चौड़ाई तो दिख रही है, गहराई नहीं दिख रही है, यानी जब एक साथ लंबाई चौड़ाई गहराई तीनों देखे तब हम लोग एक प्लेन से बाहर बात करते हैं। लाइक अगर हम लोग बात करें तो देखो ये एक चीज है, ये एक चीज है, और इसी में हम लोग अगर ऐसे इसको मिलाएँगे तो हम लोग पाएँगे क्या, हम लोग यहाँ से पाएँगे क्या, देखो ये, ये हुआ, ये हुआ एक बॉडी, और इस बॉडी में मान लो एक फोर्स यहाँ लगा और एक फोर्स यहाँ आगे वाले प्लेन में है, एक फोर्स यहाँ लगा हुआ है, तो क्या आप लोग कमेंट करेंगे कि ये कोप्लेनर है कि नहीं? बस हाँ या ना में बस लिखिए कि सर ये तीन फोर्स, लाइक ये मान लीजिए F1 है और ये F2 है और ये F3 है, बता सकते हैं कि सर ये कोप्लेनर है कि नहीं है? हम्म। ये डब्ल्यू आर पी एम क्या है भाई? ये डब्ल्यू आर पी एम क्या है? चलिए इसको बताइए जरा, ये तीनों फोर्सेस कोप्लेनर हैं कि नहीं? ठीक है, कुछ लोग कह रहे हैं हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं है। ठीक है, ज्यादातर लोगों के आंसर नहीं आ रहे हैं, वेरी गुड। रीजन मैं आपको बता दूँ, अरे यार ये सोचो, ये एक है, एक है, ये दो ऐसे है ना ये प्लेन। अब बताओ एक फोर्स इस पे लग रहा है यहाँ पे, आ एक फोर्स, ये एक प्लेन है, एक प्लेन ये है, एक प्लेन इधर लग गया, तो ये जान लो, हाँ कौन सा स्टेट है आपका मिस्टर डायलेटेंट, आपका कौन सा, अ, स्टेट बोर्ड है जरा बताइएगा। हाँ बिल्कुल, आप ये समझिएगा, एक फोर्स यहाँ ऊपर लगा है तो ये एक प्लेन, ये एक प्लेन, इसी में जितने रहेंगे वो कोप्लेनर होंगे। लाइक अगर इसी प्लेन में सारे फोर्स हैं तो वो कोप्लेनर कहे जाएँगे, उस प्लेन में और इस प्लेन में नहीं। यानी एक तल से हट जाओ, जैसे मैं अभी खड़ा हूँ, सुनो मेरी बात सुनो, अभी मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ये बताओ मैं और ये बोर्ड एक ही प्लेन में है क्या? मैं और ये बोर्ड एक ही प्लेन में है, जो पीछे मेरे बोर्ड लगा हुआ है वो और मैं एक ही प्लेन में है या नहीं, इसका जवाब दीजिए।
झारखंड वालों का सिलेबस अभी मैं नहीं लेके चल रहा हूं, लेकिन वेस्ट वाटर का वैसे पड़ा है यूपी का, जो आपके लिए काम आएगा, ठीक है, आप वहां से कवर कर लीजिए। झारखंड के सिलेबस में थोड़ी सी अलग चीजें हैं, वो अभी मैं नहीं करा रहा हूं, ठीक है। हम्म, चलिए बताइए। हाँ, मैं और बोर्ड एक प्लेन में नहीं है, बोर्ड का अपना प्लेन है, हम तो उससे आगे खड़े हैं। अगर हम उसी में समाहित होते तो एक ही प्लेन में होते। लाइक ये जो दिख रहा है बोर्ड, वो एक ही प्लेन में है आपके पूरे। लाइक कह रहे हैं सर कश्यप नरेश कैसे हम एक प्लेन में हैं? एक प्लेन का मतलब होता है कि अगर हमको काटिए तो वो भी कट जाए। नहीं समझे हमारी बात? अगर हमको ऐसे काटिए तो वो भी कट जाए, ठीक है ना। कल एग्जाम है और आप इतने खुश हैं तो इसका मतलब पेपर आपका तैयार है। हाँ बिल्कुल ठीक है, समझ गया बात को। यहाँ पे we are not in the same plane, ये मेरा भाई मेरे प्लेन में नहीं है, समझ में आ रही बात ना। तो पहली बात की फोर्सेस को, कुछ फोर्सेस का समूह जो एक ही तल में हो उसको कोप्लेनर, और कुछ जो एक ही तल में ना उनको नॉन कोप्लेनर, ठीक है ना। हाँ ठीक है, चलिए अभी मैं मैराथन का रिवीज री था तो देखा कि आपकी लाइव क्लास चल रही है, तो वहीं से करो, यहाँ कहाँ टाइम पास कर रहे हो। कल एग्जाम है तो पहले वहां से जाके पढ़ना नहीं है, यहाँ लाइव क्लास आ गया मजा लेने चले आए। कहे ना तुम लोग बस रहते सामने तो पिटवा पिटा जाते तुम लोग ऑफलाइन क्लास में। ऑफलाइन क्लास रहता ना, पिटाते तुम लोग रोज एक बार, बहुत मार मारते हैं भाई साहब हम ऑफलाइन। बस ऑनलाइन में ये रहता कि क्या ही उखाड़ लेंगे हम, इस वजह से शांत रहते। लेकिन ये जान लो कि एकदम गुरु वाला केस है मेरा, ऑफलाइन पिटा जाते हैं लोग तुरंत। इधर ध्यान दीजिएगा, कोप्लेनर में कई हो सकते हैं। अब कोप्लेनर में कोई कॉन्करेंट हो, कॉन्करेंट का मतलब कितने लोग बताएंगे? कॉन्करेंट का मतलब कुछ फोर्स, एक फोर्स ऐसे लगा, एक फोर्स ऐसे लगा और एक फोर्स ऐसे लगा। अगर इन तीनों का लाइन ऑफ एक्शन आगे बढ़ाने पर, इन तीनों का लाइन ऑफ एक्शन आगे बढ़ाने पर और यहां पर जाने पर तीनों एक जगह पे मिलते हैं अगर, तो इनको कहते हैं कि ये सब कोप्लेनर है। लेकिन मैं देख रहा हूं कि थोड़ा थोड़ा डिफरेंस हो जा रहा है, एक ही जगह पे नहीं मिल रहा है, तो ये सब नॉन कॉन्करेंट है। समझ में आ रही बात ना? हाँ समझ में आ गई बात। यहां पर देखिएगा कोप्लेनर वाले कॉन्करेंट भी हो सकते हैं, कोप्लेनर वाले नॉन कॉन्करेंट भी। तो अभी वाला नॉन कॉन्करेंट है, एक ही पर मिल जाए तो कॉन्करेंट है। और कोप्लेनर वाला पैरेलल भी हो सकता है, और कोप्लेनर में एक लाइक पैरेलल एक अनलाइक पैरेलल, सेम चीजें नॉन कोप्लेनर में हो सकती हैं, ठीक है ना। हाँ जो एक ही पॉइंट पर मिले, मिलेगा नहीं, उसका लाइन ऑफ एक्शन एक ही पॉइंट पर मिलेगा, उसका लाइन ऑफ एक्शन एक ही पॉइंट पर मिलेगा। क्लियर है? यानी ऐसे बल जो एक ही तल में लगे हों कोप्लेनर होते हैं। Coplanar forces concurrent, non concurrent और पैरेलल या नॉन पैरेलल हो सकते हैं। पैरेलल जो होगा वो कभी भी कॉन्करेंट नहीं होगा। अब दो फोर्स पैरेलल है तो बताओ कॉन्करेंट होंगे, तुम ही बताओ, एक पैरेलल यहाँ गया, एक पैरेलल यहाँ, क्या ये कभी कॉन्करेंट होंगे? जवाब दीजिए। पैरेलल फोर्सेस कभी भी कॉन्करेंट हो सकते हैं, लेकिन पैरेलल अगर एक ही दिशा में होते हैं तो उनको लाइक पैरेलल, और एक उधर जा रहा है और दूसरा पैरेलल इधर जा रहा है तो उसको अनलाइक पैरेलल बोलते हैं। क्या बात समझ में आई? क्या बात समझ में आई बताइए, बात समझ में आई? चलिए अगला सेम चीज है नॉन कोप्लेनर में, नॉन, नॉन कोप्लेनर में यहां पे नॉन लिख लीजिएगा, non coplanar concurrent forces, notes में थोड़ी गलती है, नॉन कोप्लेनर कॉन्करेंट हो गया और ये दोनों सेम हो गया है, ठीक कर लीजिए। Non coplanar concurrent, non coplanar non concurrent और है नॉन कोप्लेनर पैरेलल, यानी इनको थोड़ा ठीक कर लीजिएगा। क्या है पहले वाले में गलती क्या है इसमें, इसको थोड़ा नोट्स में, पहला वाला है नॉन कोप्लेनर कॉन्करेंट, दूसरा है नॉन कोप्लेनर नॉन कॉन्करेंट और तीसरा सही है नॉन कोप्लेनर पैरेलल, जिसमें लाइक और अनलाइक। क्लियर है बात पूरी, ठीक है ना? हम्म ठीक है। अब इनको डायग्राम के रूप में दिखा भी दिया गया, एक एक को एक्सप्लेन भी कर दिया गया कि कोप्लेनर फोर्सेस सिस्टम, क्रिया रेखाएं कई तल में, ये सब पूरा, यानी देखो ये एक्स और वाई दो प्लेन है, सब उसी में है, एक्स और वाई प्लेन में देखो सब एक ही प्लेन में दिखाए गए हैं यहाँ पे। और जो वहां पर कोप्लेनर कॉन्करेंट, कोप्लेनर है लेकिन एक ही पॉइंट पर मिल रहा है तो कॉन्करेंट है। फिर अगला कोप्लेनर है लेकिन नॉन कॉन्करेंट है, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, आपस में कोई लेना देना नहीं इनका, ठीक है ना। हम्म वेद प्रकाश जी कमेंट रिपीट मत करिए, ये वीडियो उसी लिए है कि आप पास नहीं नंबर ला देंगे अच्छा, लेकिन ये केवल आप पास होंगे ये याद नहीं रहेगा आपको, आज की क्लास याद नहीं रहेगी आपको लंबे समय तक, इतना जान लीजिए, ठीक है ना। आज की क्लास आपको याद नहीं रहेगी लंबे समय तक, ये जान लीजिए। तो coplanar non concurrent forces system ये है, कोप्लेनर पैरेलल फोर्सेस सिस्टम में आ चुके हैं। पैरेलल में क्या होगा, कोप्लेनर है लेकिन ये देखो लाइक पैरेलल है, कोप्लेनर फोर्स, आप देखिए नॉन कोप्लेनर आ गया, ये अनलाइक सिस्टम है, ये लाइक, कोप्लेनर में लाइक अनलाइक दोनों हो गए। अब कोप्लेनर पूरा खत्म, अब नॉन कोप्लेनर आ गया। नॉन कोप्लेनर में जो एक ही प्लेन बना हो, देखो एक F2 है, F1 है, F3 है, तीनों तीन प्लेन में है, नॉन कोप्लेनर है। अब नॉन कोप्लेनर में फोर्सेस सिस्टम में नॉन कोप्लेनर नॉन कॉन्करेंट है, यानी नॉन कोप्लेनर यानी दोनों एक प्लेन में नहीं है, साथ में नॉन कॉन्करेंट भी है, यानी वो एक दूसरे से कटने वाले नहीं है। इसी तरीके से सबको एक्सप्लेन कर दिया गया है। आप एक बार इसको केवल रीडिंग लगा लेंगे, क्लियर हो जाएगा। सबको क्लियर है? हाँ हाँ ठीक है। पेपर की डेट 12 तारीख से नहीं होगी, पहले बात ये जान लीजिए आप। कोई उम्मीद नहीं दिख रही है, कोई ऐसा तैयारी नहीं दिख रहा है बोर्ड का बारह सौ होने का। आइए, प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी क्या है? अभी थोड़ी देर पहले आया था क्वेश्चन पेपर, अभी जब मैं दिखा रहा था तो ये क्वेश्चन आया था पेपर में, जब अभी थोड़ी देर पहले मैंने पेपर दिखाया तो ये क्वेश्चन आया था उसमें। और लाइक, फिर से मैं कह रहा हूं, लाइक का बटन दबाते जाइए, जो लोग जुड़ रहे हैं लाइक का बटन दबाते जाइए। क्या ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है? बहुत इंपॉर्टेंट है। बार बार पांच नंबर या ढाई नंबर में, कई बार ढाई नंबर में, कई बार पांच नंबर में क्वेश्चन पूछ ही दिया जाता है आपसे बार बार, ठीक है ना। हाँ बेटा, इसको देख के जाओ, तुम्हारे कॉलेज का पूरा सेशनल क्लियर हो जाएगा। इसको पूरा देख के जाओ, सेशनल पूरा क्लियर हो जाएगा, चिंता मत करो, ठीक है। बताओ प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसमिसिबिलिटी क्या है? कह रहा है कि एक पिंड के किसी बिंदु पर यदि कोई बल कार्य कर रहा हो तो उसे इस बल की क्रिया रेखा के किसी भी बिंदु पर कार्य करता हुआ माना जा सकता है, या कह सकते हैं कि लाइन ऑफ एक्शन के किसी बिंदु पर स्थानांतरित यानी ट्रांसमिट किया जा सकता है। If a force is acting on a point on a body, it can be assumed to work on the line of action of that force at any point. यानी मैं कहूंगा कि if a force is acting on a point of a body, it can be assumed to work or it can be assumed to apply on any point on the line of action of that force. समझ में आ रहा है बात? इंग्लिश में भी क्लियर है? हम्म, बिल्कुल। तो ट्रांसमिसिबिलिटी कहता है कि यदि फोर्स इस पॉइंट पर लगा हो तो वो ये यहां कहीं भी लगा हुआ माना जा सकता है, इस लाइन पे कहीं भी माना जा सकता है, ठीक है ना। हाँ, ये हरियाणा का भी सिलेबस सेम है, गौतम कुमार सेम, ये हरियाणा का भी सिलेबस है। झारखंड देखिए अभी कोई आया था, मैंने मना कर दिया ना, क्योंकि झारखंड का सिलेबस अलग है। हरियाणा का, पंजाब का, यूपी का, उत्तराखंड का, इन चारों का सेम सिलेबस है, आप कवर कर सकते हैं यहीं से, कहीं आपको कहीं हिलने की जरूरत नहीं, ठीक है ना। ठीक है, फोर्सेस ट्रांसमिसिबिलिटी और उसके ये डायग्राम बना के आप दिखा सकते हैं, यही आपका कंसेप्ट है, कितनी सी बात है। अगला कह रहा है law of superposition. Law of superposition कौन बताएगा? लॉ ऑफ सुपरपोजिशन क्या है? लॉ ऑफ सुपरपोजिशन कहता है, इसको मैंने यहां पर बोला है कि there will be no effect on the action of given system of force acting on a rigid body if added or subtracted from them another system of forces which is also in equilibrium. हम यहाँ खड़े थे, हम यहाँ खड़े थे, हमारे ऊपर से दो लोग यहाँ पर पांच का इधर से बल, पांच का इधर से बल लगा रहे थे। हमारे ऊपर दो लोगों ने पांच का बल इधर से, पांच का बल इधर से लगाया, तो क्या हुआ? तो हमने देखा कि हम तो वैसे ही खड़े हैं। अब उधर वाला छह लगा देता भले गिर जाते, पांच पांच का बल दोनों लोगों ने लगाया और हमने कहा हम तो ऐसे ही खड़े हैं। कोई उधर से आए दो लोग और, और पांच पांच केजी और लगा दें, क्या असर पड़ेगा हम पर? क्योंकि वो पांच पांच केजी खुद ही दोनों तरफ से एक दूसरे को कैंसिल किए थे, इक्विलिब्रियम में थे। बात समझ में आ रही ना? दो फोर्सेस, दो फोर्सेस हमारी, हमारी बॉडी इक्विलिब्रियम में है या फिर मूव कर रही है, दोनों स्थिति में। यदि कोई एक फोर्स का सिस्टम आए, यानी सिस्टम मतलब दो तीन चार फोर्सेज आए जो आपस में ही इक्विलिब्रियम में है, लाइक पांच इधर से पांच इधर से लगा, दोनों एक दूसरे को कैंसिल किए हैं, दो फोर्स है यानी ये सिस्टम ऑफ फोर्स है और इनको कहेंगे these are in equilibrium condition, वो आके हम पर लग जाए, हमारे ऊपर कोई असर पड़ेगा? कमेंट करिए, कमेंट करिए कि यदि बाहर से दो तीन फोर्स जो आपस में इक्विलिब्रियम है अगर हमारे रुकी अवस्था में हम पर आके लग जाए तो हमारे ऊपर कोई असर पड़ेगा? बशर्ते हम रिजिड बॉडी हों, ये ध्यान रहे, हम रिजिड बॉडी हों। हाँ बताइए, बस हम डिफॉर्मेबल रहेंगे तब तो टूट जाएंगे भले। अब कहेंगे सर इधर से भी सौ किलो लगा दीजिए तो पिचक जाएंगे हम, तो ये नहीं मानना, हम रिजिड है ये मानो तो क्या हिलेंगे डुलेंगे, बाहर से कुछ सिस्टम ऑफ फोर्स लग जाए तो। तो सुपरपोजिशन थ्योरम कहता है कि यदि कोई वस्तु किसी अवस्था में है और उस पर कुछ ऐसे बलों का निकाय आके काम करे जो खुद साम्यावस्था में हो, तो उसकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यानी आप इसको पढ़ लीजिए, इसको पढ़ लीजिए, यदि किसी पिंड पर सिस्टम ऑफ फोर्सेस काम कर रहे हैं तो उन पर यदि कोई और सिस्टम ऑफ फोर्स लगा दिया जाए या हटा दिया जाए जो कि इक्विलिब्रियम में हो, तो पिंड की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। This is called law of superposition, this is called law of superposition. Clear है सभी को बात? सभी को बात क्लियर है? तो ये भी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है इस बार पूछे, मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है ये इस बार पूछे, क्योंकि ये दो तीन साल से आया नहीं है, तो उम्मीद मैं कर रहा हूं कि ये आ सकता है। ठीक है, आगे ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस, अभी पीछे पेपर में आपने देखा था बलों के त्रिभुज का नियम। बलों के त्रिभुज का नियम बहुत ही आसान है। यदि, यदि मैं कहूं, यदि मैं कहूं यहां पे बलों के त्रिभुज का नियम क्या कहता है, बलों के त्रिभुज का नियम क्या कहता है, यदि किसी पिंड पर दो बल लगे हुए हैं, ठीक है ना, यदि किसी बिंदु पर दो बल लगे हुए हैं, किसी बिंदु पर दो बल लगे हुए हों, यहां पे लग गए बल, तो इनका परिणामी, यदि किसी बिंदु पर दो बल लगे हों और उनको, इन दोनों बलों को त्रिभुज की भुजाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाए तो इनका परिणामी इनका परिणामी तीसरी भुजा के द्वारा, इनका परिणामी तीसरी भुजा के द्वारा प्रदर्शित होगा। तो कहेंगे, सर, इसका परिणामी यही है। हम कहेंगे हाँ कैसे? अगर ऐसा होता कि ये अपनी जगह पर रहता तो तुम इमेजिन करो, इसका परिणामी यही होता। मिला के देखो, हो रहा है। पैरेललोग्राम की तरह से इसको मिलाओ। देखोगे ना तो ये दोनों लाइनें बिल्कुल, अगर ना अपने समझ ऐसे कर लो, कहेंगे, सर, कैसे? मैं कहूँगा कि ये इसका परिणामी है। हमने कैसे इसको ऐसे खींच दिया? हमने खींचा नहीं था। हमने तो इसको इधर लाके इससे मिलाया। मैं कह सकता हूँ कि देखो, अगर आराम ध्यान से देखना, मज़ा आने वाला है। इसको लाएँ इधर। वही तो है ना सेम। पैरेललोग्राम में क्या होता है? आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं। चलो, आमने सामने की भुजाएँ बराबर हैं तो ला दिए। अब हम देखो बस केवल इन दोनों को मिलाए हैं। हमने केवल इन दोनों को मिलाया और ये पैरेललोग्राम बन गया। इसका मतलब समझ रहे हो क्या हो रहा है? इसका मतलब ये जो दो बल लगे हुए थे, उनका परिणामी ये बिल्कुल सही है, क्योंकि आप जानते हैं जब दो बल लगते हैं, पैरेललोग्राम का लॉ यही कहता है कि जब दो बल किसी बिंदु पर लगे हों और उनसे पैरेललोग्राम बना दिया जाए तो उनके विकर्ण द्वारा ही, उनके डायगन द्वारा ही परिणामी क्या होगा? प्रदर्शित होगा। लेकिन वो तो जब दो बल लगे हों तब के केस में पैरेललोग्राम के लॉ से। ट्रायंगल लॉ ये कहता है कि भाई ऐसे भी परिणामी आया है, देख लो, लेकिन ट्रायंगल लॉ कहता है कि इसके लिए तुम निकालोगे कैसे इस परिणामी को? इस परिणामी को तुम निकालोगे कैसे? इस परिणामी को निकालोगे कैसे? तो निकालने का तरीका यही था इसको कि अगर ये दो बल लगे हुए हैं तो बस कुछ मत करो, इनको रीअरेंज कर दो ट्रायंगल की तरह, ऐसे कर दो और उसके बाद उसके बाद इन दोनों को मिला करके, इन दोनों को मिला करके एक बंद कर दो अपने त्रिभुज को, यही इसका परिणामी होगा। ये ट्रायंगल लॉ कहता है। ट्रायंगल लॉ ऐसा कहता है। सब लोग समझ रहे हैं इस बात? ट्रायंगल लॉ क्या कहता है सब लोग समझ रहे हैं? ट्रायंगल लॉ कहता है यदि किसी बिंदु पर दो बल लग रहे हों और उनको त्रिभुज की दो भुजाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाए तो उनका परिणामी त्रिभुज की तीसरी भुजा द्वारा प्रदर्शित होगा। खत्म, इतनी सी बात। बशर्ते ये फोर्सेस कोप्लेनर होने चाहिए। समझ में आ रही बात? इस नियम के अनुसार यदि किसी पिंड पर एक साथ लग रहे दो समतलीय बलों का कोप्लेनर, मैंने बोला ना कि वो कोप्लेनर होने चाहिए, दो समतलीय संगामी बलों को एक त्रिभुज की क्रम से ली गई एक त्रिभुज की क्रम से ली गई दो भुजाओं द्वारा परिमाण और दिशा में निरूपित किया जाए तो विपरीत क्रम में ली गई, मतलब देखो ये गई इधर से, ये गई इधर से, तो ये इधर से आना चाहिए था, लेकिन हमने विपरीत क्रम में ले लिया, तो विपरीत क्रम में ली गई त्रिभुज को बंद करने वाली भुजा उन बलों का परिणामी निरूपित करता है। क्या ये बात कितने लोग हैं जिनको समझ में नहीं आया? ट्रायंगल लॉ कितने लोगों को नहीं समझ? यार परिणामी निकालने का बहुत आसान तरीका है law of triangle. It is the best method to get the resultant of a two coplanar forces acting on a point. कितने लोगों को ये बात नहीं समझ में आई बताएँ? हम्म, बताइए। अरे बोलोगे? क्लियर है? लॉ ऑफ ट्रायंगल में किसी को दिक्कत है कि नहीं समझ में आया? उसी को दूसरे शब्दों से भी बोला जा सकता है, इस चीज को एक्सप्लेन भी किया गया है, आसान है। इसी को बना के तुम ट्रायंगल बना दो, पी और क्यू दिखा दो, फिर दूसरे डायग्राम में पी और क्यू को दिखा के मिला दो आर से, वो रिजल्टेंट का काम करेगा। क्लियर है? ठीक है, यही लॉ ऑफ ट्रायंगल था। और आगे अगला है, इसी को एक्सप्लेन किया गया है और उसी को बोला कि आता हम कह सकते हैं कि यदि किसी बिंदु पर एक साथ कार्य कर रहे दो समतलीय बलों को एक त्रिभुज को क्रम से ली गई भुजाओं द्वारा परिमाण और दिशा में निरूपित किया जाए तो विपरीत क्रम में ली गई बंद करने वाली भुजा इन दोनों का परिणामी को दर्शाता है। या फिर इस नियम के अनुसार यदि किसी पिंड पर एक साथ कर रहे तीन समतलीय कह रहे हैं कि वो तीसरी भुजा, हाँ सुनिए यहाँ पे, सुनिए यहाँ पे, ये इसी को बदल के बोल रहा है कि इस नियम के अनुसार यदि किसी पिंड पर एक साथ कार्य कर रहे तीन बल समतलीय संगामी बलों को एक त्रिभुज की क्रम से ली गई भुजाओं द्वारा दर्शाया जाए तो ये तीनों बल साम्यावस्था में होंगे, यानी तीसरी भुजा उनकी परिणामी को दिखाएगा। यानी यदि एक फोर्स ऐसे लग रहा है, दूसरा ऐसे लगे, तो बेटा ये परिणामी था ना, इसका मतलब अगर दो बलों को, अगर दो बल ऐसे लगे हों और उनका परिणामी भी लग जाए तो परिणामी तो उनका रिजल्ट दिखा रहा है, लेकिन अगर इसको उलट के इधर दिखा दें तो देखो हमेशा परिणामी का विपरीत बल सम्यक बल होता है। अगर मैं बोलूं कि एक फोर्स ऐसे लगा है, एक फोर्स ऐसे लगा है, इनका परिणामी ये है, तो परिणामी का ठीक विपरीत इधर की दिशा में ये सम्यक बल होता है, इक्विलिब्रियम होता है। यानी जब तुम त्रिभुज बना रहे हो एक दूसरा, अगर ऐसे मिलाओगे तो परिणामी दिखाएगा और ऐसे मिला दोगे तो इक्विलिब्रियम फोर्स दिखाएगा, इक्विलिब्रियम फोर्स दिखाएगा, यानी सम्यक बल दिखाएगा। क्लियर है यहाँ पे? बताओ।
लॉ ऑफ ट्रायंगल समझ में आया। अब बात करते हैं लॉ ऑफ पॉलीगन पर। अगला क्वेश्चन यही था, क्वेश्चन यही था लॉ ऑफ पॉलीगन क्या है। लॉ ऑफ पॉलीगन में वही काम बहुभुज के नियम से होगा। ये सेकंड चैप्टर का छठवां क्वेश्चन है। लॉ ऑफ पॉलीगन में, हम्म, लॉ ऑफ पॉलीगन में यही जो त्रिभुज का नियम था वही बहुभुज का नियम होगा। यदि किसी बिंदु पर लगे कई बलों को किसी पॉलीगन की भुजाओं द्वारा, किसी बहुभुज की भुजाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाए तो अंतिम भुजा जो बहुभुज को बंद कर रही होगी वो सभी बलों के परिणामी को दिखाएगी या इक्विलिब्रियम को दिखाएगी। अगर विपरीत ले लेंगे तो वो परिणामी को, और सेम दिशा में ले लेंगे तो इक्विलिब्रियम को। यानी यदि किसी पॉइंट पर कई फोर्स लगे हों, कई फोर्स किसी पॉइंट पर लगे हों और इनको इधर इधर खिसका के एक बहुभुज बनाया जाए तो देखो इधर से तीर इधर गया, इधर गया, इधर गया, इधर गया, लेकिन अगर यहीं से फिर इसको नीचे ले जाते तो ये इक्विलिब्रियम को दिखाता, लेकिन चूंकि तीर की दिशा बदल दिए हैं तो ये रिजल्टेंट को दिखाएगा। यानी कि सेम ट्रायंगल वाला ही नियम है, बशर्ते दिशा का ध्यान रखना। यदि पूछे परिणामी के रूप में बताना चाहते हो तब भी बता सकते हो, इक्विलिब्रियम के रूप में कहना चाहते हो तब भी बता सकते हो। क्लियर है? क्लियर है सभी को? सभी को ये क्लियर है सेशन में? चलिए अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसी को पूरा समझाया गया जो बात मैं बोला हूं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनको प्रूफ भी किया गया, but we don't need to prove that. हम लोगों को don't, don't need to proof. यदि कोई कर देता है तो अच्छी बात है, यदि वेक्टर के नियम आप लोग जानते हो और उससे कर दें तो आप अच्छी बात है, यदि कर देंगे तो कोई बुराई नहीं होगी। अगला क्वेश्चन कह रहा है law of parallelogram of forces. कितने लोग इसको कर लेंगे कमेंट करें, कितने लोग इसको कमेंट करने कर लेंगे जानते हैं। सात बज के उन्नीस मिनट हो रहा है, एक घंटा उन्नीस मिनट क्लास हो चुकी है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे अगर ये रिकॉर्डिंग फॉर्म में मैं देता तो मैं दो घंटे में पूरा निपटा दिया होता, दो नहीं सवा दो घंटे मैक्सिमम। ठीक है। लॉ ऑफ पैरेललोग्राम कहता है, देखो ये सब सब अच्छा ये बताओ ये सारे लॉ किस लिए हैं, सब ये बताएं सबसे पहले आप लोग कमेंट करके कि ये सारे लॉ जो लॉ पढ़ रहे हैं आप ऊपर वो किसके लॉ हैं। चैप्टर का नाम ही है लॉ ऑफ फोर्सेस, चैप्टर का नाम ही है लॉ ऑफ फोर्सेस। इसका मतलब सारे लॉ फोर्स के हैं और उसमें भी किसके, सब रिजल्टेंट निकालने के अलग-अलग तरीके हैं। रिजल्टेंट मतलब जानते हो रिजल्टेंट निकाला क्यों जाता है, इस पर तो बात ही नहीं की है क्योंकि मैकेनिक्स में इस पर बात ही नहीं है। आगे पढ़ोगे तो बताया जाएगा कि हमें रिजल्ट निकालना क्यों है। वैसे हमने अपने क्लास में बताया, ठीक है ना।
अपने क्लास में मैंने बताया था, ठीक है। मनोरमा प्रजापति बहुभुज का फिर से, अच्छा, यदि एक पॉइंट पर कई फोर्स लगे हुए हैं और उनको मान लीजिए एक फोर्स इधर लगा, एक फोर्स इधर लगा, एक फोर्स इधर लगा यहाँ पे, और इन सारे फोर्सेस को किसी बहुभुज द्वारा दर्शाया जाए। बहुभुज का मतलब एक फोर्स ऐसे लाए, ऐसे ला दिए, एक फोर्स, दूसरा फोर्स हमने लिया इसके साथ में ऐसे लगा दिया, कहीं भी कोई भी जो एडजस्ट जहां हो पाए। तीसरा फोर्स हमने ऐसे लगा दिया ऐसे, तो ये सेट नहीं हो रहा। चौथा फोर्स हमने ऐसे लगा दिया तो ये तो नहीं सेट हो रहा, यानी इसका ये रहेगा। ऐसा सेट करिए कि ये, ये फोर्सेज जो हैं ये भी गड़बड़ बता रहा है। हम्म, सब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, इनको ऐसे लगाइए यहाँ पे, रुकिए, ऐसे लगा दें, ठीक है, ऐसे लगा दें। अब इसको अगर ये सही से सब कुछ बना रहेगा, ये ऐसे ऐसे फोर्सेज आपस में गए, तो कहीं भी कोई फोर्स हो इनका परिणामी इधर से मिला दीजिए कि ये बहुभुज बंद हो जाए। हालांकि ये डायग्राम बहुत सही नहीं है, गड़बड़ बना है, उस टाइप से नहीं बना है। तो जो अंत में बंद करेगा वो परिणामी को दिखा, यानी कई फोर्सेज जब लगे हुए इस तरीके से, जैसे ये लगा हुआ था, ये सब एक ही पॉइंट पर यहां पर लगे हुए थे, ये सारे फोर्स, इनको इस टाइप से अरेंज करना था, इस टाइप से अरेंज करना था कि ये सारे फोर्सेस मिल करके एक पॉलीगन बनाने लगे। जैसे ये वाला बना लेगा, मैंने जो लिया वो रैंडम ऐसे ही खींच दिया है, तो जब बल लगते हैं तो वो एक पर्टिकुलर वे में लगते हैं। हाँ, राजेंद्र वर्मा कह रहे हैं, बड़ा लंबा चौड़ा कमेंट, कि यदि किसी बिंदु पर दो बार इस तरह से कार्य कर रहे हो बल, कि दोनों को संलग्न समांतर चतुर्भुज की भुजाओं द्वारा निरूपित किया जाए तो उनका विकिरण विकर्ण परिणामी को शो करेगा जो पॉइंट ऑफ एक्शन से जाता। बहुत बढ़िया, एकदम ठीक परिभाषा, एकदम ठीक परिभाषा, ठीक है ना। हाँ ठीक है, नंबर दो पहले, नंबर स्क्रीन पे नहीं चल रहा है, आंख बंद करके देख रहे हो वीडियो बेटा, स्क्रीन पे नंबर नहीं चल रहा है इस टाइम।
थोड़ा सा एफर्ट डालो, अपने ज्ञानेंद्रियों को थोड़ा काम दो। ये सब जो तुम्हें भगवान ने दिया है, इन ज्ञानेंद्रियों का थोड़ा प्रयोग करो, तुमको दिख जाएगा। कहीं किसी से कुछ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर सही चीज मांग रहे हो तो, ठीक है। हम्म। चलिए आइए सुनिए। तो कह रहा है कि कई बल लगे हुए हैं, अगर इनको अरेंज करके एक बहुभुज बनाया जाए, जैसे इसमें F1 को यहां ला दिया गया, F2 को वहां ला दिए, फिर F3 वहां, देखो ये F1 यही है, F2 इसके साथ यहाँ चलाया, F2 जो है यहाँ चलाया यही वाला उठ करके, फिर F3 यहाँ चलाया, फिर F4 उठ के यहाँ चलाया, फिर F5 यहाँ चलाया, तो बंद कर दिया जाए। और अगर ये बंद हो गए, अगर ये बंद हो गए तो समझ लेना ये पहले ही साम्यावस्था में है, और यदि नहीं हुए तो कर देना बंद विपरीत दिशा से, वो रिजल्टेंट को दिखाया जाएगा, वो रिजल्टेंट को दिखाएगा। क्लियर है? क्लियर है? वो रिजल्टेंट को दिखाएगा। समझ में आ रही बात? पॉलीगन का लॉ यही था यार, सिंपल है। पैरेललोग्राम का आप लोगों में से आप लोगों ने बता ही दिया। पैरेललोग्राम लॉ कहता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है और बार बार आने वाला क्वेश्चन है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है और बार बार आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। हम्म, ठीक है। क्या कहा है कि इस नियम के अनुसार यदि किसी पिंड पर कार्य कर रहे दो बलों, समतलीय संगामी बलों को एक समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न, आसन्न मतलब होता है एडजेसेंट या साथ साथ वाली, यानी एक यहां वाली एक यहां, यानी कि एक यहां एक यहां ले ले, आसन्न भुजाओं द्वारा परिमाण और दिशा में निरूपित किया जाए तो उनका परिणामी उसी कोणीय बिंदु से जाने वाले विकर्ण और के द्वारा परिमाण और दिशा में निरूपित होगा। यानी दो फोर्सेज लगे किसी पॉइंट पर, दो फोर्सेज लगे किसी पॉइंट पर, इनको हमने परिमाण और दिशा में समझा कि ये एक समांतर चतुर्भुज बना देंगे और हमने इनसे बनवा लिया, इनको ऐसे घुमाया, इनको ऐसे घुमाया और दोनों से समांतर चतुर्भुज बनवा लिया, बन गए। अब कह रहे हैं हम लोग क्या कि इनका परिणामी यहां से निकल के उसी को मिला दीजिए, यही रिजल्टेंट को शो करेगा। यही नियम है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम का, ठीक है ना। अमन सैनी, हम्म, ठीक है, बिल्कुल सही डेफिनेशन अमन है। Two forces acting on a point may be represented in magnitude and direction by sides of parallelogram taken in order, then their resultant may be represented in magnitude and direction by the diagonal which passes At the point of action, मतलब जो पॉइंट ऑफ एक्शन से पास होता है, ये लाइन जोड़ लीजिएगा, because there is another diagram this, ये वाला नहीं होगा। समझ गया ना बात? एक और, तो आपको ये बोलना जरूरी है कि जो उसी लाइन ऑफ एक्शन, यानी आप दोनों फोर्स लगे हैं वही पॉइंट ऑफ एक्शन से जा रहा हो, तभी उसी डायगन से, दिस डायगन से रिप्रेजेंट होगा, दिस डायगन से रिप्रेजेंट नहीं होगा। समझ में आ रही बात? बोलो भाई। अब इसी को दिखा दिया गया है समझ के, तो इससे पता चला कि आर होगा कितना। जब आर रिप्रेजेंट करेगा तो अच्छी बात है, तो होगा कितना आर, तो कहेंगे आर सर इसका स्क्वायर हाँ प्लस इसका स्क्वायर होगा। सर ये पूरा कितना होगा, जब ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, और जब ये थीटा है तो इसकी मदद से ये निकाला जा सकता है। लाइक ये फोर्स यदि क्यू हो, ये वाला पी हो, तो अगर ये वाला फोर्स को मैं क्यू मान लूं तो ये वाला कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा क्यू, ये जो लंबाई है ये कितनी हो जाएगी, ये क्यू साइन थीटा हो जाएगी, और ये जो बचा वो हो जाएगा क्यू कॉस थीटा। तो आप कहेंगे सर ये पूरा लंबाई कितना होगा, तो कहेंगे होगा sir P plus Q cos theta होगा, ये पूरा लंबाई P plus Q cos theta होगा। और हमको निकालना क्या है, हमको ये आर निकालना, और ये होगा ये वाला, ये वाला अगर मैं बोलूं कि ये P plus Q cos theta, ये कितना होगा, तो कहेंगे क्यू साइन थीटा। तो कहेंगे सर ये आर कितना होगा, तो इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर को अंडर रूट में लेंगे, तो अंडर रूट हो जाएगा P plus Q cos theta का स्क्वायर और प्लस क्यू साइन थीटा का स्क्वायर। इन दोनों को ब्रेक करके पूरा ये सब दिखाया गया, इन्हीं दोनों को ब्रेक करेगा। अभी ब्रेक कैसे किया, इन सबको फलाना ढिमकाना लिया, ये सब पूरा इतना लंबा चौड़ा, कम में करना हो तो जैसे मैं किया हूं वो करना, अंतिम में तो यही आएगा ना, अंतिम में यही आएगा, आर बराबर ये आ जाएगा। ये असल में कैसे आया है, वो जो लिया है ना P plus Q cos theta का, कॉस थीटा का square plus Q sine theta का स्क्वायर, उसी से आप तुम सॉल्व करोगे तो यही आ जाएगा, P square plus Q square plus यहाँ पे सब करोगे सॉल्व तो इसी से ये आ जाएगा, खत्म हो जाएगा। फिर पूछेंगे कि एंगल कितना होगा रिजल्टेंट का, रिजल्टेंट का एंगल कितना होगा, यदि पूछा जाए रिजल्टेंट का एंगल, तो रिजल्टेंट का एंगल ये होता है, वो होता है दिस बाई दिस होल, यानी कहेंगे ये Q sine theta, Q sine theta upon ये पूरा P plus Q cos theta, ये किसके बराबर है, tan फाई के बराबर, इस एंगल के बराबर, तो tan फाई बराबर ये हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आई सबको? तो tan फाई का वैल्यू देखो Q sine theta plus P plus Q cos theta, clear है? हाँ, प्रूफ का आसान था, प्रूफ, प्रूफ करना है इसका, जब ये आएगा तो आपको इसको प्रूफ करना ही पड़ेगा, इसको प्रूफ करना ही पड़ेगा आपको एग्जाम में। हाँ, सबको नहीं, लेकिन ये वाला आएगा तो जरूर करिएगा प्रूफ। आसान है, अगर आप एक बार देख लेंगे पीडीएफ सब क्लियर हो जाएगा। बाकी मैकेनिक्स की पूरी डिटेल क्लास फ्री पड़ी हुई है। मान लो तुम इस वीडियो को पूरा देखे और तुम्हें लगा कि किसी में किसी पॉइंट पर कोई दिक्कत आ रही है, ये वाला पॉइंट अच्छे से नहीं आया, तो फ्री क्लास के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैकेनिक्स के फ्री क्लास के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां जाओ, जिस टॉपिक पर प्रॉब्लम हो केवल उसको अलग से पढ़ लो, बाकी बाकी तो देख ही रहे हो। तो लॉ ऑफ पैरेललोग्राम यहां से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बताओ, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बताओ, फटाफट से बताइए। लामी का थ्योरम है अगला, बताइए अगला लामी का थ्योरम है। लामी का थ्योरम क्या कहता है बताइए। लामी का थ्योरम कहता है कि इस प्रमेय के अनुसार यदि किसी पिंड पर एक साथ कार्य कर रहे तीन समतलीय संगामी बल साम्यावस्था में है, और जब कोई बल साम्यावस्था में है ना तो वो त्रिभुज बना लेगा। अगर साम्यावस्था में नहीं है तो जैसे एक बल ऐसे है और दूसरा बल ऐसे लग रहा है और तीसरा बल जो है वो ऐसे लगा है, त्रिभुज कंप्लीट ही नहीं है, तो ये साम्यावस्था में नहीं है। साम्यावस्था में होता तो ये निश्चित रूप से ये त्रिभुज को कंप्लीट कर लेता, ये जान लीजिए। इस पर यदि एकदम डिटेल में बढ़िया से एनालॉजी कर करके पढ़ना हो, दो लोग जो लाइक नहीं किए हैं वो लोग कर देंगे ना तो सौ लाइक हो जाएगा। जो दो लोग लाइक नहीं किए हैं अगर वो कर देंगे तो सौ लाइक हो जाएगा, ये जान ले। तो कहने का मतलब है यहाँ पे कि यदि ये तीनों ट्रायंगल कंप्लीट कर ले रहे हैं तो इसका मतलब साम्यावस्था में है, और यदि ट्रायंगल कंप्लीट नहीं हो रहा है तो इसका मतलब साम्यावस्था में नहीं है। क्लियर है बात यहाँ पे, समझ गए बात को। अब बात करते हैं हम लोग कि लामी का थ्योरम बोला क्या कि यदि इस प्रमेय के अनुसार यदि किसी पिंड पर एक साथ कार्य कर रहे तीन समतलीय बल साम्यावस्था में है तो प्रत्येक बल शेष दो बलों के कोण की ज्या के समानुपाती होता है। ये लॉ ऑफ ट्रायंगल कहता है। यानी कहने का मतलब है कि अगर बोलें कि ये बल मान लीजिए P है, ये Q है और ये R है, ये एंगल को मान लेते हैं हम लोग कुछ अल्फा मान लेते हैं, इसको हम लोग बीटा मान लेते हैं, इस वाले को, इस वाले को बीटा मान लेते हैं और इस वाले को, इस वाले को गामा मान लेते हैं। तो ये जैसा बना है, ये कह रहा है कि अगर ये तीनों मतलब उसमें है, मतलब साम्यावस्था में है, तो इस केस में प्रत्येक बल सामने वाली की ज्या, यानी ये अल्फा एंगल का, यानी P बाई ज्या मतलब होता है साइन अल्फा, ये बराबर होगा किसी के K के, यानी ये कांस्टेंट होते हैं, उनकी ज्या का अनुपात जो है वो कांस्टेंट होता है। यानी बोल रहा है कि ज्या के समानुपाती होता है, यानी वास्तविकता ये कह रहा है कि P is directly proportional to sine alpha Q is directly proportional to sine beta, ये यही कह रहा है, और R is directly proportional to sine gamma. वो तो यही बोल रहा है, जो बोला गया वो यही बोल रहा है कि नहीं बताइए। जो बोला गया है यदि तीनों साम्य अवस्था में है तो ये होगा, तो यही बात न बोला है वो, वो तो यही बोला है। हाँ हम्म, धन्यवाद आपको भी बहुत सारा प्रेम मिस्टर डेविल त्यागी। अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत अच्छा पढ़ाता हूं तो आप ये मुझे बताने के बजाय क्लास में बताइए, उससे मुझे लाभ होगा, ठीक है ना। बाकी आपके प्रेम के लिए बहुत सारी, बहुत सारा धन्यवाद आपको, ठीक है। हाँ तो ये सही है ना, साइन को साइन का मतलब दूसरा होता है, को साइन मतलब दूसरा, हाँ ठीक है ना। तो ये तो यही बोला है कि भाई अगर ऐसा होगा तो प्रत्येक बल शेष दो बलों के बीच के कोण, यानी P बाकी दो बल के बीच को कोण अल्फा के जाके समान, अगर ऐसा है तो इसी से हम लोग यहाँ डायरेक्ट ना लिख के मैं इससे प्रूफ कर, जैसे ये तो डायरेक्ट ऐसे बोल दिया, लेकिन ये आया कैसे, तो मैं कहूंगा कि असल में तो बात ये बोली गई, ये कहां से आ गया, तो मैं कहूंगा इसी से आया है। कैसे आया है, तो P is directly proportional to sine alpha, यानी P directly proportional to sine alpha, यानी क्या मैं कह सकता हूं कि P बराबर K इंटू साइन अल्फा, और इसी तरह Q बराबर, Q बराबर K कोई कांस्टेंट साइन बीटा, और R बराबर K into constant sine gamma. यहां से यदि K की वैल्यू लें तो यहां पे K बराबर क्या होगा, P बटा साइन अल्फा, यहां से K बराबर P बटा साइन बीटा, और K तीनों बराबर हैं तो इसका मतलब P बटा साइन अल्फा, Q बटा साइन बीटा, यहां से अगर निकालें तो K बराबर क्या आएगा, तो K बराबर आएगा P बटे साइन अल्फा नीचे, और K बराबर ही आ जाएगा Q बटा साइन बीटा, और K बराबर ही आ जाएगा R बटे साइन गामा। तो जब ये तीनों बराबर हैं तो ये तीनों भी बराबर होंगे, वहीं से ये आया है कि ऐसा होगा लामी का थ्योरम, यही कहता है। प्रूफ भी कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। प्रूफिंग के लिए आपके पास रास्ता भी है, यहाँ किया भी गया है। तीनों ट्रायंगल लेके उसमें एक सौ अस्सी माइनस बीटा ये सब करके साइन रूल इसमें मेन है, साइन रूल लगा देंगे, अपने आप ही तीनों निकल के आ जाएगा, खत्म कहानी। अभी पिछले पेपर में क्वेश्चन पूछा था, विभिन्न प्रकार की टेकों और धरनों को समझाइए, क्वेश्चन आ गया है टाइप्स ऑफ सपोर्ट यानी टेकों के प्रकार। टाइप्स ऑफ सपोर्ट यानी टेकों के प्रकार क्या है, टेकों के प्रकार, सपोर्ट्स यानी टेकें। ये थ्योरेटिकल है पूरा, कुछ समझने वाला नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चन है बहुत। देखो फोर्सेज वाले में थोड़े लॉ हैं जिनको समझना है, बाकी तीसरे चैप्टर अब आने वाला है, अब थोड़े आसान थ्योरी आई, चिंता मत करो, बने रहो। क्या कह रहा है हम लोगों से, किसी संरचना के विभिन्न अवयवों को यानी मेंबर को सहारा देने के लिए टेके प्रयोग की जाती हैं, निम्न प्रकार की होती हैं। टेके निम्न प्रकार में कौन कौन सी? सरल या रोलर टेक यानी सिंपल सपोर्ट जिसको बोलते हैं। फिर उसके बाद कब्जेदार या पिन टेक, हिंज सपोर्ट, आबद्ध टेक। कितने लोगों को याद है मैं इसको कैसे पढ़ाया था, कौन सा एग्जाम्पल दिया था, कौन बताएगा? इसमें मैंने एक विशेष एग्जाम्पल का प्रयोग किया था कि फिक्स्ड सपोर्ट को क्या बोला था, पिताजी हैं, याद है? तो बाकी दोनों को क्या बताया था, कोई नाम लेगा? मेन क्लास जब फ्री वाली क्लास पढ़ा रहा था तब बताएं आप लोग, याद करिए। सपोर्ट्स को जब मैं पढ़ा रहा था तो उस समय मैंने क्या क्या एग्जाम्पल दिया था, कोई बताएगा? फिक्स सपोर्ट को पिताजी बताया था मैंने। अच्छा, ध्रुव को याद है? और कोई? एक ही बंदा था उस क्लास में। हाँ, मम्मी पापा सब कर डालो तुम लोग। मैंने बोला था रोलर सपोर्ट वो होता है जो सपोर्ट इस तरीके से हो, यानी आप जरा सा दाएं बाएं हिले तो वो हट जाएगा, सपोर्ट से आप हट जाएंगे। ये सपोर्ट खाली वर्टिकल रिएक्शन यानी opposite to the direction of आप नॉर्मल टू द सरफेस दे सकता है, ठीक है ना। हिंज सपोर्ट वाइफ बिल्कुल सही, ठीक है, सही है। मैंने कहा था कि रोलर सपोर्ट वो सपोर्ट है जो केवल एक दिशा में रिएक्शन दे सकता है। इस पर भार यदि ऐसे लगा तो संभाल लेगा, दाएं बाएं भार लगा ये तुरंत गिरा देगा। रोलर मतलब समझिए, आप स्टेयरिंग वाला जूता पहने हैं ना, जिससे स्केटिंग करते हैं हम लोग, आप लोग स्केटिंग वाला जूता कभी पहने होंगे खेलने वाले, तो उस पर सीधा खड़ा रहेंगे तो ठीक है, अगर आगे पीछे हुए तुरंत गिर जाएंगे आप, समझ गए बात को? तो इसको मैंने बोला था। फिर कब्जेदार वो होता है जिसमें कोई चीज लगा के ऐसे पिन मार दी जाती है। पिन में ऐसा होता है कि वो हिल तो सकती है लेकिन अपनी जगह नहीं छोड़ सकती है, तो उसको बोलते हैं हम लोग पिन सपोर्ट। वो हिल तो सकती है लेकिन अपनी जगह नहीं छोड़ सकती है। तो मैंने बोला था कि देखो यह है गर्लफ्रेंड, जिस पर तुम्हारा जरा सा संतुलन बिगड़ा हट जाएगा। यह है वाइफ, पेपर वेट की तरह फड़फड़ाते रहो इधर उधर, हिलने नहीं देगी अपनी जगह से। आइए होते हैं बाप, न हिलने देंगे और न घूमने देंगे। ये घूमने तो देता है, इधर फोर्स लगाओगे पिन रहेगा घूम जाएगा। यानी, यानी रोलर सपोर्ट क्या था, रोलर सपोर्ट क्या था, एज ए गर्लफ्रेंड, खाली एक डायरेक्शन से सपोर्ट है, कोई भयंकर सपोर्ट नहीं, बहुत सिंपल सपोर्ट है। और ऐसे केस में वो आसानी से क्या होता है, आप डिस्टर्ब कर सकते हैं इस सपोर्ट से। वाइफ जो होता है हिंज सपोर्ट है, घूमो इधर उधर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जगह नहीं चेंज होगी, पोजीशन नहीं चेंज होगी। इसको कहते हैं held in position, held in position but not restraints against rotation.
हिंज सपोर्ट को क्या बोलते हैं? इसको कहते हैं neither held in position nor nor हाँ neither held in position nor restrained against rotation. इसको बोलते हैं हेल्ड इन पोजीशन, यानी पोजीशन तो बद्ध रहे but not restrained against rotation, यानी घूमने में कोई रुकावट नहीं है। दिस इज फिक्स्ड सपोर्ट, किसी चीज को धंसा दिया जाए किसी चीज में, neither, neither held in, sorry held in position and also restrained against rotation, यानी रुकावट भी है और साथ साथ में घूमने भी नहीं देगा। समझ गए बात को? तीन तरह के सपोर्ट किसी जगह दिए जा सकते हैं, तीनों को एक्सप्लेन कर दिया गया है, तीनों एक्सप्लेन को जो मैंने बोला वो लिखा गया है, यू कैन जस्ट, हाँ तो देखिए ये हिंज सपोर्ट यहाँ पर है, यहाँ पर ये रोलर है, यहाँ पे ये हिंज लगा है, और फिक्स कैसा होता है, ऐसे इसका सिंबल होता है, पूरा फिक्स कर दिया जाता है, ये फिक्स का सिंबल होता है, ठीक है ना। टाइप्स ऑफ बीम, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि आ नहीं रहा है दो बार से, but it can be asked in exams क्योंकि सिलेबस में जुड़ा है और दो बार से आ नहीं रहा है, तो क्या पता अगर पेपर घूमना हुआ तो यही आ जाए। कैसे होगा बीम का पूरा, कितने प्रकार की धरन होती है? धरन मतलब anything that carries bending moment, यानी कोई भी चीज जो बेंडिंग मोमेंट को सहन कर रहा हो वो धरन कहा जाएगा। क्लियर है? तो अब यहाँ पर एक चीज का ध्यान दीजिएगा, धरन क्या होती है? एक समान काट वाली। एक समान काट का मतलब होता है ऐसा नहीं कि इधर मोटा इधर पतला हो जाए, एक समान काट का मतलब दोनों तरफ क्या रहे, अब चाहे वो गोल हो, ज्यादातर चौकोर बनाई जाती है, ठीक है ना, लेकिन वो किसी भी काट की बस एक समान होगी, जितना इधर उतना उधर उतना उधर, इस टाइप से, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, अभी पेपर दिखाया था थोड़ी देर पहले तो ये क्वेश्चन आया भी हुआ था, विभिन्न प्रकार के टेकों और धरनों को बताइए। सॉरी मैंने कहा नहीं आया था, बट विभिन्न प्रकार के टेकों और धरनों भी उसमें लिखा था, दोनों आया था, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि धरनों के प्रकार में ये पूछा गया हम लोग से, धरनों में क्या होता है? जब पहली धरन होती है सिंपली सपोर्टेड, सिंपली सपोर्टेड वो जिसमें एक तरफ रोलर हो, दूसरे तरफ भी रोलर हो सकता है लेकिन अनस्टेबल हो जाएगा, इधर उधर भग जाएगा, इसलिए एक तरफ हिंज, इसको बोलते हैं सिंपल सपोर्ट। वो केवल सिंपल एक बल को सहन कर सकती है। एक देखिए इसके एक सिरे पर रोलर और दूसरी तरफ रोलर या हिंज सपोर्ट, यानी एक तरफ तो रोलर रहेगा, दूसरी तरफ रोलर या हिंज में से कोई भी एक हो सकता है। बस यदि रोलर हुआ तो अनस्टेबल हो जाएगी और, अ, हिंज हुआ तो स्टेबल रहेगी, बट रहेगी सिंपली सपोर्टेड ही। कैंटिलीवर वो बीम होती है जिसका एक सिरा फिक्स हो, एक सिरा फिक्स हो और दूसरा क्या हो, फ्री हो, इसको कहते हैं कैंटिलीवर। ये देखो ओवरहैंग है, ओवरहैंग का मतलब होता है दोनों सपोर्ट से बाहर निकली हुई। और फिक्स्ड बीम वो होती है यहाँ पर जो ये ये फिक्स्ड बीम है। फिक्स्ड का मतलब होता है दोनों तरफ से इसको क्या कह रहा है, फिर डायग्राम इधर उधर हो गया है, आप इसको समझ लीजिएगा। दोनों सिरे पर क्या हुआ है, फिक्स, ये क्या हुआ है, एक तरफ दोनों तरफ बाहर निकली, इसको बोलते हैं ओवर हैंगिंग। ओवर हैंगिंग में कई बार वन साइडेड ओवर हैंगिंग होती है और बोथ साइडेड ओवर हैंगिंग होती है। क्लियर है ना? हम्म, चैप्टर पूरा खत्म होगा यार गौतम, काहे परेशान हो? पूरा ज्यादा नहीं है, थोड़ा वेट करो, बस खत्म होने वाला है, ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा टिकाए रखो, टिकाए रखो, हो जाएगा। प्रियांशु पटेल, क्यों सॉरी बोल रहे हो दोस्त, कुछ गलती की हो क्या? देखो तुम्हारी गलती क्या है। प्रियांशी पट प्रियांशु पटेल, कोई गलती की हो तो बताओ यार, बिगड़ा या डांटा जाए तुमको, तुम्हारी गलती नहीं समझ में आ रही है, क्या बोले इंसान। ठीक है, गलती बताओ, गलती बताओ, डांट सुनो, ऐसे सॉरी बोले मजा नहीं आया। बीम सब लोग कर लेंगे कि नहीं? सब लोग ये बताएँ, बीम सब लोग बना लेंगे? पहले सब लोग कमेंट करें कि बीम सब लोग कर लेंगे कि कौन कौन सी बीम है और कैसे प्रकार की होती है, बताइए। बीम सब लोग कर लेंगे कि नहीं, बताइए। हो जाएगा, ज्यादातर लोगों को लग रहा है कि हो जाएगा, ठीक है। खाली नाम लिखना है और कैसा है सपोर्ट, वैसी से सपोर्ट के बेस पे। चार नहीं, चार नहीं, आप चाहें तो ओवरहैंग में दो पार्ट बना सकते हैं। इसके अलावा कंटिन्यूअस भी होता है, कंटिन्यूअस भी है, इधर देखिए अनेकाधार कंटिन्यूअस बीम भी है, देखिए कंटिन्यूअस में ये एक से अधिक रोलर टेकों पर, एक से अधिक रोलर टेकों पर क्या होती है, टिकी होती है। तो ये पांचवा भी है, चार ही नहीं है, पांच है। हाँ, इसको अनेकाधार कंटिन्यूअस बीम कहते हैं, ठीक है ना। हम्म, ठीक है, हम्म, ठीक है, चलिए वेरी गुड, सब लोग बीम वाला कर लेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है चैप्टर थ्री आ गया, बधाई हो, दो चैप्टर के थ्योरी हम लोगों ने पूरा रन अप कर लिया, बाकी नोट्स तो जाएगी बात। हाँ निखिल कुमार सर एक सॉन्ग सुना दीजिए, बिल्कुल सुनाएँगे, चिंता मत करो, बिल्कुल बताओ कौन सा गाना सुनना है, अभी तुरंत सुनाते हैं। इतना बेसुरा गाते हैं ना हम। हाँ इसमें हाँ रोलर ही होते हैं, प्रिंसी कटियार, इसमें रोलर ही होते हैं पूरे, इसमें पूरे रोलर ही होते हैं।
हम्म चलिए अगला कह रहा है तीसरा चैप्टर। तीसरा चैप्टर में थ्योरी बड़ा कम है, मोमेंट वाले चैप्टर में थ्योरी है, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरी है, that is Varignon theorem. Varignon theorem पूरा करा, देखो कंटिन्यूअस बीम का डायग्राम यहाँ चला आया है, माफी चाहेंगे, कंटिन्यूअस बीम का डायग्राम यहाँ लगा लेंगे हम लोग। वेरिग्नान थ्योरम पूरा जो है आपका, ठीक है, हम्म वेरिग्नान थ्योरम पूछ रहा है क्या होता है, तो वेरिग्नान थ्योरम आप लोग बताएंगे, कोई आप लोगों में से लंबा चौड़ा कमेंट करके बताना चाहे तो स्वागत रहेगा उसका। वेरिग्नान थ्योरम में क्या कहता है, देखो एक तो उसकी प्रूफिंग है, तो आप चाहो तो करो, चाहो तो छोड़ दो। वेरिग्नान थ्योरम केवल एक्सप्लेन करने के लिए बोलता है, नहीं प्रूफ आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा। कहीं भी आप इतना, मैं शुरू में आके पेपर दिखाया हूं, आप कहीं भी देखे हैं कि किसी का भी ये पूछा गया हो कि आप प्रूफ करिए, समझाइए बोलता है। और समझाने का मतलब है बढ़िया से परिभाषा लिख के अंत में रिजल्ट लिखना। रिजल्ट समझते हो क्या? देखो अगर तुम प्रूफ करोगे तो प्लस पॉइंट है, ये मैं कह रहा हूं। तो प्रूफ ना भी करो लेकिन उसकी परिभाषा पूरी लिखने के बाद वो रिजल्ट तो लिखो। वेरिग्नान थ्योरम कहता है, इसको लिखने का बहुत आसान तरीका है, क्या? यदि इस प्रमेय के अनुसार यदि दो समतली बलों को उसी समतल में स्थित किसी बिंदु के परितः, दो यहां नहीं, दो नहीं कई बल हों, ये थोड़ा परिभाषा को और ठीक कर लीजिएगा। इस प्रमेय के अनुसार दो या अधिक बलों का उसी समतलन में स्थित किसी बिंदु के परितः घूर्णों का बीजगणितीय योग उनके परिणामी के उसी बिंदु के घूर्ण के बराबर होता है। ये दो ही नहीं कई बल लगे हों, कई बल लगे हों, कई बल का मतलब एक प्लेन में लाइक कई फोर्सेज ऐसे लगे हुए हैं, कई फोर्सेज ऐसे लगे हुए हैं एक प्लेन में, ठीक है। मैं बोला कि ये फोर्स F1 है, F2 है, F3 है और F4 है। इनकी दूरी क्रमशः R1 है, R2 है, R3 है और R4 है। तो कह रहा अगर इन सारे F1, F2, F3, F4 का एक रिजल्टेंट हो और वो रिजल्टेंट मान लो FR हो, आप इसी तरह लिखिएगा जो मैं कह रहा हूं, बाकी डेरिवेशन जो लोग करना चाहें कर लें, हाँ, लेकिन जो लोग डेरिवेशन नहीं करना चाहते हैं वो बोले कि यदि किसी प्लेन में कई बल काम कर रहे हो तो कई बल काम कर रहे हैं तो उन सभी एक और बल ले लीजिए, एक और बल ले लीजिए F5, F5 को ऊपर ले लीजिए, F5 बल को ऊपर ले लीजिए, बाकी चारों नीचे। तो इन सभी बलों का किसी बिंदु के परितः F5 बल को R5 दूरी पर ले लीजिए, इन सभी बलों का किसी बिंदु के परितः यदि आघूर्ण लें और उसका बीजगणितीय योग लें तो उससे अच्छा इसके रिजल्टेंट का ही आघूर्ण ले लें, बात खत्म। यानी हम लोग कह सकते हैं कि प्रमेय के अनुसार F1 into, ध्यान समझना, R1 plus F2 into F two into R two plus F three into R three plus F four into R four, लेकिन लिखेंगे minus F five into R five. बताइए माइनस क्यों लिखे हैं? और ये बराबर होगा एफ आर आई इंटू इसकी डिस्टेंस आर, एफ आर की दूरी उस बिंदु से आर ले लिया हमने। ये डायग्राम बना करके उसमें अगर ये लिख देंगे तो ये रिजल्टेंट के रूप में, माने ये पूरी परिभाषा लिखें, वो डायग्राम बनाए, इसको एक्सप्लेन कर दिए। We don't need to prove these all, इनको प्रूव करने की जरूरत है भी, अगर कर लें तो अच्छी बात है, बट अगर वो बता के ये डायग्राम बना के ये लिख दिए, अपनी बात को मैथमेटिकली लिख दिए, अपनी बात को मैथमेटिकली लिख दिए तो आसान हो जाएगा काम। क्लियर है सभी को बात? हाँ ठीक है, बताइए पहले बात समझ में आई कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं बताइए। हम्म। चलिए सब लोग बताइए, क्लियर है ये बात? तुम लोग नहीं बोलते हो यार, बड़े दुष्ट लोग हो। वैरिग्नान थ्योरम क्यों F5 को माइनस लिया गया है बता सकते हो? इसलिए लिया गया, क्यों? क्योंकि F5 इन सब की दिशाओं में नहीं था। F5 हो सकता है F5 इतना ज्यादा हो जाए, इतना ज्यादा हो जाए कि रिजल्टेंट इधर काम करने लगे। रिजल्टेंट किधर होता है? आप हमको इधर से खींचे, इधर से हम खींच रहे हैं, उधर से तुम खींच रहे हो एक किलो न्यूटन, दो किलो न्यूटन, तीन किलो न्यूटन, इधर से हम अकेले पचास किलो न्यूटन लगाए हैं, तो तुम कितना भी कई बल रहे लेकिन रिजल्टेंट तो मेरी तरफ ही होगा। तो यदि रिजल्टेंट की दिशा उधर होती तो यहाँ पे बराबर में एफ आर को भी माइनस में लेते। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही बात? ठीक है, चलिए, यानी वैरिग्नान का थ्योरम आप लोगों ने समझ लिया मोमेंट वाले चैप्टर से, ठीक है ना। हाँ, ये विपरीत दिशा में है, तो अगर इन देखो ये जरूर नहीं हो सकता है तुम F5 को प्लस ले लो, इन सबको माइनस ले लो। कहने का बस इतना मतलब है हाँ कि डायरेक्शन जो एक का लिए हो दूसरा अलग है तो उसको अलग करना पड़ेगा। नाउ अलग आ गया, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट क्या है, ठीक है ना, यानी मोमेंट का प्रिंसिपल एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अभी देखो ये क्वेश्चन आया था कपल एंड इट्स प्रॉपर्टीज, आया था कि नहीं? पीछे पेपर में दिखाया गया था ना हम लोगों को, हाँ पीछे क्वेश्चन में हम पेपर में हम लोग को दिखाया गया था ना इसकी प्रॉपर्टीज को, बताइए।
ठीक है, कह रहा है कि प्रिंसिपल यानी घूर्णों का सिद्धांत क्या होता है। कहता है घूर्णों के सिद्धांत में कि इस सिद्धांत के अनुसार यदि कोई पिंड घूमने के संदर्भ में संतुलन में है, यानी कोई बॉडी है और उस पर कुछ फोर्स लगे हुए हैं, ये आगे पीछे अपना घूमे इधर उधर, लेकिन ऐसे टर्निंग नहीं लेगा, यानी घूमेगा नहीं। बल अगर यही बॉडी पर सोचो केवल इस पर यही बल लगा होता तो क्या है घूमने के प्रति संतुलन में होता? जवाब दीजिए कि सर होता। लिखिए कि सर घूमने के प्रति संतुलन में होता कि नहीं होता? नहीं होता तो लिखिए नहीं होता, और होता तो लिखिए होता। जल्दी करिए, फटाक से कमेंट करिए कि सर ये जो है घूमने के प्रति संतुलन में है कि नहीं, ये वाला, ये वाला। तो कहेंगे सर, सब लोग बताइए होता है या नहीं होता। तो देख रहे हैं ये इस पर ऐसे बल लगाएगा, इस पॉइंट के अबाउट ना ये लगेगा, जब इस पर ऊपर बल लगाएँगे, यहीं पर लगाए होते ना तो नहीं घूमता, यहाँ लगाने से एक मोमेंट क्रिएट कर दे रहा है, ये घूमने के प्रति संतुलन में नहीं है, ठीक है ना। बिल्कुल राजेंद्र वर्मा, ठीक है। तो कह रहा है कि घूमने के प्रति यदि संदर्भ में संतुलन में है तो इसका मतलब है उस पिंड पर लगने वाले सभी बलों का किसी बिंदु के परितः घूर्णों का बीजगणितीय योग शून्य, यानी समेशन ऑफ एम बराबर जीरो होगा। असल में हुआ है कि इसका फोर्स यदि एफ है तो इससे दूरी आर है, तो इस पर मोमेंट मिल रहा है एफ इंटू आर, कैसा, क्लॉकवाइज एस। लेकिन इसमें देखो ये इसको इधर घुमा रहा है, ये इधर घुमा रहा है, ये इधर घुमा रहा है, तो ये सब ठीक उलट इधर इधर इधर, मतलब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज बराबर हो जा रहे हैं। सम ऑफ मोमेंट क्या हो जा रहा है, जीरो। यदि किसी बिंदु या कोई बॉडी घूमने के प्रति संतुलन में है तो इसका मतलब है उस पर सभी clockwise moment anti clockwise moment के बराबर हैं, या घूर्णों का बीजगणितीय योग शून्य है। मतलब सभी पॉजिटिव बराबर सभी निगेटिव हैं, तो इसका मतलब निगेटिव वाले को इधर लाओगे तो खत्म दोनों, यही ना, समझ में आ रही बात, क्लियर है बताओ। यही घूर्णों का सिद्धांत है, यानी clockwise moment anti clockwise moment के बराबर होता है तभी, ठीक है ना। इंग्लिश में भी बता दीजिएगा, अमन सैनी कर रहा हूं। If a body is in, if a body is in equilibrium against moment, the summation of algebraic summation of all the moments acting on the body will be zero. Or the if a body is in equilibrium against moment, the sum of anti-clockwise moment will be equal to the sum of clockwise moment. Clear है भाई अमन सैनी, क्लियर है ये बात अमन जी? तो ये था क्या आपका मोमेंट का प्रिंसिपल, यानी घूर्णों का एक बहुत बड़ा सिद्धांत, which will helps us in further study. आगे हमारे ये बहुत काम आने वाला है। आगे कह रहा है couple and its properties. Couple क्या था? जब दो parallel unlike forces having equal magnitude creates couple.
देखिए कह ही रहा है। अब लोग कहते हैं कि हमको गर्लफ्रेंड बिल्कुल मेरे जैसी चाहिए, तब तुम गर्लफ्रेंड कहां, तब कपल बन ही नहीं पाएगा। कपल मतलब having same magnitude but opposite direction, that creates couple. समझ में आ रही बात यहां पे? That creates couple. तो जब तुम अपने जैसी ढूंढोगे तो कपल नहीं बन पाओगे, तुम्हारे जैसी ही मिल गई तो फिर क्या कपल? कपल के मतलब हुआ कि सेम मैग्नीट्यूड, मतलब बराबर की नौटंकी हो बट विपरीत दिशा में। समझ में आ रही बात? That will create a couple. ठीक है, समझ में आ रही बात? तो कपल के लिए पहली शर्त क्या है? कपल के लिए शर्त क्या है? परिमाण में समान तथा दिशा में विपरीत समांतर बलों को, परिमाण में समान तथा दिशा में विपरीत समांतर बलों के ऐसे जोड़े जिनकी क्रिया रेखाएं एक रेखा में नहीं होती। लाइक क्रिया रेखा इनकी ये है, और जब बोल रहे हैं समांतर तो फिर क्रिया रेखा हो भी नहीं सकती। ठीक है ना? हम्म, ठीक है ना, तीसरा चैप्टर चल रहा है। तो परिमाण ये तब ऐसे होते तो इनको बलयुग्म कहते हैं, माने इनको कपल कहते हैं, फोर्स कपल एक्चुअली इनको कहते हैं हम लोग फोर्स कपल। अब फोर्स कपल की क्या प्रॉपर्टी होती है? फोर्स कपल की प्रॉपर्टी क्या होती है? <clears throat> वो दोनों पीडीएफ ठीक है, जरा चिपका के इसको ओपन कर दीजिए अरविंद जी, इसको खुला रहने, कोई आएगा दिखेगा, छोड़ दीजिए उसको, बंद कर, ठीक है। हाँ क्लियर है भाई? चलिए, इसकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? प्रॉपर्टीज में पहला प्रॉपर्टी कह रहा है बल युग्म बनाने वाले दोनों बल बलों के परिणामी बल का मान शून्य होता है। यानी, यानी एक फोर्स अगर इधर जा रहा है, दूसरा फोर्स इधर जा रहा है, तो इनके परिणामी बल का मान शून्य। यानी जब ये भी एफ है, ये भी एफ है, तो शून्य। पहली प्रॉपर्टी यही है कि परिणामी बल, हाँ ठीक है, ठीक है। इसको इंग्लिश में भी तो बोला हूं ना, अरे कपल वाली की परिभाषा नहीं बोला हूं इंग्लिश में कि टू इक्वल फोर्सेस या two forces having equal magnitude and opposite direction creates force couple, ठीक है ना। और इसमें बोल रहा हूं कि बलयुग्म बनाने वाले दोनों फोर्स का परिणामी का मान शून्य होता है, यानी resultant of both the forces of a couple is zero, ठीक है। तो यानी पहला प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी मतलब गुण, क्या बलयुग्म के अंदर क्या पाए, वही चीज। दूसरा, बलयुग्म द्वारा किसी पिंड में सरल रेखी गति उत्पन्न नहीं की जा सकती। यदि किसी बॉडी पर केवल बलयुग्म लगा हो, नन अदर देन दिस, कोई और force, if a body is subjected to only force couple, it It will never have a linear motion, यानी किसी बॉडी पर अगर ये गोल बॉडी है, इस पर एक फोर्स यहाँ लगा दो, एक फोर्स यहाँ लगा दो, तो कहोगे सर इस पर बलयुग्म, ये कभी आगे पीछे नहीं होगा, बस रोटेट करेगा, बस रोटेट करेगा। दैट मीन्स बलयुग्म द्वारा किसी पिंड में सरल रेखी गति, लाइक अपने एक्सिस पे कहीं नहीं घूम सकता है ये। ठीक है, इंग्लिश में, इंग्लिश भी ठीक है, मेरी अंग्रेजी थोड़ी खराब है, हाँ ठीक है। मेरे स्टेट में पेपर जान के क्या करेंगे आप, मेरे स्टेट में मुझे ही नहीं पता है, किसी को नहीं पता है, सब लोग सख्ते में जी रहे हैं कब से है। ठीक है, आप किस स्टेट से हैं ये भी बता दीजिए, बताइए। मैंने कहा कि बलयुग्म द्वारा किसी पिंड में सरल रेखी गति उत्पन्न नहीं की जा सकती, ये भी उसकी एक प्रॉपर्टी है। It will create a rotational effect on the body. यह केवल घूर्णन की, देखो मैं अंग्रेजी बोलने से इसलिए डरता हूं थोड़ा सा, क्योंकि फिर मैं एक, एक दो क्लास ले लिया था, ठीक है ना, तो वो ज्यादा अंग्रेजी हुई तो फिर उन लोगों को दिक्कत हुआ, इसलिए आप अपने अनुसार चीजों को थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। कह रहा बलयुग्म किसी पिंड को घूर्णन गति कराने के, वही बात जो मैंने बोला, अभी बोला कि it will only create rotational motion on a body, उसी को दूसरे भाषा में बोल दिया गया। ऐसे दो बलयुग्म जिनके आघूर्णों का परिमाण और दिशा समान हो, तो दोनों बलयुग्म, यहाँ कट गया है कुछ पार्ट, यहाँ कटा हुआ है, मैं नोट सही करा के दूंगा। दोनों बलयुग्म, ऐसे दो बलयुग्म, यानी एक बलयुग्म ऐसे था जिनका परिमाण व दिशा समान हो, कट गया यहाँ पे कुछ, मैं इसको ठीक करा दूंगा, ठीक है ना, यहाँ पे कुछ कटा हुआ है पोजीशन, इसको मैं ठीक करा दूंगा, ठीक है। प्रॉपर्टी है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना, हम्म ठीक है। हरियाणा, हरियाणा में है आप, चलिए हरियाणा का भी पेपर तो पास में ही है, जुलाई में है उसका पेपर, जुलाई स्टार्टिंग में, हाँ ठीक है, जुलाई स्टार्टिंग में है, हाँ ठीक है। अगला प्रॉपर्टी क्या है, कह रहा है बलयुग्म के बलों के आघूर्णों का बीजगणितीय योग किसी बिंदु के परितः बलयुग्म के आघूर्ण के बराबर होता है। कह रहा है कि बलयुग्म के आघूर्णों का बीजगणितीय योग किसी बिंदु के परितः बलयुग्म के आघूर्ण के बराबर होता है, यानी आघूर्णों का बीजगणितीय योग का मतलब हुआ कि दो बल, यानी ये एफ लगा हो, ये भी एफ लगा हो, तो बलयुग्म के बलों के आघूर्णों का, यानी ये जो दोनों बलयुग्म है उनके आघूर्णों का बीजगणितीय योग लेंगे, इसका लेंगे, इसका लेंगे, तो वो उसी बिंदु के परितः बलयुग्म के आघूर्ण के बराबर होता है, होगा, ठीक है। हाँ हाँ, पेपर इंग्लिश में भी आता है, दोनों में आएगा। हम्म, ये प्रॉपर्टीज हो गई इसकी, समझा दिया गया है इसको। अगला बोला ये, हाँ हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। अब आगे बोला एक बलयुग्म को केवल समान परिमाण तथा विपरीत दिशा वाले बलयुग्म द्वारा ही संतुलित किया जा सकता है। यानी एक बलयुग्म ऐसे लगा हो, ऐसे लगे हैं दोनों एफ एफ, तो इनका अपना एक असर होगा। अगर इसको रोकना है तो आपको इसी के विपरीत एक बलयुग्म ही लगाना होगा। आप बलयुग्म को किसी फोर्स से रिप्लेस नहीं कर सकते हैं, बल युग्म को किसी फोर्स से रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। आप couple force, only a couple force can counteract another couple force, यानी काउंटरैक्ट का मतलब उसके प्रभाव को खत्म करना, ठीक है ना। ये क्या चल रहा है, क्रेजी टीवी जो भी आपका नाम हो, आप कह रहे हैं पेपर की revision कब से स्टार्ट होगी, ये मैकेनिक्स का चल रहा है, आप अपना लिख दीजिए, उसका भी all in one revision lecture आएगा, ये उसी का चल रहा है एक पार्ट मैकेनिक्स का थ्योरेटिकल, समझ गए इसका पूरा। फिर कह रहा किसी समतल में कार्य कर रहे अनेक बलयुग्मों को एक बलयुग्म में बदला जा सकता है, जिसका परिमाण सभी बलयुग्मों के परिमाण के प्रभाव के योग के बराबर होता है। यानी अगर किसी बॉडी पर एक बलयुग्म लगा इधर से, फिर एक इधर से लग गया, कई बलयुग्म यानी कपल फोर्स लगे हैं, तो उन सबका एक कपल फोर्स में रिजल्टेंट आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। उन सबका रिजल्टेंट एक, मतलब यार कई बलयुग्म लग रहा है तो उनको मिला के एक ही बनाया जा सकता है कि हाँ यही दोनों हैं, इन्हीं इन्हीं से काम होगा, वो करा जा सकता है। जैसे बलों को किया जा सकता है वैसे बलयुग्मों को भी किया जा सकता है। आज इनको पूरा किसी समतल में कार्य कर रहे अनेक बलयुग्मों का परिणामी का आघूर्ण उस समतल में लगे सभी बलयुग्मों के आघूर्ण के बीच गणित योग के बराबर होता है। यानी वही जो फोर्स के लिए था, कई बलयुग्म यदि लगे रहे हों, कई बलयुग्म यदि लग रहे हो तो उनके आघूर्ण का जो योग होगा वो उनके परिणामी के आघूर्ण के बराबर होगा। यानी एक कई सारे बलयुग्म लगाओ या एक ही बलयुग्म ऐसा लगाओ जो उन सब के बराबर इफेक्ट क्रिएट कर दे, that is the sentence. Clear है, समझ गए बात को यहाँ पे? तो इन चीजों को पूरा समझाया गया। अब अगला है, सुनिए, important general condition of equilibrium under coplanar forces, इसके तहत में ऐसा होगा, ठीक है ना। हाँ, सिविल का कब से चलेगा, ये किसका चल रहा है, आप पूछना क्या चाहते हैं, आप पूछना क्या चाहते हैं, किस चीज के बारे में पूछना चाहते हैं? हम्म, चलिए, मैंने कहा कि general condition of equilibrium under coplanar forces, मैंने आपसे बोला था कि कोई बॉडी यदि साम्यावस्था में है, साम्यावस्था समझते हैं सब लोग, बताएँ, यदि कोई बॉडी साम्यावस्था में है तो इसका मतलब है ना कि वो बॉडी, वो बॉडी कहीं नहीं हिलने वाली। साम्यावस्था मतलब वो रुकी हुई है अपनी कंडीशन में ऐसे, ठीक है ना। इसका मतलब इस बॉडी पर अगर ऐसे फोर्स लगे रहते तो रुकी रहती, नहीं रुकेगी, क्योंकि ऊपर से दो बल लग रहा है, नीचे से भी लगाओ, और ऐसा लगाओ कि इन दोनों को झेल ले। तो अगर बॉडी साम्यावस्था में है, कहेंगे सर एक फोर्स ऐसे भी लगाएंगे, हम इधर से लगाएंगे, हमारा मन हम इधर से लगा देंगे। अगर ये बॉडी मान लो ऐसे है, थोड़ी सी ऐसे है, ऐसे है, सर हम एक फोर्स इधर से लगाएंगे, हम कहेंगे तब तो इधर भाग जाएगा, ऐसे लगा दो, यानी रोक दिया। कहेंगे नहीं सर हम तो ऐसा करेंगे कि हम इस पर एक ऐसे इसको ना घुमाएंगे, ऐसे हम इसी पे बैठ के इधर घुमा देंगे। मैं कहूंगा ठीक है तुम घुमाओ, हम भी इधर से घुमा देंगे। यानी यदि कोई बॉडी रुकी हुई है, साम्यावस्था के नियम यही कहता है, तो इस पर लगने वाले सभी वर्टिकल फोर्सेस का अल्जेब्रिक सम जीरो होता है। मतलब सभी बलों का अल्जेब्रिक सम, और बल दो दिशाओं से लग सकते हैं, एक इस दिशा में और एक वर्टिकल डायरेक्शन, एक हॉरिजॉन्टल साइड। यानी फोर्स का इक्विलिब्रियम ये है, ये है फोर्स का इक्विलिब्रियम, ये दोनों है फोर्स के इक्विलिब्रियम। और एक होता है मोमेंट का इक्विलिब्रियम, होता है समेशन ऑफ एम बराबर जीरो, यानी एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मोमेंट बराबर anti clockwise moment. If a body is in equilibrium, if a body is in equilibrium state, यानी कोई वस्तु यदि साम्य अवस्था में हो तो उस पर लगने वाले सभी वर्टिकल फोर्सेस का अल्जेब्रिक सम जीरो, यानी if a body is in equilibrium the algebraic sum of all the vertical forces will be zero, algebraic sum of all the horizontal forces will be zero, and algebraic sum of all the moment on that body will also be zero. That means all the anti-clockwise moment acting on that body will be equal to all the clockwise moment acting on the same body. समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है, बताओ। यानी ये सब यहां पर लिखा गया है, बोला गया है यहां पे क्या, general condition of equilibrium under coplanar concurrent forces, समतलीय संगामी बलों के प्रभाव में संतुलन के सामान्य प्रतिबंध के नियम यह है। उसमें पहला है फोर्सेज लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम। इस नियम के अनुसार यदि कोई पिंड संतुलन में है तो उस पर कार्य करने वाले सभी बलों के परिणामी का मान शून्य होना चाहिए, अर्थात समेशन ऑफ एफ एक्स और एफ वाई का जीरो, समेशन ऑफ एफ ये जीरो, या उपरोक्त में एल एच एस का मान तभी शून्य होगा जब एफ एक्स का मान शून्य हो। अतः रिजल्ट में बोला गया समेशन ऑफ एफ एक्स तथा समेशन ऑफ एफ वाई जीरो होगा, ठीक है ना। क्रेजी टीवी में पहले ही बता चुका हूं बंधु कि बहुत सारे के all in one lecture already हैं, तुम अपना सेमेस्टर और अपना सब्जेक्ट बताओ तब मैं बोलूंगा, ठीक है ना। क्लियर है? तो यहां से क्लियर पता चला कि यहां पर हॉरिजॉन्टल फोर्सेस का सम जीरो और वर्टिकल का जीरो, और यहां पर ये केवल एक कटा, सॉरी, यहां पर केवल फोर्सेस लॉ को बताया है, आप इस नोट्स में इसको ठीक कर लीजिएगा। क्या यहां पर फोर्स लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम के बाद मोमेंट लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम भी, मोमेंट लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम भी ऐड कर लीजिएगा। यहां पे आंसर ठीक से नहीं बना है, तो इसमें हो जाएगा समेशन ऑफ़ एम बराबर ज़ीरो या anti clockwise moment, summation of anti clockwise बराबर होगा समेशन ऑफ़ क्लॉकवाइज। ऐसे इसको लिखेंगे तब ये क्वेश्चन क्या होगा, कंप्लीट होगा। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है बात? वेरी गुड। हाँ, और जो लोग अभी जुड़े हैं, like the session and share as well. आप लोग अपने कॉलेज ग्रुप में कितने लोग शेयर किए इसको? इसको कितने लोग अपने कॉलेज ग्रुप में शेयर किए? सेकेंड सेमेस्टर का ही ये कोर्स ये भी चल रहा है, और उसके बाद कंस्ट्रक्शन मटेरियल आपके साथ सेकेंड सेमेस्टर में है, शायद मुझे ठीक से नहीं पता, आप चेक करिएगा, चला हुआ है, उन सबका मैराथन क्लास चली हुई है यूट्यूब पे, सर्च कर सकते हैं आप, मिल जाएगा। हाँ, न्यूमेरिकल की सीरीज कल चलेगी, इसकी थ्योरी आज कंप्लीट कर रहे हैं हम लोग। थ्योरी में तीसरा चैप्टर आपका खत्म हो चुका है, ये लास्ट क्वेश्चन था। चैप्टर फोर आ गया, टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन, फ्रिक्शन के प्रकार। बस चौथा होगा, फिर पांचवा, फिर छठवां, खत्म। क्या ही है, आसान है। अगर पेज वाइज गिने ना तो अब अब तक हम लोग पेज नंबर 41 पे हैं और टोटल पेज नंबर 53 है, खत्म होने वाला है यार, रुको, पेज नंबर 41 पे आ ही चुके हैं, 53, तिरपन पेज आई है, इकतालीस पेज आ गए, बस आधा घंटा और, आधा घंटा 45 मिनट में सब खत्म हो जाएगा, बने रहो। और तब तक दबा के सब लोग लाइक का बटन दबा दो, बने रहो, आधा घंटा 45 मिनट में पूरी थ्योरी। कहोगे सर आओ 40 लेक्चर में क्या पढ़ाए हैं, जानते हो? कौन बताएगा कि उस 40 लेक्चर में ऐसा क्या हुआ है जो इसमें नहीं हुआ है, कौन बताएगा? सारा क्रंच मटेरियल यहाँ पर हो चुका है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल का ऑलरेडी चला हुआ है क्रेजी टीवी, अप्लाइड मैथ का भी ऑलरेडी चला हुआ है, दोनों का सर्च कर लो मिल जाएगा, ठीक है। हम्म, छह ही चैप्टर हो है ही है सिलेबस में तुम्हारे, छह ही चैप्टर है मैकेनिक्स में सिलेबस में। सुनो ध्यान से सब लोग, बस खत्म ही होने वाला है, बस थोड़ा सा बने रहो। हल्की सी मेहनत एकदम सर का टेंशन दूर करने वाली है, हल्की सी तुम्हारी मेहनत सर का टेंशन दूर करने वाली है। जल्दी वो जो 40 लेक्चर मैकेनिक्स का पढ़ाया गया है उसमें हम लोगों ने केवल ये नहीं पढ़ा कि ये होता है ये होता है, उसमें हमने ये होता तो, ये होता तो एनालॉजी कराई गई है, एनालॉजी पूरा छोड़ दी है, ठीक है ना। हाँ, नॉलेज उस 40 लेक्चर में ही है। ध्रुव कह रहे हैं नॉलेज उस 40 लेक्चर में ही है, बिल्कुल उसको पढ़ लोगे उसके बाद इसको देखोगे तो बड़ा मजा। ध्रुव अच्छा मजा आ रहा है कि नहीं? तुम पूरा किए हो, तुम कमेंट करते हो बराबर, तो ये बताओ। हाँ, बीएमसी बीएमडब्ल्यू की पीडीएफ अभी आज आ जाएगी, अभी इस क्लास के बाद मैं डलवा दूँगा। बीएमडब्ल्यू की कंप्लीट पीडीएफ एक ही में डलवा दूँगा पूरी, ठीक है। चलिए।
मोमेंट ऑफ इनर्शिया कुछ स्टेट में है, वो अलग से कराऊंगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया यूपी में नहीं है, दिल्ली वगैरह के बोर्ड में है, वो मैं कराऊंगा अलग से, चिंता मत करिए। दिल्ली वगैरह के बोर्ड में है वो मैं कराऊंगा, उसको अलग से उस 40 के बाद ऐड करूंगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया असल में मैं पढ़ाया हूं, लेकिन वो थोड़ा हाई लेवल हो गया है, जेई लेवल का, मैं आप लोग का अलग से करा दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि आप लोगों में हल्का सा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जब जो कंप्लीट कर चुका है वो वाला पूरा लेक्चर, वो इसको देख रहा होगा तो मजा आ रहा होगा उसको। General condition of equilibrium, chapter 4 में टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन पूछा है, बड़ा आसान है। देखो टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन में क्या आसान है, देखो कितना आसान है। हाँ चलिए, टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन में स्टैटिक फ्रिक्शन, जब किसी चीज को हम लोग चलाने की कोशिश, यूपी में मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं है, ध्यान रहे यूपी में मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं है सिलेबस में, ना आएगा, केवल सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। ध्यान से सुनिए, यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन में अगर किसी वस्तु को हम लोग चलाना चाहते हैं तो उस समय उस वस्तु को ध्यान समझिएगा, जब वो वस्तु चल नहीं रही होती, एक रुकावट होती है किसी सरफेस में, इस ब्लॉक को हम धक्का देना चाहें ऐसे और इस पर ये फिसल ना पा रही हो, तो जब चली नहीं थी तब तक का घर्षण स्टैटिक फ्रिक्शन हुआ। जैसे ही वो चलना प्रारंभ की, अर्थात वो लिमिटिंग सीमांत पर पहुंच गई है, मूव करने ही वाली है, और जैसे ही वो मूव कर जाती है ना, तो पहले की तुलना में, पहले की तुलना में वो कम घर्षण देने लगती है। जैसे कार वगैरह है, धक्का देते हैं, देते देते जैसे ही चलना शुरू होता है तब कम ही बल पे चल जाता है। इसका मतलब ये ध्यान रखिएगा, पहले उस पर स्टैटिक फ्रिक्शन लगता है, फिर वो स्टैटिक फ्रिक्शन का ही सबसे, सबसे अपर फॉर्म है लिमिटिंग फ्रिक्शन, और उसके बाद आता है डायनामिक फ्रिक्शन। डायनामिक फ्रिक्शन में कोई चीज घिसटती है। आरजीपीवी डिप्लोमा के लिए सीपीएम की क्लास फाइनल सेमेस्टर की है, आप सर्च करेंगे तो construction management account CMAED marathon search करिएगा, सीएमएईडी का मैराथन सर्च करिएगा, mister Som Mishra CMAED marathon search करिएगा, आपको मिल जाएगा, वही सीपीएम है, ठीक है ना, वही सीपीएम है, ठीक है, वही सीपीएम है। आइए देखते हैं इसको, सुनिए, जब इसको चला रहे थे बॉडी को तो हम लोग कहेंगे, पहले परिभाषा लिखी गई है, वो सब मैं जो बनाऊंगा वो सब लिखा गया है, तो ऐसा नहीं कि मैं बोल के चला गया तो यहाँ सब लिखा गया, बाद में रीडिंग लगा सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, यूपी हरियाणा उत्तराखंड पंजाब चारों सिलेबस बिल्कुल सेम टू सेम है। यूपी हरियाणा उत्तराखंड पंजाब बिल्कुल सिमिलर सिलेबस है। यहां पर मैं बात करूं कि ये बॉडी आगे बढ़ने से ठीक पहले जो जनरेट कर रही थी वो स्टैटिक, और आगे बढ़ने ही वाली थी, बढ़ने ही वाली थी उस समय इस ये लिमिटिंग फ्रिक्शन यानी, यानी extreme value of, extreme value of, value of static, static वाले का सबसे, सबसे ज्यादा हिस्सा लिमिटिंग फ्रिक्शन कहलाता है, ठीक है, क्लियर है। हाँ, ठीक है। और जब वो चल दी तो डायनामिक फ्रिक्शन होता है, और डायनामिक फ्रिक्शन में कई बार स्लाइडिंग होती है, कई बार रोलिंग। जैसे कार को धक्का दिए तो रोलिंग, क्योंकि कार रोल करने लगता है उसका पहिया, जहाँ घर्षण हो रहा था वो रोलिंग फ्रिक्शन। और जब किसी, अच्छा सपोज कार का ब्रेक मार दिया जाए, कार का ब्रेक मार दिया जाए और तब घसीटना रहे तो नहीं घिसकेगी ना, खिसकेगी। सुनिए थोड़ा सा चेंज है, आरजीपीवी मध्य प्रदेश का थोड़ा सा चेंज है, मिस्टर सोम मिश्रा थोड़ा सा, बट दिखने में चेंज है, थ्योरेटिकल में चेंज नहीं है, न्यूमेरिकल पार्ट में थोड़ा चेंजिंग है। थ्योरेटिकल पार्ट आपका कोई नहीं फंसेगा, आप उसको देख के जाइए, पूरा पेपर सही जाएगा, ये जान लीजिए। आप देख के जाइए वो पूरा पेपर सही जाएगा, क्योंकि वो थ्योरेटिकल है, वो लिखने वाला बात है, उसमें आप कॉपी भरना होता है आपको सीपीएम में। आप सुनिए जरा, यहाँ पे कार का यदि ब्रेक मार दिया जाए तो उस कार को धक्का देना कितना मुश्किल होगा, कभी भी वो खिसकेगा, कहेंगे हाँ खिसकेगा, पहिया ही घिसने लगेगा, तो जो पहिया घिसता है उसको बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन, और जो पहिया चलने लगता है तो रोलिंग। तो ये जान लीजिएगा स्लाइडिंग फ्रिक्शन बहुत ज्यादा होता है रोलिंग से, यानी रोलिंग में बहुत खतरनाक रेजिस्टेंस मिलता है और स्लाइडिंग में बहुत कम रेजिस्टेंस मिलता है, यानी फ्रिक्शन सबसे ज्यादा स्लाइडिंग में होता है इन दोनों में, बाकी ये दोनों तो थे ही। यानी मैं अगर साफ सुथरे शब्दों में बात करूँ तो मैं कहूँगा कि rolling friction is much less than sliding friction in case of dynamic friction. बाकी स्टैटिक क्या है, लिमिटिंग क्या है समझाया, ये नीचे पूरी परिभाषा लिखी गई है, एक बार रीडिंग लगा लीजिए वीडियो रोक करके, या फिर नोट्स में डायरेक्ट लगा लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, आगे चलें, इनको एक्सप्लेन पूरा किया गया है, डायनामिक फ्रिक्शन क्या है, उसमें स्लाइडिंग फ्रिक्शन और रोलिंग फ्रिक्शन को बताया गया है। अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें लॉ ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, स्थैतिक घर्षण के क्या नियम है, यानी जब किसी वस्तु पर बल लग रहा हो और वो घर्षण न हो रहा हो, मतलब वो फिसल ना रही हो किसी चीज पर, रुकी हुई हो, तो उसका नियम क्या है। और वो नियम बहुत अच्छा नियम बोला गया है, कह रहे कि दो पिंडों के संपर्क सतहों के मध्य लगने वाला घर्षण बल अविलंब बल के समानुपाती होता है। यानी ये नियम कहता है क्या कि भाई पहला नियम कहता है कि यदि, यदि कोई बॉडी ऐसे है और वो किसी, किसी सतह पे ऐसे, ऐसे फिसलने वाली है, वो ऐसे फिसलने वाली है इस पर बल के कारण, तो ये जो घर्षण यहाँ काम करता है वो इसके नॉर्मल फोर्स, यानी नॉर्मल फोर्स यदि आर है तो इस पर जो घर्षण काम करेगा वो म्यू इंटू आर होगा। यानी ये म्यू इंटू आर नहीं कहता, ये कहता है लगने वाला जो घर्षण बल एफ है जो इधर काम कर रहा है वो नॉर्मल यानी उसके समानुपाती होता है। पहला नियम यही था, यानी किसी वस्तु पर बल लगने पर जब वो मूव करती है आप जिस भाषा में कंफर्टेबल हो उस भाषा में लिख सकते हैं, सोम मिश्रा, ठीक है ना। मैं कह रहा हूं कि जब ये वस्तु मूव नहीं करती स्टैटिक कंडीशन में तो इस पर लगने वाला घर्षण बल F, उसमें नॉर्मल रिएक्शन R के समानुपाती होता है। यही पहला नियम कह रहा था। दो पिंडों के संपर्क सतह, यही पहला नियम है स्थैतिक घर्षण का। दो पिंडों के संपर्क सतहों के मध्य लगने वाला घर्षण बल अभिलंब बल के समानुपाती होता है, यानी F is directly proportional to R। कौन सा F कौन सा R? F is this force और R is this, और here, here this F is applied, external applied force, this F is friction force, ठीक है ना। हाँ हाँ, पेपर उस पर आएगा, कॉपी लिखने वाले वीडियो में जल्दी ही डालने वाला हूं कि कॉपी आपको कैसे लिखनी है एग्जाम में, ठीक है ना। हाँ ठीक है, कॉपी कैसे लिखनी है उस पर एक वीडियो मैं करने वाला हूं, ठीक है। दूसरा नियम कह रहा है घर्षण बल की दिशा हमेशा गति की, गति के होने की संभावना की दिशा में विपरीत, यानी गति होने की संभावना इस दिशा में है, संभावना है तो घर्षण की दिशा विपरीत होती है, स्थैतिक घर्षण का नियम। घर्षण बल संपर्क सतहों के रफनेस पर निर्भर करता है, यानी ये जो इसके बीच में ये F है ना, वो इस रफनेस पर निर्भर करता है, और रफनेस को मापता है कौन? घर्षण गुणांक म्यू। यानी इसी F में अगर हम लोग हटाएं तो म्यू इंटू आर होता है, where mu is the frictional coefficient, depends on the roughness of the contact surface. Clear है? कह रहा है कि ये इनके क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता, चाहे ये बॉडी कितनी भी बड़ी हो, इसका एरिया कितना भी बड़ा हो, उससे फ्रिक्शन फोर्स पर कोई असर नहीं पड़ता है। फ्रिक्शन फोर्स केवल नॉर्मल रिएक्शन आर पर निर्भर करता है और रफनेस म्यू पर निर्भर करता है। क्लियर है बात यहाँ पे? ये बात सुनने में थोड़ी अटपटी लगेगी कि क्यों, लेकिन मैंने इसको मेन क्लास में बताया है कि घर्षण बल एरिया पर निर्भर नहीं कर सकता है। हाँ, अगर आप उसको ठीक से समझ के लगाए होंगे तो बिल्कुल पास हो जाएंगे। गतिक घर्षण गुणांक म्यू के का मान स्थैतिक घर्षण गुणांक से कम होता है, यानी मैंने बोला कि गाड़ी जब चलने ही वाली होती है तो म्यू एस यानी स्टैटिक फ्रिक्शन बढ़ करके म्यू एल हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो चलती है तुरंत डाउन होके म्यू के हो जाता है। ग्राफ पर यदि खींचेंगे तो ये बढ़ रहा था, ये पूरा म्यू का वैल्यू अचानक डाउन होके स्टैटिक हो जाता है, यानी इस जोन में पूरा म्यू एस है, इस पॉइंट में म्यू लिमिटिंग हो गया है। डायनेमिक वाले में घर्षण कम लगने लगता है, जब कोई चीज चल देती है तो उतना तकलीफ नहीं देती है चलने में, यानी म्यू जो डायनेमिक होता है उसका वैल्यू म्यू एस से क्या होता है, कम होता है। समझ गए बात को यहाँ पे? यानी म्यू एस जो है वो बड़ा है किससे, म्यू डायनेमिक से, स्टैटिक वाला बड़ा है डायनेमिक से। गति घर्षण गुणांक का मान कम होता है किस, स्टैटिक वाले से। गति बढ़ाने पर घर्षण बल का मान घटता है, यानी गति यदि तेज होगी तो घर्षण घटने लगेगा। घर्षण बल का मान पदार्थ पर भी निर्भर करता है, यानी कौन सा मटेरियल है उस पर भी निर्भर करता है, ठीक है ना।
ठीक है ना। हाँ, थर्माकोल वाला एग्जाम्पल दिया था, क्रेजी टीवी, वेरी गुड, हाँ बिल्कुल मैंने एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, हम्म ठीक है। अगला बताइए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये उसका नियम था। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पूछ रहा है, क्या होता है, नहीं बता लेंगे, mu, mu coefficient of friction क्या होता है, लगाए गए बल और घर नॉर्मल रिएक्शन के अनुपात को, किसी बॉडी पर बल लगाएँ एफ और उसका नॉर्मल रिएक्शन आर हो तो, सॉरी एक मिनट एक मिनट, घर्षण बल यानी बॉडी का, बॉडी पर बल लगाने पर जो घर्षण बल एफ आता है, और हम लोग जानते हैं एफ बराबर म्यू इंटू आर होता है, तो म्यू बराबर क्या होगा, ये एफ बाई आर, यानी किसी बॉडी पर घर्षण बल और नॉर्मल रिएक्शन का अनुपात ही म्यू होता है। तो यही चीज यहाँ पर लिखी गई है। एंगल ऑफ फ्रिक्शन होगा यहाँ पे, घर्षण को फोर्स नहीं होगा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन होगा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन यानी घर्षण कोण को समझाइए। घर्षण कोण क्या होता है बताइए। सोम मिश्रा, उसका जवाब मैं उस बैच में दे चुका हूं, उसका जवाब मैं उस बैच में दे चुका हूं, आपने यदि देखा होगा सुना होगा तो उसका जवाब मैं दे चुका हूं उसमें। आइए यहां पर सीमांत संतुलन की अवस्था में सीमांत घर्षण बल एफ तथा अभिलंब प्रतिक्रिया परिणामी एस को एस अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर के साथ जो कोण बनाता है घर्षण कोण। घर्षण कोण क्या होता है, कोई बॉडी है यहाँ पे, तो कहेंगे सर सीमांत संतुलन यानी बॉडी रुकी हुई चल नहीं रही है, उस अवस्था में घर्षण बल एफ यानी घर्षण बल यहाँ पे एफ लग रहा होगा, अगर बल यहाँ पे लग रहा है, मान लो बल यहाँ पर इस पर हमने ऐसे लगाया तो घर्षण बल यहाँ पर एफ लगा, घर्षण बल एफ तथा अभिलंब प्रतिक्रिया आर, आर यहाँ होगा, के परिणामी, परिणामी बल इनका मान लो ऐसे जा रहा है पी, ये एफ है घर्षण बल, ये आर अभिलंब, ये परिणामी बल पी है, इसका इस आर से यानी परिणामी बल आर के साथ जो कोण है उसी को हम लोग कहते हैं घर्षण कोण। इसे ये म्यू नहीं होगा, म्यू से तो घर्षण गुणांक को दर्शाया जाता है, इस कोण को हम लोग लैम्डा से दर्शाते हैं, ठीक है ना, इस कोण को लैम्डा से दर्शाते हैं। तो म्यू बराबर हम जानते थे कि ये एफ बाई आर होता है, तो लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा टेन, यानी टेन लैम्डा बराबर यदि हम लोग ले लें टेन लैम्डा बराबर, तो आप कहेंगे टेन लैम्डा कितना होगा सर, ये एफ तो इसी के बराबर होगा, ये एफ ये बराबर होंगे और बटा, तो टेन लैम्डा बराबर लिखेंगे तो ये आएगा एफ बाई आर, जो कि इसका मतलब है कि टेन लैम्डा जो है एफ बाई आर कौन था, म्यू, यानी टेन लैम्डा जो है वो म्यू के बराबर होता है। क्लियर है ये बात, क्लियर है पूरी बात, क्लियर है पूरी बात कि नहीं है ये बताइए। हम्म ठीक है, टायर वाला एग्जाम्पल दिया था, बिल्कुल पीयूष सही है, तुम लोग क्लास किए हो इसका मतलब, ठीक है, तुम लोग इसका मतलब क्लास किए हो, सही है। हम्म बिल्कुल पीएचई थ्योरी टाइप है, यदि तुम थोड़ा सा भी पढ़े होगे और लिख के आओगे पूरा, सोम यदि पूरा लिख के आए तुम तो तुम्हारा अच्छ, पेपर अच्छा चलेगा, मतलब नंबर मिल जाएगा तुमको। बशर्ते जो आ रहा होगा पूरा लिखना, रुकना मत, ठीक है। हाँ, घर्षण कोण समझ गए? एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है? विश्राम कोण। विश्राम कोण क्या होता है? देखो विश्राम कोण का मतलब आगे पढ़ोगे तो अलग आएगा, लेकिन आज की केस में घर्षण में किसी बॉडी को अगर किसी सतह पे रखा जाता है, मान लो यहाँ रखी गई है, इस सतह को उठाया जाए, ऊपर उठाया जाए तो सतह उठ के ऐसी हो जाएगी, तब तो बॉडी गिर जाएगी। इतना ही उठाओ कि गिरे ना, इतना ही उठाओ कि गिरे ना, तो वो क्षैतिज से जो कोण उस समय बना रही होगी उसी को बोलते हैं एंगल ऑफ रिपे रिपोज, यानी क्या बोलते हैं उसको? एंगल ऑफ रिपोज यानी विश्राम कोण, यानी जितने पर वो विश्राम कर पाए उसी को विश्राम कोण बोलते हैं, यानी एंगल ऑफ रिपोज बोलते हैं। क्या बोल रहा है डेफिनेशन? किसी नत समतल का क्षैतिज से वह अधिकतम झुकाव, किसी नत समतल का क्षैतिज से वह अधिकतम झुकाव जिस पर रखा हुआ पिंड संतुलन की अवस्था में रुकता है, इसी कोण को एंगल ऑफ रिपोज कहते हैं। ये सब ढाई नंबर में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है बार बार, ठीक है ना। हाँ, ये सब ढाई नंबर में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। अगला कह रहा है कि कोन ऑफ फ्रिक्शन, घर्षण शंकु को समझाइए। घर्षण शंकु क्या था? ये तुम जानते थे कि फ्रिक्शन फोर्स और नॉर्मल रिएक्शन का परिणामी पी ऐसे जा रहा था और ये लैम्डा बना रहा था। इसी को पकड़ के चारों तरफ रोटेट करा दो तो रोटेट कराओगे तो इधर भी लैम्डा बनेगा, चारों तरफ लैम्डा बन जाएगा, और यही जो कोन क्रिएट करेगा घूम के चारों तरफ, यही जो चारों तरफ घूम के कोन बनाएगा, इसी को कोन ऑफ फ्रिक्शन बोलते हैं, यानी घर्षण का कोण। क्या कह रहा है ये? अविलंब प्रतिक्रिया बल, सीमांत घर्षण बल, घर्षण बल, ये सब है। इसको पिंड के सीमांत संतुलन की अवस्था में, यानी अब पिंड घूमने ही वाला अवस्था में यदि अवलंब प्रतिक्रिया आर को, आर को अविलंब प्रतिक्रिया आर को अक्ष मानकर घर्षण कोण यहाँ पे लैम्डा को अर्ध शीर्ष कोण मानकर के सीमांत घर्षण बल एफ तथा प्रतिक्रिया बल आर के परिणामी को 360 डिग्री के परितः घुमाया जाए तो एक शंकु बनता है जिसे घर्षण शंकु कहते हैं। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताओ? हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? समझ गए घर्षण शंकु क्या है? घर्षण शंकु क्या है समझ गए? अगला चैप्टर फाइव आ गया। चैप्टर फाइव से बस एक ही चीज पूछता है, definition of centroid and centre of gravity. Theoretically बस यही पूछेगा, बाकी न्यूमेरिकल आ सकते हैं। और न्यूमेरिकल अगली Class में न्यूमेरिकल में मैं कराऊंगा पूरा। न्यूमेरिकल वैसे आते नहीं है, लेकिन तुम कल की Class कर लोगे तुम डबल श्योर हो जाओगे न्यूमेरिकल को लेके। हाँ।
डायग्राम तुम बना देना जितना आए तुमको, वैसे लिखना थ्योरी है, आते नहीं है क्वेश्चन, तुम्हारे ऊपर है, तुम बनाते हो या नहीं बनाते हो। बनाओगे तो नंबर थोड़ा ज्यादा मिलेगा, नहीं तो कम मिलेगा, लेकिन पास दोनों स्थिति में हो जाओगे। केंद्रक और गुरुत्वाकर्षण केंद्र की परिभाषा, यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी और सेंट्रोइड की परिभाषा, ठीक है। क्या है एक चैप्टर, सेंटर सेंट्रोइड देखो क्या है, क्षेत्रफल का केंद्र और सेंटर ऑफ ग्रेविटी जहां समस्त भार काम करता हुआ माना जा सके उसको बोलेंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी। और पूरा इनको समझा दिया गया, पूरा लिखा गया है, एक बार देख लो, पढ़ लो जरा यहाँ पे सब कुछ, सब कुछ पढ़ लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन सीधे मशीन से आ गया। मशीन से आप लोग वेग अनुपात और वेगानुपात को समझा सकते हैं, वीआर वेलोसिटी रेशियो, कितने लोग इसको समझा लेंगे? वेलोसिटी रेशियो, वेलोसिटी रेशियो क्या होता है? किसी मशीन को चलाने में, आप जब भी किसी मशीन को चलाते हैं, ठीक है ना, सुनिए, जब भी किसी मशीन को आप चलाते हैं तो मशीन को चलाते समय आप, आप भी किसी डोरी को, किसी रस्सी को खींचते हैं, उधर से भार भी उठता है कहीं भी, तो प्रयास द्वारा चली गई दूरी, यानी असल में दूरी का अनुपात नहीं होता है, वेगों का अनुपात होता है, लेकिन जितने समय में हम आयास लगाते हैं उतने समय में उधर से भार भी उठता है। इसका मतलब यदि मान लो मैंने एक मशीन पर यहां पर लगा के इधर से इधर से इसको खींचा और डिनोट करके वाई दूरी नीचे ले आए, और ये भार जो इसके साथ नीचे लटका हुआ था डब्लू, वो एक्स दूरी ऊपर उठ गया। तो जब हम इसको नीचे खींचे होंगे वाई दूरी, उतना ही समय में ये ऊपर उठ गया होगा, तो इसका वेग क्या होगा? तो वेग को कैसे कहेंगे हम लोग? हाँ, पहले हिंदी वाला भेजा जाएगा, फिर कन्वर्ट करके इंग्लिश में बना दिया जाएगा। काजिमुर रहमान, ठीक है, सुनिए, हाँ डाले हैं, Som Mishra last moment class डाली गई है उसकी, ट्रिपल डब्ल्यू ई नाम से है, पी एच ई नाम से मत सर्च करिएगा, डालिएगा ट्रिपल डब्ल्यू ई मैराथन, उस नाम से आपको मिलेगा यूट्यूब पे, इस नाम से यूट्यूब पे मिलेगा आपको सोम। तो मैं कहूंगा कि वेगानुपात is the ratio of velocity of effort to the velocity of weight, यानी इसकी वेलोसिटी क्या होगा, चली गई दूरी बटे समय, यानी y बाई टी वेलोसिटी, और उसकी वेलोसिटी कितनी है? X बाई टी, और t से t जब कैंसिल होगा टाइम तो y बाई एक्स, यानी असल में प्रयास द्वारा चली गई दूरी बटे भार द्वारा चली गई दूरी के अनुपात को ही वेगानुपात या वेलोसिटी रेशियो कहते हैं। पहली परिभाषा मशीन से इंपॉर्टेंट थ्योरी क्वेश्चन ये आता है। दूसरा ये देखिए, ये सीधे ये परिभाषा लिख दिया गया है, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि वेलोसिटी का रेशियो असल में ये तो लगेगा सर दूरी का अनुपात है, तो मैं आपको ये समझा दिया कि असल में दूरी नहीं, वो चाल का अनुपात है, बट आपको वैसे लेना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है पूरी बात। अगला कह रहा है कि मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है। किसी मैकेनिकल एडवांटेज, हम चाहते हैं मशीन से मैकेनिकल एडवांटेज लेना। आप एक चीज जानिएगा, मैकेनिकल एडवांटेज का मतलब हुआ कि हमने किसी मशीन पर कितना बल लगाया और कितना बल उठाया। हम चाहते हैं हम हल्का सा ऐसे पुश करें, जैसे आप बड़े बड़े वेट अमल कहीं पर देखे हो जैसे भी मिट्टी उठाती है तो क्या वो मिट्टी आदमी उठाता है, वो तो खाली एक बटन दबाता है, वो पूरा उठा लेता है। मशीन कितनी कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत भयंकर उसका मैकेनिकल एडवांटेज है। अभी पांच ग्राम का लोड लगा के उंगली का पूरा उठा दे रहा मशीन, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब वो बहुत भयंकर मशीन है, मैकेनिकल एडवांटेज बहुत तगड़ा है। मैकेनिकल एडवांटेज होता है उठाया गया भार बटे लगाया गया प्रयास। यदि आप 20 किलो का लोड उठा ले रहे हैं केवल एक किलो लगा करके, एक किलो लगा करके, तो इसका मतलब मैकेनिकल एडवांटेज 20 है। समझ गए? समझ गए कि नहीं? ठीक है, क्लियर है। तीसरा परिभाषा मशीन की दक्षता। कोई भी मशीन, और हम लोग जो मशीन मशीन बोल रहे हैं वो हम लोग असल में केवल भार उठाने वाली मशीनों का ही बात कर रहे हैं। हम लोग सिर्फ और सिर्फ भार उठाने वाली मशीनों की ही बात कर रहे हैं। तो मैं कहूंगा कि मशीन की दक्षता यानी एफिशिएंसी क्या होती है। भाई आपने जब इसको खींचा था, इधर इसको खींचा था तो आपने इस पर कुछ वर्क किया और उधर से भी कुछ वर्क हुआ। अगर देखा जाए तो इधर से किया गया काम क्या है, अगर हम प्रयास P लगाए हैं और Y दूरी नीचे लाए और ये W चला गया ऊपर, तो भाई हमारे द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, बल गुणा विस्थापन। उसके द्वारा हम आउटपुट हमको क्या मिला, W गुणा X, यानी आउटपुट ये मिला, इनपुट हमने ये दिया, तो एफिशिएंसी क्या होती है, output by input into hundred. Efficiency क्या होती है, आउटपुट यानी किसी मशीन की आउटपुट एनर्जी तथा इनपुट एनर्जी के अनुपात को, ये परिभाषा में थोड़ा ध्यान रखिएगा, आउटपुट ऊपर रहता है, इनपुट नीचे रहता है। एक आध जगह देखें यूट्यूबर लोग भी पढ़ाए हैं, इनपुट को ऊपर कर दिए हैं, गलती मत करिएगा। आउटपुट मतलब तुमको कम मिलेगा ना यार, पहले देखो तुम जो लगाते हो एनर्जी ना वो पूरा का पूरा उठाने में नहीं जाता, ठीक है ना। हम्म, सोम मिश्रा व्हाट्सअप कर देना, मैं ढूंढ के दे दूंगा।
मैराथन की प्लेलिस्ट भी है, उसी में मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। सुनो, आउटपुट यहाँ पर, आउटपुट यहाँ पर ध्यान देना जरा इस समय, आउटपुट को ऊपर रखना वो कम होता है और इनपुट हमेशा ज्यादा होता है। इनपुट हम ज्यादा लगाते हैं, कुछ वेस्ट होकर एनर्जी, तब आउटपुट कम मिलता है। यही वजह है कि इफिशियंसी हमेशा 100% से कम ही होती है। बहुत आइडियल होता है तो जितना लगाए उतना मिल गया, वो आइडियल मशीन का है। आइडियल मशीन में एफिशिएंसी 100% होती है, नहीं तो हम जितना लगाते हैं उससे कम ही मिलता है। ठीक है, समझ गए बात को। यहाँ पे output will be all, will always be less than और, और इक्वल टू इनपुट, ये भी बहुत असंभव बात है, ठीक है ना। तो मशीन की दक्षता ईटा होती कितनी है, तो भाई आउटपुट है डब्ल्यू एक्स अपॉन हमने काम किया पी वाई, तो W X upon P Y जो होता है वही क्या होता है, क्या आपका एफिशिएंसी होता है, W X upon P Y. अब यहीं से हम लोग जानते हैं कि W X upon P Y को हम लोग थोड़ा ऐसे भी लिख सकते हैं कि डब्ल्यू के साथ में पी लिखें और ये जो वाई था नीचे ये एक्स उठा के इसके नीचे ला दिए, तो डब्ल्यू बाई पी को एक साथ लिए तो ये हुआ मैकेनिकल एडवांटेज को शो करता है, और नीचे वाई बाई एक्स जो है वो वेलोसिटी रेशियो को शो करता है। यानी असल में ये होता है इनके बीच में संबंध, वेलोसिटी रेशियो, मैकेनिकल एडवांटेज और एफिशिएंसी के बीच में एक संबंध भी, ठीक है ना, क्लियर है। अगला क्वेश्चन थ्योरी से बना, लॉ ऑफ मशीन को समझाइए, किसी मशीन का नियम। कोई मशीन कुछ लोड लगाने पे कुछ भार उठा सकती है, उठा सकती है कि नहीं बताइए? हाँ बताइए भाई, कोई मशीन थोड़ा सा लोड लगाने पर ये कुछ लोड को उठा सकती है, इसका मतलब, इसका मतलब यहां पे लॉ ऑफ मशीन का मतलब होता है उसके द्वारा लगाए गए प्रयास और भार के बीच में एक संबंध बताना। कोई मशीन, कोई मशीन किसी भार को उठाने वाले मशीन के संदर्भ में मशीन पर लगाए गए प्रयास तथा मशीन द्वारा उठाए गए भार के मध्य एक गणितीय संबंध होता है जिसे मशीन का नियम कहते हैं। किसी मशीन के लिए समीकरण जो होता है वो P is equal to M W plus C होता है, जहां P लगाया गया प्रयास है। यदि हम P प्रयास लगाएं तो हम कितना भार उठाए, उठा लेंगे वो हमें पता चल जाएगा उस मशीन का नियम पता करने से। कैसे पता लगेगा, कैसे पता लगेगा उस मशीन का नियम? ध्यान दीजिएगा, उस मशीन का नियम हमको कैसे पता चलेगा? हर मशीन के लिए मशीन का नियम अलग-अलग होता है। यहां थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है, समझने वाली चीज आई है अभी। किसी मशीन का नियम लगाने के लिए कुछ मत करिए, सिंपल करिए। उस मशीन पर एक बार बल लगाइए एक केजी का, देखिए कि कितना भार उठा। मान लीजिए कुछ एक केजी का बल लगाने पर पांच केजी का भार उठ गया। फिर दो केजी का बल लगाइए तो अब उठा सात केजी। तो आप देखें कि अगर हम एक केजी का प्रयास लगाएं तो पांच केजी उठा, दो केजी का लगाएं तो सात केजी उठा, यानी W1 W2 ये है, P1 P2 ये है। तो ये एक सरल रेखा में रिप्रेजेंट करेंगे जब इनको, तो आप पाएंगे कि एक ग्राफ खींचिए ऐसे, उस पर P बराबर वन, P को इस पर दिखाइए, P बराबर यदि इस पर दिखाते हैं आप, P बराबर वन तो यहां बराबर पांच केजी, इनको मिलाएंगे, ये पांच है ये एक है, भाई एक लगा के पांच उठाया, ये W दिखा रहा है और ये P दिखा रहा है, तो एक पॉइंट मिला। फिर दो, सर इसको जब दो किए तो सर ये सात ही हुआ, पांच से हल्का सा ही बड़ा सर सात हुआ, और यहां पर दो। जब इनको मिलाएंगे तो इन दोनों को मिलाते हुए एक लाइन खींचेंगे तो एक लाइन ऐसे बनेगी। समझ में आ रही बात ना? समझ में आ रही बात ना? तो इसका मतलब ये लाइन ही आगे किसी भी इन, इस लाइन का एक इक्वेशन बनेगा, ये होगा P is equal to, इस लाइन का स्लोप होगा m, यानी इस लाइन का स्लोप m यदि होता है तो ये होगा m और W अब प्लस क्या हो जाएगा, क्या B। यानी इस मशीन का जो M W plus C कहें या इसको P को सही में लिखा जाता है A W plus B, चाहे आप इसको A को मशीन की ढाल मान लें, चाहे M को मशीन की ढाल मान लें, वो आपके ऊपर है। क्लियर है ना? पहले ये बताइए यहाँ पे क्लियर है ये बात, समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? मशीन का नियम क्या कहता है? मशीन में हम लोग दो अलग अलग प्रयास लगा के कुछ भार उठाते हैं और उनसे दो इक्वेशन हमको मिल जाता है। इसमें P हमने लगाया हमको पता है, W उठाया पता है, P2 हमने लगाया पता है, W2 हमने उठाया पता है। जब इनमें ये दोनों पता है तो क्या नहीं मालूम है, M और C, M और C। इससे M और C जब पता चल जाए तो M और C का मान पता चल गया तो हमें अब मिल जाएगा कि P बराबर M का कुछ वैल्यू मान लीजिए आ गया 0.3, तो यहाँ पे रखिएगा 0.3 W और प्लस C का वैल्यू जो मान लीजिए यहीं सॉल्व करने पे आ गया हो 6, तो यहाँ पे रख दीजिएगा 6। यही मशीन का नियम हो जाएगा। अब आगे से एक बार मशीन का नियम बन गया तो आगे से P का कुछ भी वैल्यू रखेंगे W का वैल्यू आ जाएगा। माने इस मशीन में कितना प्रयास लगाना कितना बाहर उठेगा तुरंत आ जाएगा। एक बार मशीन का नियम बनाना पड़ता है, उसके बाद एक बार मशीन का नियम बनाने के लिए हमको दो ट्रायल लेने पड़े। मशीन पर अलग अलग लोड P1 लगा के W1 उठाए और P2 लगा के W2 उठाए, दोनों को जब रखें इक्वेशन में तो M और C की वैल्यू निकाल लिए, फिर MC की वही वैल्यू इक्वेशन में पुट करके हमने इक्वेशन को कंप्लीट कर लिया और इससे हमको पता चला, इससे हमको पता चला कि कितना कितना W। अब एक बार इक्वेशन बन गया, जहां हमने एक बार तो देखो ये प्रयोग है, ये टेस्टिंग है, इससे जो इक्वेशन बना वो हमारे लिए हो गया, उस मशीन के लिए काम करेगा। उस मशीन के लिए जब जितने लोड पे कितना भार उठेगा, पी रख दो, डब्ल्यू आ जाएगा। या ये पता करना हो कि इतना भार उठाना है तो कितना प्रयास लगाना पड़ेगा, तो वो भी आ जाएगा। समझ में आया कि नहीं यार? कमेंट करो जल्दी। मशीन समझ में आया कि नहीं? कमेंट करो इसको। आया कि नहीं इसको मशीन समझ में? मशीन का नियम समझ में आया? बताओ पहले, बताइए भाई। ये वाला टॉपिक क्लियर हुआ सभी का? चलिए कुछ ही लोगों का, ठीक है, ठीक है। इस चीज को पूरा एक्सप्लेन किया गया, आप देख सकते हैं आराम से। और अगला, अगला कुछ नहीं है क्वेश्चन, बस एक पूछा हम लोगों से, any lifting machine, any lifting machine, किसी एक लिफ्टिंग मशीन का, लेकिन मैं ध्यान दे दूं वो एनी का नहीं पूछेगा। जैसे मैंने स्क्रू जैक को समझा दिया है, मैंने स्क्रू जैक का, लेकिन मैं आपको ईमानदारी से बता रहा हूं नाम देके भी पूछेगा। या तो वो बोलेगा किसी लिफ्टिंग मशीन को समझाइए, मैंने स्क्रू जैक समझा दिया, लेकिन अगर वो नाम दे के पूछा कि नहीं व्हील एक्सल समझाइए, उसके बाद डिफरेंशियल पुली ब्लॉक समझाइए, तो इसके लिए क्या करना है, केवल आधे घंटे की एक क्लास है मशीन की, उसको अभी जाके देख लीजिए आप। आधे घंटे की मशीन की लास्ट क्लास है, मशीन की लास्ट क्लास है आधे घंटे की, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पड़ी हुई है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है, अंतिम क्लास है, उसमें सारी मशीनों का डायग्राम दिखा करके हमने सारी मशीनों का आधे घंटे में सब समझा दिया। तो कितने लोग हैं जो एक बार उसको जरूर एग्जाम में रिवाइज करके जाएँगे, बताएँ। कितने लोग हैं जो एक बार उसको एग्जाम में जरूर रिवाइज करके जाएँगे, बताएँ, कमेंट करिए। चलिए गौतम कुमार, इंग्लिश में तुम क्या करोगे जान के, तुम जो कर रहे हो उसमें लगे रहो, जिस गतिविधि में तुम लिप्त है उसी में लिप्त रहो, पढ़ के करोगे क्या तुम, ये बताओ। चलिए इस क्लास के अलावा यदि तुमने इस पीडीएफ को एक बार रिवाइज कर लिया, एक बार रिवाइज कर लिया, ठीक है, उसके बाद तुम जा करके मशीन का वो लेक्चर आधे घंटे का देख लिए, साढ़े तीन तीन घंटा में ना तुम पचास नंबर पूरा ला सकते हो और खोपड़ी से डर निकल जाएगा। अच्छा कितने लोगों को आज डर कम लग रहा है? आज की इस क्लास के बाद ऐसा कितने लोगों को लग रहा है कि नहीं मैं पेपर कर सकता हूं, बस मुझे देखो यार तुम लिखे नहीं ना, यदि तुम लिखे नहीं तो उसमें मैं क्या करूंगा बताओ। मैंने पूरा समझा दिया, यदि तुम लिखे नहीं तो बताओ मैं क्या करूंगा। लिखना तो तुम्हें ही पड़ेगा, बताओ लिखना तुम्हें ही पड़ेगा ना। तो पहले एक बात बताओ कि तुम अगर लिखे नहीं तो मैं नहीं कर पाऊंगा। जो भी आए जो भी पढ़े एक बार revision करके जाना, लिख के आना, और पेपर देने के बाद मैं फीडबैक लेने भी आऊंगा, ठीक है ना। आज डर खत्म हुआ? कितने लोग हैं ईमानदारी से बोले कि हाँ लिख दीजिए सर मेरा डर खत्म हुआ, आज काफी लगा कि नहीं पेपर मैं कर सकता हूं। कितने लोगों को लगा? सोम मिश्रा पीएचई का लगा हुआ है, तुमको प्लेलिस्ट का लिंक भेज दूंगा, तुम हल्ला मचा दिए यार। जब मिल नहीं रहा तो टाइम दो, अगर तुम्हें नहीं मिल रहा तो मैं कह रहा हूं हुआ है टाइम दो, मैं भेजता हूं, तो तुम यहीं कमेंट बॉक्स में लगातार लगे हुए, दे दूंगा दोस्त। हाँ, Telegram चैनल का नाम, एप्लीकेशन का नाम, सारा नाम इसी नाम से है, Civiltechsolution नाम से ही है। प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन और Telegram सब, ठीक है। चलिए चलिए, बहुत अच्छा है। आ, हाँ रिसु सिंह, ठीक है ठीक है। जय वर्मा, बहुत सारा प्रेम भाई, तुम्हें भी बहुत सारा प्रेम, ठीक है। आप एग्जाम के अंतिम दिनों तक इसको देख के जरूर जाइए, और मैं उम्मीद करूंगा कि आप देखिए। अच्छा, कितने लोग ऐसे थे जिनको लग रहा था कि मैकेनिक्स का सिलेबस नहीं खत्म होगा? यहाँ कुछ लोग बहुत परेशान थे। एक निर्मल कुशवाहा जी हैं, पता नहीं वो ये वीडियो देख भी रहे हैं कि नहीं, उनका बहुत कमेंट आता था। क्या कहीं पर आप देख रहे हैं निर्मल जी? मुझे आपका नाम इसलिए याद हो गया है कि आपको लगा था कि मैं खत्म ही नहीं करूंगा मैकेनिक्स। ये बताइए कि खत्म हो के revision करवा दिए कि नहीं, बस इतना बता दीजिए। मैंने कहा था कि फ्री चला के खत्म करूंगा, तो करवा दिया कि नहीं, ये बता दीजिए। चलिए, अगर अगर आप लोगों को पेपर संतुष्टि मिली हो तो मैं बार बार यही कहता हूं, करिएगा आप लोग इसको शेयर। मिलते हैं अब अगली क्लास कल न्यूमेरिकल वाली होगी, उसको जरूर अटेंड करिएगा, उससे क्लियरिटी आएगी, ठीक है ना, उससे क्लियरिटी आएगी, ठीक है। हम्म, बंद किया जाए सेशन तो गुड नाइट बोलिए सब लोग। सेशन बंद किया जाए तो सब लोग गुड नाइट बोलिए जरा।
चलिए पीडीएफ में डला दूंगा, ठीक है। ठीक है, हम्म, गुड नाइट बोलिए सब लोग।